हेलो एवरीवन, राधे राधे। आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं अपना CA Final FR का नया बैच, जो कि completely as per new syllabus रहने वाला है। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बता देता हूँ इस बैच में अपनी कवरेज क्या-क्या रहने वाली है। इस बैच में एक तो अपन जो इंस्टीट्यूट का स्टडी मटेरियल है उसको पूरा कंप्लीट कवर करने वाले हैं, उसमें जितने भी कंसेप्ट्स और क्वेश्चंस अपने बैच में कवर होंगे। साथ ही में इंस्टीट्यूट की जितनी भी आर टी पीज, एम टी पीज और एग्जाम पेपर्स के क्वेश्चंस हैं वो भी इस बैच में मैं आपको कवर करवाऊंगा। यानी आपको इस बैच को कंप्लीट करने के बाद इधर उधर से कुछ अलग चीज़ नहीं करनी, सब कुछ इसमें ही कवर हो जाएगा। अब नेक्स्ट चीज़ आपको जो जानना जरूरी है वो ये है कि इस लेक्चर्स के साथ साथ इस बैच के साथ हम क्या मटेरियल रेफर करें, साथ में क्या-क्या मटेरियल रेफर करना पड़ेगा। तो आपको सिर्फ दो चीज़ें रेफर करनी है लेक्चर्स के साथ, एक कंसेप्ट नोट्स और एक क्वेश्चन बैंक। एक मेरे कंसेप्ट नोट्स और एक क्वेश्चन बैंक। तो कंसेप्ट नोट्स की अगर मैं बात करूँ तो ये मैं आपको शेयर करवाऊंगा, इसके अंदर हर चैप्टर के मैं आपको डिटेल्ड कंसेप्ट दूंगा और जो भी इंस्टीट्यूट स्पेसिफिक एडजस्टमेंट या ट्रीटमेंट करता है वो भी इन कंसेप्ट्स में लिखा होगा। तो इन कंसेप्ट में सब कुछ लिखा होगा हर एक पर्टिकुलर टॉपिक का हर चैप्टर में। अगर आपने इनको ढंग से कर लिया तो आपका कोई भी कैसा भी क्वेश्चन हो वो आपका आराम से सॉल्व होने वाला है। तो क्लास में जब भी मैं कंसेप्ट समझाऊं लिखूं, आपको कुछ भी नोट डाउन करने की जरूरत नहीं है, आपको उस वक्त पूरा सुनने और समझने पर फोकस देना है, क्योंकि ये मैं आपको शेयर करवा दूंगा। तो क्लास में आपको लिखने की बिल्कुल भी नीड नहीं है, आप कुछ मत लिखिएगा, बस सुनने और समझने पर ध्यान दीजिएगा, क्योंकि वही सबसे इंपॉर्टेंट है लेक्चर्स के अंदर। दूसरी चीज़ है क्वेश्चन बैंक। तो क्वेश्चन बैंक में इंस्टीट्यूट के जितने भी क्वेश्चन हैं, चाहे वो एस एम ओ, R T P, M T P या एग्जाम पेपर, सारे क्वेश्चंस क्वेश्चन बैंक में मैं इनकॉर्पोरेट करके आप लोगों को हार्ड कॉपी में मेन वॉल्यूम जो क्वेश्चन बैंक है वो डिलीवर करवाऊंगा। तो इसके अंदर इंस्टीट्यूट के सारे क्वेश्चंस विद सोल्यूशंस रहने वाले हैं, हर क्वेश्चन विद सोल्यूशन रहेगा। और इस पूरे के पूरे क्वेश्चन बैंक को मैं क्लास में पूरा का पूरा डिटेल में सॉल्व करवाने वाला हूँ। यानी इस क्वेश्चन बैंक के हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन अपन क्लास में प्रैक्टिस करेंगे, आपको होमवर्क में कुछ नहीं मिलने वाला। इसका रीज़न ये है कि आप क्लास में ही प्रैक्टिस कर लोगे, क्लास में ही मैं जब सॉल्व कराऊंगा आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। बाद में आपको सब्जेक्ट के लिए अलग से टाइम देने की जरूरत नहीं है कि सर लेक्चर के बाद भी कुछ टाइम दे क्या, नहीं, वो जरूरत नहीं पड़ेगी आपको, क्योंकि होमवर्क में कुछ नहीं देने वाला। क्लास में ही हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन अपन क्लास में ही सॉल्व करने वाले हैं डिटेल के अंदर। तो सर जब क्वेश्चन बैंक के क्वेश्चंस कराओगे तब भी हमें क्या बस सिर्फ देखना और सुनना है क्या? नहीं, यहाँ पे बस थोड़ा सा आलस से बाहर निकलना और थोड़ी सी मेहनत कर लेना, क्योंकि ये आपकी प्रैक्टिस के लिए है। तो क्वेश्चन बैंक के सॉल्यूशन जब मैं क्लास में आपको प्रैक्टिस कराऊंगा, सॉल्व कराऊंगा, तो एक रजिस्टर मेंटेन कर लेना 300 पेजेस के अप्रोक्स का, बस सिर्फ एक रजिस्टर मेंटेन करना है। जब भी मैं क्वेश्चन सॉल्व करवाऊं आप लोगों को हाथ के हाथ मेरे साथ वो क्वेश्चन की प्रैक्टिस सॉल्यूशन करते जाना है, जो मैं सॉल्यूशन कराऊंगा वो लिखते जाना है। उससे क्या होगा, आप लोगों की प्रैक्टिस हो जाएगी, क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट है आप लोगों की प्रैक्टिस। मेरा क्लास में क्वेश्चन कराने का पर्पज ही सिर्फ इतना है कि आप लोग वहीं के वहीं प्रैक्टिस कर लो, आपको अलग से टाइम ना देना पड़े। आपकी प्रैक्टिस सबसे इंपॉर्टेंट है, इसलिए प्लीज़ इसके लिए एक रजिस्टर बना लेना। इतनी सी मेहनत करनी है क्लास में, और ये भी आपके भले के लिए। बाकी सॉल्यूशन तो क्वेश्चन बैंक में रहते ही है, लेकिन जो मैं सॉल्यूशन कराऊंगा वो अपना प्रॉपर तरीके से होगा और उससे प्रैक्टिस भी होगी, इसलिए उसे लिख लेना, क्योंकि रिवीजन के टाइम पे भी जो आपका हैंड रिटर्न जो सॉल्यूशन होगा वही आपको हेल्प करने वाला है। तो इसके लिए एक रजिस्टर बना लेना जो क्लास में अपन सॉल्व करेंगे। कोई भी आपको होमवर्क में कुछ भी नहीं मिलने वाला है, पूरा का पूरा क्लास में सॉल्व करेंगे।
अब देखिए क्वेश्चन बैंक में एक और चीज़ है, मेन वॉल्यूम की मैंने आपको बात बता दी जिसमें सारे क्वेश्चंस होंगे, हार्ड कॉपी में डिलीवर होगा और अपन पूरा क्लास में सॉल्व करेंगे। इसके अलावा जो अपना इंस्टीट्यूट है ना, प्यारा सा इंस्टीट्यूट अपना क्या करता है, कुछ चैप्टर्स में बिना बात के फालतू थियरी इलस्ट्रेशंस उन्होंने डाले हुए हैं और वो सिर्फ टॉपिक को एक्सप्लेन करते हैं और कुछ नहीं, टॉपिक के एग्जाम्पल समझ लो। वो एग्जाम के लिए कंप्लीटली इरेलीवेंट होते हैं, ना कभी आए हैं ना कभी एग्जाम में आएंगे, वो एग्जाम के लिए होते ही नहीं है, टॉपिक को समझाने के लिए होते हैं। तो वो जो थियरी इलस्ट्रेशन जो हैं उनको जब मैं आपको टॉपिक कंसेप्ट क्लास में एक्सप्लेन करूंगा तभी एग्जाम्पल के रूप में लेके सब एक्सप्लेन कर दिया करूंगा, उनको सब समझा दिया करूंगा। तो वो जो थियरी इलस्ट्रेशन हैं इरेलीवेंट वाले, उनकी मैं एक अलग पीडीएफ आपको बना के दूंगा। इरेलीवेंट जो थियरी क्वेश्चन हैं उनकी एक अलग पीडीएफ बना के आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। तो सर उस पीडीएफ का क्या करना है, वो भी पढ़नी है क्या नहीं? वो पीडीएफ आपको जिंदगी में उठा के देखनी नहीं है, मैं तो दूंगा आपको, मेरा तो फर्ज बनता है। कुछ लोग बोलेंगे सर ने दिया नहीं इसलिए मेरा तो फर्ज बनेगा वो देना, मैं आपको दूंगा, पर आपका फर्ज बनता है उसको उठा के डिलीट कर देना, क्योंकि वो कोई भी काम के नहीं है, बस सिर्फ मैंने दे दी क्योंकि इंस्टीट्यूट ने थियरी इलस्ट्रेशन दे रखे हैं, वो एग्जाम में कभी नहीं आएंगे, बिल्कुल इरेलीवेंट है, वो आपको पढ़ने ही नहीं है, वो उठा के देखना ही नहीं है, वो सिर्फ टॉपिक को एक्सप्लेन करने के लिए होता है, वो मैं आपको वैसे ही क्लास में करूंगा, तो उनको आपको देखना ही नहीं है इरेलीवेंट थ्योरी क्वेश्चंस वाली पीडीएफ को। लेकिन कोई स्टूडेंट बोले सर मेरे पास तो दो तीन साल का टाइम है और मैं अच्छे से टाइम पास कर सकता हूँ, मेरे को तो टाइम पास ही करना है, तो भाई फिर आप उठा के देखना चाहो तो आपकी तो बात ही अलग है, पर फिर भी मेरा ये सजेशन रहेगा उसको बिल्कुल भी देखने की जरूरत नहीं है, वो कचरा है बस, ठीक है। मेरा फर्ज बनता है इसलिए दे रहा हूँ, बाकी वो कचरा है उसको बिल्कुल मत देखना, उसमें बिल्कुल टाइम मत लगाना, उससे अच्छा आप दूसरे सब्जेक्ट में टाइम लगाओ। ये थी अपनी बात मटीरियल की जो आपको लेक्चर्स के साथ करना है, कंसेप्ट नोट्स और क्वेश्चन बैंक। इसके अलावा कुछ भी नहीं उठाना, कुछ भी का मतलब ना कोई आरटीपी, एमटीपी, ना स्टडी मैट, कुछ भी देखने की जरूरत नहीं है, सब कुछ इसमें ही कवर है। यही आपके फर्स्ट रिवीजन में काम में आएगा और यही लास्ट रिवीजन में काम में आएगा। क्लियर है ये बात? अब आगे चलते हैं अपन। सर अब नेक्स्ट सबसे इंपॉर्टेंट थिंग जो अपनी काम में आएगी वो है doubt solving and guidance. Sir doubt solving का क्या रहेगा? सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ तो यही है, हमारे डाउट सॉल्व कैसे होंगे, हमें सर कोई गाइडेंस चाहिए होगी एग्जाम निकालने के लिए, वो कैसे होगी। तो सबसे पहले अगर मैं डाउट सॉल्विंग की बात करूँ ना, तो मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि आपको पहली बात तो डाउट्स आएंगे ही नहीं। मैं आपको इतना कह सकता हूँ कि डाउट्स आने के चांसेस मैं एकदम ही खत्म कर दूंगा, क्योंकि लेक्चर के अंदर मैं हर एक कंसेप्ट को डिटेल में पढ़ाऊंगा और जहां जहां इंस्टीट्यूट में आप क्वेश्चंस में गलतियां कर सकते हो वहां मैं स्पेसिफिकली बता दूंगा, देखो ये ध्यान रखना, यहाँ गलतियां भी होती हैं। और क्वेश्चंस मैं आपको हंड्रेड परसेंट क्लास में एक एक सॉल्व कराऊंगा, होमवर्क में कुछ दे नहीं रहा तो क्वेश्चंस में भी डाउट आने का सवाल नहीं है। तो पहली बात तो आपको डाउट आएंगे ही नहीं, इतना तो मैं आपको बोल सकता हूँ, आज ही के दिन ये मैं बोल सकता हूँ अपने प्रीवियस एक्सपीरियंस के बेसिस पे। तो आज ही के दिन मैं बोल सकता हूँ आपको डाउट्स नहीं आएंगे। बट सर हमें तो आएंगे डाउट, हम तो थोड़े धीरे समझने वाले बच्चे हैं, कोई बात नहीं। अगर फिर भी आपको डाउट आते हैं तो मेरा जो नंबर है वो आप लोगों को मेल के थ्रू मिल जाएगा। जैसे आप क्लास के लिए रजिस्टर करेंगे उस मेल में आपको मेरा नंबर मिलेगा, उस नंबर पे आप व्हाट्सएप कर लीजिए या कॉल कर लीजिए, ज़्यादा डाउट है तो विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स मैं आपका डाउट का रिप्लाई कर दूंगा, विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स मैं रिप्लाई कर दूंगा। अभी तक जितने भी स्टूडेंट हैं हर बच्चे का मैं कोशिश करता हूँ जितनी जल्दी हो जाए।
कई बार तो ऐसा होता है दो दो मिनट में भी रिप्लाई चला जाता है, पर मैं विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि एग्जाम के टाइम पे डाउट्स बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं, स्टूडेंट्स को नई नई चीज़ें पूछनी होती हैं, गाइडेंस लेनी होती है, तो इस वजह से विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स तो आपको हंड्रेड परसेंट डाउट का रिप्लाई मिल जाएगा, ये मेरी गारंटी है। बाकी मैं इतना अश्योर कर सकता हूँ कि डाउट आपके बहुत कम आएंगे, ना के बराबर या आएंगे ही नहीं, क्योंकि मैं सब कुछ सारे क्वेश्चन ही क्लास में करवा देने वाला हूँ इस बार आप लोगों को। इसके बाद देखिए सर, कोई गाइडेंस चाहिए हो तो किसी और सब्जेक्ट के रिलेटेड गाइडेंस चाहिए हो, आपसे पढ़ा नहीं हो तो, तो भी आप मुझे मैसेज करिए, आपको गाइडेंस मिलेगी पूरी प्रॉपर टिल एग्जाम्स। ऐसा नहीं है कि लेक्चर लिया वैलिडिटी खत्म हो गई सर फिर क्या करें, कोई दिक्कत नहीं, आपको टिल एग्जाम्स मेरी डाउट सॉल्विंग मेरा गाइडेंस हमेशा मिलता रहेगा। आप कभी भी मैसेज करिए। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो शर्माते हैं डाउट पूछने में भी, हेजिटेट करते हैं, आप बिल्कुल मत शर्माइए, आप डरिए मत, कभी भी डाउट आए आप तुरंत मैसेज करिए, मैं रिप्लाई करूंगा हमेशा। तो किसी के मन में हेजिटेशन हो, डर लगे, आप बस मुझे समझिए, मैं आप लोगों से कोई ऐसा टीचर नहीं हूँ कि कोई चालीस पचास साल एज वाला टीचर हूँ, ठीक है, आप लोगों की एज का ही हूँ, कोई दो चार साल का फर्क होगा, तो आराम से पूछो, दोस्त की तरह डाउट, दोस्त की तरह रिप्लाई दूंगा, आराम से, कोई दिक्कत नहीं आने वाली। इसके बाद देखिए आप लोगों को एक प्राइवेट टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिलेगा आपकी मेल आईडी पर। आपकी मेल के ऊपर जो क्लास का लिंक आएगा उसी में ही मैं एक प्राइवेट टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दूंगा जो कि सिर्फ क्लास स्टूडेंट्स के लिए है। ये जो ग्रुप होगा इसमें सिर्फ क्लास स्टूडेंट्स जा सकते हैं, तो वो लिंक मिलेगा, आप इसको जरूर से ज्वाइन कर लीजिएगा इस टेलीग्राम ग्रुप को। इस ग्रुप में हम जो भी अपडेट्स वगैरह आती हैं, कुछ स्पेसिफिक गाइडेंस देनी होती है, वो सब इस ग्रुप में हम डालते रहते हैं। और हम आप लोगों के लिए एग्जाम से पहले एक लाइव सेशन भी रखते हैं गाइडेंस का, तो उस लाइव सेशन का जो लिंक होता है वो भी इस टेलीग्राम ग्रुप में ही शेयर किया जाता है। तो ये क्लास स्टूडेंट्स के लिए स्पेसिफिक होता है, जिसका लिंक आपको मेल में मिलता है, इसको जरूर से ज्वाइन कर लेना, इस ग्रुप को जरूर से ज्वाइन कर लेना आप लोग। इसमें भी डाउट्स वगैरह आप पूछ सकते हो, बाकी इसमें गाइडेंस अपडेट्स वगैरह सब दी जाती है। इसके बाद देखिए सर, अब रिवीजन सब्जेक्ट का कैसे करें, ठीक है आप पढ़ा दोगे हमें, अब रिवीजन कैसे करें, क्योंकि बिना रिवीजन तो मार्क्स आ नहीं सकते। तो मैं आप लोगों को बता देता हूँ सब्जेक्ट का रिवीजन कैसे करना है। देखो सबसे पहले जो अपना सब्जेक्ट है फाइनेंशियल रिपोर्टिंग एफआर, ये जो सब्जेक्ट है बहुत आसान सब्जेक्ट है। मैं आज ही आपको बता रहा हूँ, अभी तो अपना पहला लेक्चर है ये, लेकिन आपको बता दूँ इससे आसान सब्जेक्ट कुछ नहीं, बहुत आराम से इसमें आप एट्टी प्लस टारगेट कर सकते हो। इस सब्जेक्ट में कॉपी पेस्ट पेपर आता है एग्जाम में, कॉपी पेस्ट पेपर आएगा और आपको सारे क्वेश्चन मैं क्लास में कराऊंगा, उसके बाद आप सोचो 80 प्लस नहीं ला सकते क्या, क्योंकि कॉपी पेस्ट पेपर और बहुत आसान, मैं इसको आपको गारंटी दे रहा हूँ, इससे आसान सब्जेक्ट कुछ नहीं लगेगा। एक बार लेक्चर्स आप कंप्लीट करना, मैं गारंटी देता हूँ कि सबसे ईजी सब्जेक्ट बना दूंगा आप लोगों के लिए। तो इसका रिवीजन कैसे करें, आप बस रिवीजन का खेल है सारा, तो रिवीजन कैसे करना है वो समझ ही लीजिए आप लोग। तो रिवीजन के लिए भी मैंने टेक्निक यूज में ली हुई है, हम टेक्निक्स लेते हैं हर बार, मेरे हर बैच में मैंने टेक्निक यूज में ली है रिवीजन की। वो ये टेक्निक है, जैसे ही मेरा एक लेक्चर कंप्लीट होगा उस लेक्चर के एंड में मैं फाइव टू टेन मिनट्स में आपको जितना भी उस लेक्चर में पढ़ाया है उस सबको रिवाइज कराऊंगा, और नेक्स्ट लेक्चर के बिगिनिंग में फाइव मिनट्स में मैंने जो प्रीवियस लेक्चर में पढ़ाया होगा उसको रिवाइज कराऊंगा। तो यानी एक पर्टिकुलर टॉपिक आपका लेक्चर्स के साथ ही दो तीन बार रिवाइज हो जाएगा।
इसके बाद आपको क्या करना है, जैसे ही आप एक लेक्चर देखो ना, उसके बाद उस लेक्चर को कंप्लीट करने के बाद आपको 15 से 20 मिनट देखे उस लेक्चर में मैंने जो जो कंटेंट आपको पढ़ाया उसको रिवाइज कर लेना है। ये आप प्लीज़ फॉलो कर लीजिएगा, थोड़ा सा टाइम बस इतना और देना। एक लेक्चर देखा उसके बाद 15-20 मिनट दे देना, जो मैंने कंसेप्ट पढ़ाए, जो क्वेश्चन कराए उनको बस गो थ्रू कर लेना। इससे आपकी सब्जेक्ट में इतनी तगड़ी कमांड आ जाएगी ना कि आपको एग्जाम तक सब कुछ टिप्स पे रहने वाला है। तो ये चीज़ आप प्लीज़ जरूर से फॉलो कर लेना। जो भी पढ़ो उसको डेली 15-20 मिनट में रिवाइज कर लो, इससे ज़्यादा नहीं लगेगा टाइम, क्योंकि होमवर्क वगैरह तो मैं कुछ दे ही नहीं रहा आप लोगों को। इसके बाद नेक्स्ट चीज़, रिवीजन के लिए मैं आपको डिटेल्ड रिवीजन वीडियो प्रोवाइड करवाने वाला हूं, जो कि मैं यूट्यूब पे अपलोड करवा देता हूं पूरे कंसेप्ट्स के डिटेल्ड रिवीजन वीडियो। तो उससे क्या होगा ना, अब आप जैसे मान लीजिए एक चैप्टर कंप्लीट कर लेते हैं, उस चैप्टर के बाद आप उसका रिवीजन वीडियो सुनिए जो मैं अपलोड करूंगा, देन मेरे कंसेप्ट नोट्स पढ़ना और फिर क्वेश्चन बैंक के जो सॉल्यूशंस अपने क्लास में सॉल्व करे वो सॉल्यूशंस गो थ्रू करना। आपका वो चैप्टर एकदम परफेक्ट हो चुका होगा, आपको रिवीजन एग्जाम के टाइम कोई दिक्कत नहीं आएगी। ये आपका तरीका होना चाहिए रिवीजन का, यानी रिवीजन के वक्त आपको सिर्फ रिवीजन वीडियो सुनना रहेगा, नोट्स पढ़ने रहेंगे और क्वेश्चन बैंक देखना रहेगा। इसके अलावा आपको कुछ भी उठा के नहीं देखना, सिर्फ यही मटीरियल स्टार्टिंग से लेकर एंड तक देखना आपको, यही आपका मटीरियल है। इसके बाद आप लोगों को फ्री टेस्ट हम प्रोवाइड करवाते हैं सब्जेक्ट का। तो आपको क्या करना है, जैसे ही आपके सारे लेक्चर्स कंप्लीट हो जाएं एफआर के, उसके बाद आप सब्जेक्ट रिवाइज करना और उसके बाद जो फ्री टेस्ट आपको मिला है वो लिखना। उसी से आपको पता चलेगा आपकी क्या परफॉर्मेंस आ रही है। आप उसको इवेल्युएट करोगे तब पता चलेगा कि सर यहाँ पे मैं पेपर अटेम्प्ट नहीं कर पा रहा था, या मैं ये सिली मिस्टेक कर रहा था, या एक पर्टिकुलर इस टॉपिक के क्वेश्चन तो मेरे को से हो ही नहीं पा रहे थे, मैं चालू ही नहीं कर पा रहा था। आपकी परफॉर्मेंस क्या है, कितने मार्क्स आ रहे हैं, वो सब उसी से पता चलेंगे। तो वो जरूर से लिखना आप लोग, उसी से आपका इवेल्युएशन होगा, परफॉर्मेंस कैसे बढ़ानी है उसी से पता चलेगी आपको। तो ये पूरा प्रोसीजर आपका रिवीजन का, ताकि हम 80 प्लस तो आसानी से इस सब्जेक्ट में मार्क्स ला सके। अब आ जाइए आपका पेपर का पैटर्न क्या रहेगा। देखिए जो आपका CA final financial reporting new syllabus का पेपर है, इसका जो पेपर पैटर्न है ये रहने वाला कुछ इस तरीके से है। डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चंस आएंगे आपके 70 मार्क्स के साथ। डिस्क्रिप्टिव मतलब नॉर्मल क्वेश्चन जिनका आपको सॉल्यूशन पूरा प्रॉपर तरीके से लिखना है, यानी जो भी क्वेश्चन बैंक में से मैं सॉल्यूशन कराऊंगा वो सब ये 70 मार्क्स का कंटेंट आने वाला है, आपको लिखना रहेगा। तो सर बाकी 30 मार्क्स, तो सर 30 मार्क्स का आएगा आपका एमसीक्यूज। अब पेपर में आपके 30 मार्क्स के एमसीक्यूज भी रहेंगे, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। तो सर ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस में क्या होगा सर, अब इससे डरने वाली बात है क्या? कोई डरने वाली बात नहीं है, बहुत आसान हो गया एमसीक्यू आने से। कैसे हो गया वो मैं आपको समझाता हूँ। अब देखिए जो 30 मार्क्स के एमसीक्यूज है ना, इसमें पहली चीज मैं आपको क्लियर कर दूं, कोई एक एक लाइन के एमसीक्यू नहीं आएंगे। आप ये मत समझ लेना सर एक लाइन का क्वेश्चन आया उस पर एक नंबर का एमसीक्यू पूछ लिया, एक नॉर्मल क्वेश्चन आया उस पर एमसीक्यू पूछ लिया, ऐसा नहीं। एमसीक्यू कैसे आएंगे, जो अपने क्वेश्चन बैंक में क्वेश्चंस होंगे ना उन्हीं से डिस्क्रिप्टिव आएगा और उन्हीं के लिए उन्हीं को उठा के एमसीक्यू बनाया जाएगा। मतलब आपको एक पूरा क्वेश्चन उठा लिया जाएगा और उसके बेसिस पे चार पांच एमसीक्यू पूछ लिए जाएंगे। मैं एक एग्जांपल से समझाता हूँ। अभी तो हमने अपना सिलेबस स्टार्ट किया नहीं है, पर इंटरमीडिएट लेवल में आपने एडवांस अकाउंटिंग पढ़ी होगी और एडवांस अकाउंटिंग में आपने एक अमालगमेशन नाम का चैप्टर पढ़ा होगा, तो उसके एक एग्जाम्पल से मैं समझा रहा हूँ कि एमसीक्यू कैसे फॉर्म होंगे, ठीक है।
तो अमालगमेशन में आपने, आप देखते हो कि आपको पीसी निकालना पड़ता है, परचेज कंसिडरेशन, सामने वाले की कितनी नेट एसेट टेक ओवर करी वो निकालनी पड़ती है। उसके बाद गुडविल और कैपिटल रिजर्व हमारी निकल के आती है। कुछ इस तरीके से आप कैलकुलेशंस करते हो। तो आपका पता है एमसीक्यू कैसे फॉर्म होगा, एक वही क्वेश्चन उठा लेंगे, पूरा बड़ा अमालगमेशन का दे दिया क्वेश्चन, उसके बाद नीचे पूछ लेंगे एक एमसीक्यू में बताओ पीसी कितना है, चार ऑप्शन दे देंगे आपको, एक जो सही वाला है उसको गोला कर देना है। फिर बोलेंगे बताओ net asset take on taken over कितनी है, चार ऑप्शन दे दिए, सही वाले को गोला करो। फिर आपसे बोल देंगे गुडविल और कैपिटल रिजर्व का अमाउंट कितना है, चार ऑप्शन दे दिए, सही वाले को गोला करो। इतना सिंपल काम हो जाएगा। मतलब आपको क्या रफ में कैलकुलेशन करनी है और उधर बस गोले गोले भरने हैं। अब आपको पूरा डिटेल्ड सॉल्यूशन लिख के आने की जरूरत नहीं है। थर्टी मार्क्स के जो एमसीक्यूज आएंगे, क्वेश्चन वही नॉर्मल आएंगे, मतलब पूरा क्वेश्चन आएगा उसके बेस पे चार पांच एमसीक्यू पूछे जाएंगे, एक एक लाइन के एमसीक्यू नहीं आएंगे, पूरा क्वेश्चन आएगा, चार पांच एमसीक्यू पूछे जाएंगे। तो बस गोला भरना है आपको, बस इतना फायदा हो गया कि आपको डिटेल कैलकुलेशन नहीं करनी। तो फायदा ये हुआ है कि एग्जामिनर जो कई बार गलत कर देता था ना कॉपी चेकिंग में कि कोई पॉइंट उससे स्किप हो गया या कोई इसकी नज़र में नहीं आया, तो वो सब गलतियां नहीं होंगी। अब हमारा पीसी सही होगा तो मार्क्स मिलेंगे, हमारी गुडविल सही होगी तो मार्क्स मिलेंगे, सब कुछ आसान हो जाएगा ये थर्टी मार्क्स के एमसीक्यूज की वजह से। इसके अलावा इंस्टीट्यूट की जो भी एमसीक्यू की बुक आएगी वो भी मैं आपको पूरी की पूरी क्लास में सॉल्व करवाने वाला हूँ, तो एमसीक्यू के लिए आपको बिल्कुल डरने की जरूरत नहीं है, एकदम आसान हो जाएगा। अपन क्वेश्चन बैंक पूरा सॉल्व करेंगे, उसी से अपने डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन बनेंगे, उसी से एमसीक्यू बनने वाले हैं, पूरा क्लास में सॉल्व करेंगे। और इसके अलावा जो भी इंस्टीट्यूट की एमसीक्यू की बुक आएगी वो भी मैं आपको पूरी की पूरी सॉल्व करवाऊंगा क्लास में ही, तो आपको कुछ भी अलग से नहीं करना, सब अपना क्लास में ही कवरेज हो जाएगा। तो ये है आपका पेपर पैटर्न। अब आ जाते हैं अपने सब्जेक्ट के सिलेबस पे। ठीक है सर, आपने सब कुछ बता दिया, अब एफआर में पढ़ना क्या है, इस सब्जेक्ट में पढ़ना क्या है वो तो बता दीजिए। तो देखिए ये जो सब्जेक्ट है इसके सिलेबस में आपके, मैं अगर बोलूँ तो सिर्फ एक ही चीज़ है, अगर मैं बोलूँ सिर्फ एक ही चीज़ है तो गलत नहीं होगा। आपका जो सिलेबस है ना वो 99% इंड एएस ही है। आपके सिलेबस में सिर्फ एक ही चीज़ है, ये मान के चलिए इंड एएस, इसके अलावा कुछ नहीं है। सर आपने लिख तो रखा है फॉर स्मॉल चैप्टर्स, वो मैं बताता हूँ क्या है। वो एक छोटे छोटे से चैप्टर हैं जो मुश्किल से मुश्किल पाँच सात नंबर के एग्जाम में आएंगे। मेन तो आपको इंड एएस ही पढ़ना है, ये पढ़ लिया तो कोर्स ऑलमोस्ट कंप्लीट है, वो तो लास्ट में अपन पढ़ेंगे फटाफट, उनमें कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। ठीक है, तो आज के दिन 39 इंड एएस गवर्नमेंट ने नोटिफाई कर रखे हैं, जिसमें से 35 इंड एएस आपके सिलेबस में है और यही आपका पूरा सिलेबस है। आप तो ये मान लीजिए बस इंड एएस पढ़ने हैं आपको, यही आपका सिलेबस है। ये सारे इंड एएस पढ़ने हैं, सारे कंसेप्ट भी इन्हीं के होंगे, सारे क्वेश्चंस भी इन्हीं के होंगे। इसके बाद सर ये फॉर स्मॉल चैप्टर्स क्या हैं उनका भी बता देता हूँ थोड़ा सा। एक होगा आपका framework for preparation of FS under Ind AS, एक एनालिसिस ऑफ एफएस। ये दो छोटे चैप्टर जो है ना ये कंप्लीटली इंड एएस से लिंक चैप्टर ही है, अभी समझ नहीं आएंगे, अभी इन पे ध्यान मत दो, ये लास्ट ही लास्ट में अपन पढ़ेंगे, जब पूरे इंड एएस हो जाएंगे ना आप खुद लिंक कर पाओगे, हाँ सर ये तो इंड एएस के बेस के चैप्टर है, इंड एएस के बेस पर ही बने हुए चैप्टर्स हैं ये तो। ठीक है, ये दो चैप्टर्स तो कुछ नहीं है। इसके बाद दो थियरी चैप्टर्स हैं आपके सिलेबस में, professional duty of a chartered accountant और एक अकाउंटिंग एंड टेक्नोलॉजी। यानी अकाउंटिंग के अंदर एक चार्टर्ड अकाउंटेंट अपनी एथिकल ड्यूटी, प्रोफेशनल ड्यूटी कैसे निभाएगा और टेक्नोलॉजी के साथ साथ अकाउंटिंग कैसे होगी। तो ऐसे अपने दो थियरी चैप्टर्स हैं जिनको बाद में अपन कंप्लीट करेंगे, सबसे लास्ट में पहले अपन इंड एएस से ही स्टार्ट करते हैं।
तो ये दो थियरी चैप्टर हैं। तो ये जो थियरी वाले चैप्टर है मुश्किल से मुश्किल पाँच नंबर का वेटेज है। तो ये सब आपके बिल्कुल फालतू चीज़ें होती है, मेन आपको इंड एएस इस पर फोकस करना है, वो अपने लास्ट में ऑटोमेटिकली सब हो जाएगा बाद वाले ये फोर स्मॉल चैप्टर्स। तो मेन फोकस होगा अपना इंड एएस पे, इनको कंप्लीट करने पे, यही आपका पूरा सिलेबस है। तो एफ आर वर्ड में बोलूँ आपका सिलेबस क्या है, इंड एएस, बस एफ आर के नाम से सिलेबस समझ जाओ, इंड एएस है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। इंड एएस आपको इसके पूरे सिलेबस में पढ़ना है। तो ये था अपना पूरे सब्जेक्ट का इंट्रोडक्शन जो कि मैंने आपको दे दिया अपने न्यू बैच का, कि अपना किस तरीके से क्या रहेगा एफ आर का न्यू बैच का एज पर न्यू सिलेबस कैसे क्या रहने वाला है। तो अब हम स्टार्ट करते हैं अपने सब्जेक्ट को पढ़ना। एफ आर सब्जेक्ट जो हमारा है इसे हम पढ़ना स्टार्ट करते हैं, फाइनेंशियल रिपोर्टिंग। अब आपको कुछ भी नहीं लिखना है, देखिए ये हमारा CA Final FR का नाम है फाइनेंशियल रिपोर्टिंग। आपको लिखना कुछ भी नहीं है, जो भी मैं यहाँ समझाऊंगा सब लिखा हुआ है ऑलरेडी, आपको मैं शेयर कर दूंगा, आपको कुछ नहीं लिखना, सिर्फ सुनना और समझना, ठीक है, पहले ही बता रहा हूँ। तो अभी तक तो अपन ने सिर्फ अपने न्यू बैच का इंट्रोडक्शन किया, अब हम सब्जेक्ट को पढ़ना चालू करते हैं, फाइनेंशियल रिपोर्टिंग। तो फाइनेंशियल रिपोर्टिंग सर होता क्या है, ये सब्जेक्ट है क्या फाइनेंशियल रिपोर्टिंग? आज तक तो कभी हमने फाइनेंशियल रिपोर्टिंग सब्जेक्ट पढ़ा ही नहीं इंटरमीडिएट तक, तो पहली बार पढ़ने जा रहे हैं एफआर। कोई नया सब्जेक्ट है क्या, कोई नई चीज़ है क्या? नहीं, आप पढ़ चुके हो, आप इंटरमीडिएट में एडवांस अकाउंटिंग के नाम से पढ़ चुके हो, उससे पहले आप अकाउंट्स के नाम से पढ़ चुके हो। तो ये अकाउंट्स ही अकाउंट्स को ही आप फाइनेंशियल रिपोर्टिंग के नाम से पढ़ोगे। तो सर इंस्टीट्यूट अकाउंट्स को ही फाइनेंशियल रिपोर्टिंग बोल दिया, नाम बदल दिया, क्यों बदला सर नाम, कोई रीज़न है क्या? वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो आज का लेक्चर बस इसी से रिलेटेड होगा कि हमारा जो सब्जेक्ट है वो है क्या, फाइनेंशियल रिपोर्टिंग। यानी आज का जो लेक्चर है ना वो पूरा ज्ञान वाला लेक्चर होने वाला है। इसमें मैं आपको थोड़ी नॉलेज दूंगा, अकाउंट्स रिलेटेड नॉलेज दूंगा, अकाउंट्स होती क्या है, आप क्या पढ़ने वाले हो, क्या चीज़ है सिलेबस में, उस सब की नॉलेज देने वाला हूँ। यानी आज का जो लेक्चर है ना एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कोई काम का नहीं है, यानी आज आप पढ़ लो, सुन लो, उसके बाद इसको भूल जाना, इतनी सी बात है। मेरा फ़र्ज़ बनता है ज्ञान देना, तो मैं दूंगा, थोड़ा सा समझाऊंगा आपको। जब बाद में हम इंड एएस वगैरह पढ़ेंगे अपना सिलेबस, तो आप समझ तो पाओ क्यों है क्या है, ठीक है, वो सब चीज़ें हैं। तो फाइनेंशियल रिपोर्टिंग सर नाम क्यों किया है इसके बारे में थोड़ी देर में मैं डिस्कशन करूंगा। अकाउंट्स ही नाम क्यों नहीं रखा वो बाद में बात करेंगे इस सब्जेक्ट का थोड़ी देर बाद। सबसे पहले हम बात करते हैं सब्जेक्ट के सिलेबस में हमारे पास क्या है। सर इस सब्जेक्ट के सिलेबस में मेरे पास सर मैंने बोला ओवरऑल अगर मैं बात करूं तो मेजरली तो इंड एएस ही है ना, बाकी थियरी चैप्टर्स वगैरह सब साइड में कर दो, मेजरली तो अपने पास सिलेबस में क्या है इंड एएस। तो सर इंड एएस मुझे पढ़ने हैं, सर ये इंड एएस क्या होते हैं, ये इंड एएस होते क्या हैं?
हमने सर इंड एएस आज तक पढ़े नहीं, क्योंकि आप इंटरमीडिएट से आए हो तो आज तक आपने कभी इंड एएस नहीं पढ़े, पहली बार आप पढ़ने जा रहे हो, पूरा सिलेबस ही इंड एएस है आपका। तो सर ये इंड एएस होते क्या, हमने नाम तो कभी सुना है इंड एएस, लोग बोलते थे इंड एएस आ गए हैं, अकाउंटिंग में इंड एएस लगते हैं, ऐसा करा जाता है, बहुत बड़ा हवा बनाया जाता है, इंड एएस कोई खतरनाक चीज़ है क्या, ऐसा कुछ है क्या, है क्या ये इंड एएस? पहले वो तो समझें। हमारा सिलेबस में पूरे इंड एएस ही इंड एएस है, वो हमें पढ़ने हैं, लेकिन होते क्या हैं ये इंड एएस, क्या चीज़ है वो तो समझ में आए। जब हम पढ़े तब हम समझ तो पाए कि एटलीस्ट ये चीज़ है इंड एएस, इसलिए पढ़ा जा रहा है इनको। क्या है ये इंड एएस वो मैं आपको बता रहा हूँ, यानी एक तरीके से इंड एएस का इंट्रोडक्शन दे रहा हूँ, आपके सिलेबस का इंट्रोडक्शन दे रहा हूँ, ठीक है। ये सिर्फ नॉलेज पर्पज से, वापस से बता रहा हूँ, सिर्फ नॉलेज पर्पज से, एग्जाम के लिए कुछ नहीं, ठीक है, नॉलेज पर्पज। तो लिखना कुछ भी मत, बस सुनते जाओ समझते जाओ। तो सर इंड एएस सब्जेक्ट का नाम है फाइनेंशियल रिपोर्टिंग, जो कि अकाउंटिंग की बात करता है। मैंने बोला अकाउंटिंग वाले सब्जेक्ट का ही नाम फाइनेंशियल रिपोर्टिंग किया गया है, फाइनल लेवल पे हो आप तो एक भारी भरकम नाम मिलना चाहिए ना आपको। तो हम अकाउंटिंग की बात कर रहे हैं, वैसे भी हम इंड एएस को अकाउंटिंग की टर्म्स में ही जानते आए हैं। आपने जितना भी कभी इंड एएस का नाम सुना होगा अकाउंट से रिलेटेड ही सुना होगा, तो यानी मैं अकाउंटिंग की बात कर रहा हूँ। तो सर अकाउंटिंग क्या है, क्या चीज़ें है, तो अकाउंटिंग के बेस से स्टार्ट करते हैं, हमारे बचपन से स्टार्ट करते हैं हम। अकाउंटिंग क्या है, आज आप सीए फाइनल में आ चुके हो और पहली बार एफआर सब्जेक्ट पढ़ रहे हो, तो मैं आपको बता दूं आप अकाउंट्स आखिरी बार पढ़ रहे हो। अगर इसके बाद आप कोई फर्दर स्टडीज़ नहीं करना चाहते तो, क्योंकि आप सीए फाइनल का एग्जाम दोगे फिर आपको कुछ दोबारा पढ़ना ही नहीं है। अकाउंट सब्जेक्ट आज आप आखिरी बार पढ़ोगे इस बैच के बाद, तो ये आपका आखिरी बार है अकाउंट सब्जेक्ट को पढ़ना। उसके बाद प्रैक्टिकल लाइफ की नॉलेज के लिए सब चलता रहता है। तो अकाउंटिंग आप इलेवेंथ क्लास जब आपने कॉमर्स ली होगी तब से आपने चालू किया था, तो वो क्यों चालू हुआ था, क्या चीज़ थी, कैसे क्या बनती गई अकाउंट्स, वो सब मैं आपको आज पूरा रिवाइज कराने जा रहा हूँ, पूरे बेस आपको बताने जा रहा हूँ ताकि आपको समझ में आए। बहुत से स्टूडेंट्स अब ऐसे होंगे जो चीज़ मैं बताने जा रहा हूँ ना, बहुत सारे स्टूडेंट्स को पता ही नहीं होगी, बस वो पढ़ते चले गए और आगे आ गए। तो वो बेस मैं आज आपको क्लियर करने वाला हूँ। देखिए क्या हुआ अकाउंटिंग। अकाउंटिंग का मतलब क्या था, हिसाब किताब रखना चीज़ों का, चीज़ों का हमें हिसाब किताब रखना था। आपको पूरी एक स्टोरी सुना रहा हूँ, बस सुनो मजे लो आज तो आराम से, आप लोग कुछ लिखना नहीं, कुछ समझ आ, मतलब कुछ याद नहीं रखना, बस सिर्फ सुनते जाओ मजे लेते जाओ। तो अकाउंटिंग थी हमारे हिसाब किताब रखने के लिए, हमें हिसाब किताब रखने की ज़रूरत पड़ी। कुछ लगभग 500-600 साल पहले लोगों के बिजनेस बढ़े, लोगों ने काम करना चालू किया, तो उन्होंने सोचा हमें हिसाब किताब रखना चाहिए चीज़ों का, ठीक है, हिसाब किताब रहेगा तो बढ़िया रहेगा, पता तो चले कितना क्या हमारे पास पैसा है, कितना सामान है, सब पता रहे। तो हमें अकाउंटिंग करने की जरूरत पड़ी। तो सर अकाउंटिंग किस चीज़ की करें, किस चीज़ की करें अकाउंटिंग, किस चीज़ की करें, किसकी अकाउंटिंग करें? तो हमारे सामने आया कि हम पांच एलिमेंट्स, पांच चीज़ें हैं जिनकी अकाउंटिंग करने की सख्त ज़रूरत है, जिनकी अकाउंटिंग करने की बहुत ज़्यादा नीड है, उनका हिसाब किताब रखने की बहुत ज़्यादा नीड है। पांच चीज़ों की अकाउंटिंग करने की नीड थी। वो पांच चीज़ें क्या क्या थी? असेट्स, लाइबिलिटीज, इक्विटी, इनकम और एक्सपेंसेस।
इंसानों को क्या समझ में आया, हमें हिसाब किताब रखने की ज़रूरत है। किन चीज़ों की? पांच चीज़ों का हिसाब किताब रखने की ज़रूरत है। हमारे पास आज के टाइम कितनी असेट्स हैं, क्या क्या प्रोडक्ट हमारे पास रखे हुए हैं, असेट्स कितनी है, मेरे को किसी को पैसा देना है तो मेरी लाइबिलिटी उधारी कितनी है बाजार के अंदर, मेरे बिजनेस में अभी मेरी इक्विटी कितनी है, यानी मैंने कितना अभी तक पैसा कमा के रख लिया, कितनी अपनी कैपिटल बना ली, या फिर मैं अपने धंधे से कितनी इनकम कमाता हूँ और कितने खर्चे करता हूँ। तो लोगों को समझ में आया कि इन पांच चीज़ों का हिसाब किताब रखने की हमें ज़रूरत है। तो इन पांच एलिमेंट्स की हमें अकाउंटिंग करने की ज़रूरत समझ में आई। अकाउंटिंग के बेसिक से बता रहा हूँ, फाउंडेशन से अकाउंटिंग चालू कहाँ से हुई वो बता रहा हूँ आपको। तो पांच चीज़ों का हमें हिसाब किताब रखना था। तो सर ठीक है, पांच चीज़ों का हिसाब किताब रखना था। अब हिसाब किताब रखना है तो कैसे हिसाब किताब रखा जाए, कैसे करें अकाउंटिंग? सर अकाउंटिंग ठीक है रखनी है हमें, अकाउंटिंग कैसे करें? हमारे सामने अब एक इशू आया, अकाउंटिंग करे तो करे कैसे, अकाउंटिंग करे तो करे कैसे, किस तरीके से अकाउंटिंग करी जाए। तो उसके लिए एक सिस्टम डेवलप किया गया जिसका नाम था डबल एंट्री सिस्टम। जिसके लिए एक सिस्टम डेवलप किया गया जिसका नाम था double entry system. Luca Pacioli करके एक पर्सन हुए थे 500-600 साल पहले, जिन्होंने इस सिस्टम को इंट्रोड्यूस किया था। उन्होंने बोला ठीक है अकाउंटिंग करनी है, हिसाब किताब रखना है तो इस सिस्टम से रखो, इस डबल एंट्री सिस्टम से रखो। ये सिस्टम पता है क्या बोलता था? ये सिस्टम बोलता था जनरल एंट्री पास करो। ये सिस्टम बोलता था जनरल एंट्री पास करो। जनरल एंट्री में आप क्या करते थे, आप डेबिट कर देते थे जितनी भी आपकी असेट्स हैं उनको, और जो खर्चे हैं उनको भी आप डेबिट करते थे। और आप क्रेडिट किनको करते थे, आपकी लाइबिलिटीज़ हैं तो क्रेडिट करते थे, आपकी इक्विटी या कैपिटल है उसे आप क्रेडिट करते थे, और आपके इनकम जितनी भी है उन्हें आप क्रेडिट करते थे। ये आपके अकाउंटिंग के बेसिक रूल्स हैं जिनको आप इलेवेंथ क्लास से पढ़ते आ रहे हो। तो ल्यूका पैकियोली ने बोला अकाउंटिंग करनी है बिल्कुल करो, एक डबल एंट्री सिस्टम इसने इंट्रोड्यूस करके दिया, आप जनरल एंट्री पास कर लो, असेट्स और एक्सपेंसेस को डेबिट कर लिया करो और लाइबिलिटी इक्विटी और इनकम को आप क्रेडिट कर लिया करो। इस तरीके से इसने एक डबल एंट्री सिस्टम इंट्रोड्यूस करके दिया जो आज तक अकाउंटिंग का सिस्टम चल रहा है। इस जनरल एंट्री के बेसिस पे आप लेजर अकाउंट बना लो और इस लेजर अकाउंट से हम बना लेंगे ट्रायल बैलेंस, और फिर इसके बाद बन जाएंगे हमारे फाइनल अकाउंट्स। ये हमारा पूरा प्रोसीजर होता था अकाउंटिंग का, ठीक है। ये पूरा प्रोसीजर था हमारा अकाउंटिंग का जो हमें इंट्रोड्यूस किया गया कि ठीक है हिसाब किताब रखना है तो इस सिस्टम से रखो, जनरल एंट्री पास करो, लेजर बनाओ, फाइनल अकाउंट्स बनाओ, अकाउंटिंग हो जाएगी। अब सर ये सिस्टम फॉलो होता रहा, ये सिस्टम फॉलो होता रहा और धीरे धीरे पता चला कि इस सिस्टम में कुछ कमियां हैं, इस सिस्टम में कुछ कमियां, कुछ हमें दिक्कत नजर आई, ठीक है। मार्केट में कुछ सिस्टम आता है तो हमें पता चलता है कि ये सिस्टम कैसे वर्क कर रहा है, तो लोगों को कुछ दिक्कत नजर आई। दिक्कत क्या आई? कंसिस्टेंसी की दिक्कत। कंसिस्टेंसी नहीं थी। तो कंसिस्टेंसी कैसे नहीं थी, मैं आपको एक एग्जाम्पल से बताता हूँ कंसिस्टेंसी कैसे नहीं थी। जैसे कि मान लीजिए मैं एक मशीन खरीद के लेके आता था तो मैं उस मशीन को हमेशा खर्चा मान लेता था, और एक दूसरा बंदा था वो मशीन लाता था तो वो उसे अपनी असेट बोलता था। कोई रूल तो डिसाइडेड था ही नहीं ना, बस अकाउंटिंग का सिस्टम था। और ऐसे ही मान लो मैं भी असेट मानता था, दूसरा बंदा जो मेरे पड़ोस वाला दुकानदार था वो भी उस मशीन को खरीद के लाता था, वो असेट मानता था। लेकिन जब मैं इस मशीन को मार्केट से खरीदता था तो हंड्रेड रुपीज़ में खरीदता था, तो मैं उस हंड्रेड रुपीज़ पे ही, उस हंड्रेड रुपीज़ की कॉस्ट पे इस मशीन को रिकॉर्ड कर लेता था अपनी बुक्स में असेट के रूप में। लेकिन जो मेरा पड़ोसी दुकानदार जब अकाउंटिंग करता था सेम मशीन मार्केट से खरीदने की, तो ये वन ट्वेंटी रुपीज़ पे रिकॉर्ड करता था। क्यों? क्योंकि ये बोलता था मैं सौ रुपये में तो खरीद रहा हूँ, लेकिन सौ रुपये में दुकान से खरीदने के बाद मेरे को वहाँ से उसकी दुकान से अपनी दुकान तक लाने में ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस भी लगते हैं ट्वेंटी रुपीज़ के, तो मेरी तो वन ट्वेंटी रुपीज़ की कॉस्ट हुई ना इस पूरी मशीन को खरीदने के लिए। तो वो मेरे पड़ोसी दुकानदार वन ट्वेंटी रुपीज़ की कॉस्ट पे इस मशीन को दिखाता था। ऐसे ही सब लोग अपनी मन मर्जी से रिकॉर्ड कर रहे थे। लोग अपनी मन मर्जी से कभी उसे असेट मान रहे थे, कभी खर्चा मान रहे थे, कोई किसी वैल्यू पे रिकॉर्ड कर रहा था, कोई किसी वैल्यू पे रिकॉर्ड कर रहा था। ऐसे ही रेवेन्यू मान लो मैं सेल करता था तो मैं तो रिकॉर्ड करता था जिस दिन मैंने प्रोडक्ट बेचा, मुझे ये, मैं ये नहीं देखता था कि पैसा कब आया कब आएगा। जिस दिन प्रोडक्ट गया मेरे पास से उसी दिन सेल बुक कर लेता था। और मेरा पड़ोसी दुकानदार पता है क्या करता था, मेरा पड़ोसी दुकानदार जिस दिन सेल करने पर उसे कैश मिलता था उस दिन वो सेल रिकॉर्ड करता था। तो सर यहाँ पे भी कॉन्फ्लिक्ट थे। कोई बंदा एक ही पर्टिकुलर चीज़ की अकाउंटिंग अलग तरीके से कर रहा है, दूसरा बंदा अलग तरीके से कर रहा है, यानी पूरी दुनिया में सब अलग अलग तरीके से अकाउंटिंग कर रहे हैं, कहीं कंसिस्टेंसी नहीं थी। तो किसी को अकाउंट समझ में आएंगे क्या? लोगों का भरोसा नहीं उठ जाएगा अकाउंट्स पे थे तो लोगों का भरोसा उठ जाता। अगर यही चलता रहता ना तो लोगों का भरोसा उठ जाता, यही चलता रहता तो लोगों का अकाउंट्स के ऊपर से भरोसा उठ जाता। आप भरोसा कर पाते क्या? आप खुद सोचो कि एक ही पर्टिकुलर चीज़ को एक बंदा सौ रुपये पे रिकॉर्ड कर रहा है, उसी चीज़ को दूसरा बंदा अपनी बुक्स में एक सौ बीस पे दिखा रहा है, तो आप अकाउंट्स पे आज भरोसा कर पाते? आप किसी की बैलेंस शीट देखते तो बोलते यार क्या भरोसा करना, क्या पता इसने अपनी असेट को बढ़ा के दिखा रखा हो। आप भरोसा कर ही नहीं पाते। तो भरोसा हर चीज़ की नींव होती है, बेस होता है, भरोसा सबसे ज़रूरी है। तो भरोसा बनाने के लिए क्या ज़रूरत थी? एक फिक्स रूल बनाने की ज़रूरत थी, फिक्स प्रिंसिपल्स बनाने की ज़रूरत थी। जब तक फिक्स प्रिंसिपल्स नहीं होते अकाउंटिंग के, जब तक फिक्स रूल नहीं बनते अकाउंटिंग के, मार्केट में ऐसे ही कचरा चलता रहता, कोई कंसिस्टेंटली फॉलो नहीं करता किसी चीज़ को और अकाउंट्स पे से लोगों का भरोसा उठ जाता। इसलिए अकाउंटिंग करने के लिए, ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड करने के लिए, कोई भी ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करने के लिए फिक्स रूल या फिक्स प्रिंसिपल्स की जरूरत थी। इसका एक एग्जाम्पल से बताता हूँ आप लोगों को। मान लीजिए आज के दिन अगर मैं किसी का मर्डर कर देता हूँ तो यहाँ पे रूल है कि मैं जेल जाऊंगा, कोई गरीब आदमी है वो भी जेल जाएगा, और फिर चाहे सलमान खान मर्डर करे तो वो भी जेल जाना चाहिए, ठीक है। अगर देश में ऐसा फिक्स रूल होता तो बताओ आप क्या बोलते हैं, कितना अच्छा लो एंड ऑर्डर है देश का। आपका भरोसा बढ़ता है इस देश के लो एंड ऑर्डर पे कि कोई भी मर्डर करता है वो जेल जाता है, चाहे गरीब आदमी हो चाहे बहुत बड़ा अमीर आदमी हो, कोई भी हो वो जेल जाता है। यानी यहाँ एक फिक्स रूल है, यहाँ लो एंड ऑर्डर मजबूत है, यानी आपका उस पर भरोसा बढ़ता। तो बस वही चीज़ है, अकाउंटिंग में भी रूल फिक्स करने की जरूरत थी ताकि अकाउंटिंग पे लोगों का भरोसा बढ़े, लोग अकाउंटिंग पे भरोसा कर सके, एक ऐसी चीज़ बने ये कि जिस पे लोग भरोसा कर पाए कि हाँ ठीक है, ये इसमें कोई गलत नहीं है। तो भरोसा करने के लिए फिक्स रूल बनाने की जरूरत थी, इसलिए अकाउंटिंग के फिक्स रूल बनाने पड़े, इसलिए अकाउंटिंग के फिक्स रूल बनाने की नीड आई, फिक्स रूल या प्रिंसिपल्स, फिक्स रूल या प्रिंसिपल्स बनाने की नीड आई।
अकाउंटिंग के हमें कुछ फिक्स रूल या प्रिंसिपल्स बनाने की ज़रूरत हुई, यानी ऐसे प्रिंसिपल जो सबको मानने पड़े, तो इनको हम बोल सकते हैं गैप। ठीक है, इसे हम बोलते हैं GAAP, generally accepted accounting principle, यानी अकाउंटिंग के ऐसे रूल बनाने की नीड पड़ी जो कि जनरली सब लोग एक्सेप्ट करें, जो कि सबको मानने पड़े, सब लोगों को एक्सेप्ट करके वही फॉलो करने पड़े, फिक्स रूल हो जाए। यानी पीपी अगर किसी को रिकॉर्ड करनी है, मशीन किसी को रिकॉर्ड करनी है तो इसी वैल्यू पे रिकॉर्ड करनी पड़ेगी, किसी को सेल्स रिकॉर्ड करनी है तो इस टाइम पे रिकॉर्ड करनी पड़ेगी। ऐसा कुछ तरीके के फिक्स रूल्स बन जाएँ तो लोगों को कंसिस्टेंसी अपने आप ही हो जाएगी, कोई दिक्कत ही नहीं आएगी, अकाउंटिंग में भरोसा बन जाएगा लोगों का। तो ऐसा फिक्स रूल बनाने की जरूरत पड़ी। अब सर ये फिक्स रूल बनाएगा कौन? रोड पे से उठ के कोई भी इंसान बना देगा, या मैं बना के बैठ जाऊंगा, या आप लोग जाके बना देंगे फिक्स रूल? ऐसा तो नहीं होता कोई भी बना दे। फिक्स रूल बनाता कौन है? किसी भी चीज़ के रूल बनाता कौन है? घर का बड़ा आदमी। फॉर एग्जाम्पल आपके घर में अगर आपके दादाजी है ना, तो कोई रूल उन्होंने बना रखे होंगे किसी चीज़ के, घर में ऐसा ऐसा होना चाहिए, तो आज भी घर उनके रूल से चलता है। ठीक है, तो जो घर का बड़ा आदमी है ना, वो कंट्रोल करता है सब चीज़ों को, वो रूल बनाता है कि घर में क्या चीज़ अलाउ है क्या अलाउ नहीं है। आप लोगों में से कुछ तो भुगत भी रहे होंगे इस चीज़ों को, हो सकता है। तो जो रूल होते हैं किसी भी चीज़ के, वो एक घर का बड़ा आदमी बनाता है। तो अकाउंटिंग के रूल हमें बनाने थे, अकाउंटिंग किसी चीज़ की किस तरीके से करी जाए उसके रूल बनाने थे हमें। तो वो रूल कौन बनाए, वो रूल कौन बनाए? तो घर का बड़ा आदमी, यानी इधर अकाउंटिंग का बड़ा आदमी कौन है? पूरे देश में अकाउंटिंग को देखता कौन है? अकाउंटिंग की लार्जेस्ट बॉडी है हमारे देश में institute of chartered accountants of India, ICAI। तो ICAI ने रूल बनाए, ICAI बनाएगा ये रूल, क्योंकि यही तो है अकाउंटिंग का सबसे बड़ा आदमी, तो यही ये रूल बनाने के लिए कैपेबल है, इसने बनाए फिक्स रूल। तो ICAI ने ICAI ने वो फिक्स रूल ऑफ अकाउंटिंग बनाए, वो फिक्स रूल ऑफ अकाउंटिंग या फिक्स प्रिंसिपल्स ऑफ अकाउंटिंग बनाए जो कि सबको फॉलो करने पड़े, जिन्हें हम जनरली बोलते हैं generally accepted accounting principles GAAP. In fix rule का नाम क्या दिया इंस्टीट्यूट ने? इन फिक्स रूल का नाम क्या दिया? अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स। इनका नाम क्या दिया? अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स, जिन्हें आप शॉर्ट में बड़े प्यार से AS भी बोलते हो, AS भी बोलते हो, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स। ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स आप ऑलरेडी पढ़ के आ चुके हो इंटरमीडिएट में, एडवांस अकाउंटिंग में, सारे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स आपने पढ़े हैं वहाँ पे। ठीक है, वहाँ पे लिखा होता था हर चीज़ का fix rule, AS one to AS twenty nine total आपने ये AS पढ़े होंगे। तो AS टेन जैसे PP का था, वहाँ लिखा था कि PP को किस कॉस्ट पे रिकॉर्ड करना है, डेप्रिसिएशन लगाना है तो कैसे लगेगा, ये सब आप पढ़ के आ चुके हो, ऑलरेडी पढ़ चुके हो, लेकिन हमें पता ही नहीं होता था ये होते क्या है। आप में से बहुत से लोग हो सकते हैं AS पढ़ लिए हैं, पेपर भी क्रैक कर लिया, लेकिन पता नहीं था AS की जरूरत क्यों पड़ी, क्या चीज़ थी AS। और AS जो है ना, आपने बचपन से पढ़े हैं अकाउंटिंग के, इलेवंथ क्लास से आपको AS के रूल ही बताए जाते हैं। इलेवंथ क्लास में आपको डेप्रिसिएशन सिखा दिया जाता है, depreciation, SLM method, WDV method, सब कुछ बता दिया जाता है ना। इलेवंथ क्लास में आपको बता दिया जाता है सैलरी हो तो कैसे रिकॉर्ड करना है, आपको असेट को किस वैल्यू पे रिकॉर्ड करना है, ये इलेवंथ क्लास में कहीं ना कहीं थोड़ा थोड़ा बता दिया जाता है। लेकिन वहाँ जब इलेवंथ क्लास में आप पढ़ते हो ना, तो टीचर आपको अकाउंटिंग स्टैंडर्ड का रेफरेंस नहीं देता। वहाँ टीचर बोलता है इनको मत पढ़ो अभी। क्यों नहीं देता? क्योंकि उनको भी मालूम है अभी आप बच्चे हो, अभी आप समझ नहीं पाओगे क्या चीज़ है ये, इसलिए वो रेफरेंस नहीं देता।
तो आप वहाँ पे पढ़ते तो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड ही हो, जो भी अकाउंटिंग आज तक आपने बचपन से पढ़ी है। अब मैं आपको बस एक कंक्लूजन दे रहा हूँ कि इलेवेंथ क्लास से जो आज तक आपने अकाउंटिंग पढ़ी है ना, वो सारी इन्हीं अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के बेस पे पढ़ी है। इनमें ही सब कुछ लिखा हुआ था। A S ten P P में लिखा हुआ था डेप्रिसिएशन कैसे लगाना है, सेल कब रिकॉर्ड करनी है, A S nine revenue recognition में लिखा हुआ था सेल कब रिकॉर्ड करनी है, सब कुछ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड में लिखा हुआ था। इंस्टीट्यूट को लगा कि इन इन चीज़ों में अकाउंटिंग में लोग कंफ्लिक्ट कर सकते हैं, तो उन उन सब चीज़ों के रूल इन्होंने बना दिए, हर चीज़ का एक एक अकाउंटिंग स्टैंडर्ड नाम देकर। समझ में आई आपको बात? इलेवंथ क्लास से आप इन्हीं को पढ़ रहे थे, तो कुछ लोग अभी तक आ भी गए होंगे, उनको पता नहीं अकाउंटिंग स्टैंडर्ड क्या रेलिवेंस थी। ये रेलिवेंस थी अकाउंटिंग स्टैंडर्ड की। मतलब मैं आपको अगर बताऊं ना अकाउंटिंग होती कैसे है, तो कुछ लोग double entry system accounting standard समझ नहीं पाते। तो मैं आपको बता रहा हूँ, डबल एंट्री सिस्टम तो बताता है कि जनरल एंट्री पास करके हमें अकाउंटिंग करनी है, डेबिट करना है असेट्स और एक्सपेंसेस को, क्रेडिट करना है लाइबिलिटी, इक्विटी और इनकम को। अकाउंटिंग स्टैंडर्ड रूल बताते हैं कि जो पांच एलिमेंट है ना आपके अकाउंटिंग के, असेट्स, लाइबिलिटीज, इक्विटी, इनकम और एक्सपेंसेस, इनको किस रूल से अकाउंट फॉर करना है। जैसे असेट, कोई एक पर्टिकुलर असेट है, इन्वेंट्री है, उसको किस वैल्यू पे दिखाना है बुक्स में, पीपी है तो किस वैल्यू पे दिखाना है, इंटेंजिबल असेट है तो किस वैल्यू पे दिखाना है, सैलरी है तो किस तरीके से रिकॉर्ड करी जाएगी, या फिर आपका कोई मान लीजिए रेवेन्यू है तो उसे आप कैसे रिकॉर्ड करोगे, वो सबके रूल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड में लिखे होते हैं, जो कि आपने इंटरमीडिएट में पूरा डिटेल में पढ़ के आए हो आप अच्छे से। समझ में आया? आप इंटरमीडिएट में यही पढ़ के आए हो, यही आपके सिलेबस में था अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स। तो ये आपका अकाउंटिंग से मैं लिंक बताते जा रहा हूँ कि आप किस तरीके से अकाउंटिंग डेवलप होती जा रही है। आगे देखिए अब आप लोग, अब देखिए सर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स आ गए, अब क्या दिक्कत थी, मतलब अब हमारे सिलेबस में तो इंड एएस है, इंड एएस और अकाउंटिंग स्टैंडर्ड सर दो डिफरेंट चीज़ें हैं क्या? बिल्कुल डिफरेंट चीज़ें हैं। कैसे हैं वो अब आपको समझ में आएगा आगे देखो, अब आप कहानी सुनते रहो। अकाउंटिंग स्टैंडर्ड इंडिया वाले लोगों ने फॉलो करे, सबने बनाए, कंसिस्टेंसी आ गई, इंडिया में हर लोग कंसिस्टेंट अकाउंटिंग फॉलो करने लगे। अब क्या दिक्कत हुई, अब सुनिए। इंटरनेशनल लेवल पे हर कंट्री ने, हर कंट्री ने अपने अपने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड डेवलप कर लिए कंसिस्टेंसी मेंटेन करने के लिए। पाकिस्तान वालों ने अपने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बना लिए, बाकी उनको हालांकि जरूरत नहीं थी, बर्बाद है वैसे वो देश, उनको क्या अकाउंटिंग करनी, किसी के पास पैसा हो वो अकाउंटिंग करे समझ में आता है, जिसके पास पैसा ही नहीं है वो अकाउंटिंग करके क्या करेगा, फिर भी बना लिए उन्होंने, चलो कोई बात नहीं, बना लेने दो बेचारों को। इसके अलावा जैसे ऐसे ही हर कंट्री ने अपने अपने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बनाए। यूएस वालों ने यूएस गैप नाम दिया अपने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड का, United States generally accepted accounting principle. ऐसे ही हर कंट्री ने अपने अपने अकाउंटिंग के फिक्स रूल बना लिए। तो सर अब बात वहीं घूम फिर के वापस आ गई, एक पर्टिकुलर देश के अंदर तो अकाउंटिंग कंसिस्टेंट हो गई, पर पूरी दुनिया में इंटरनेशनल लेवल पे अकाउंटिंग अभी भी कंसिस्टेंट नहीं थी। इंटरनेशनल लेवल पर अभी भी अकाउंटिंग कंसिस्टेंट नहीं थी, क्योंकि इंडिया में मैं एएस फॉलो कर रहा हूँ, पाकिस्तानी अपने खुद के एएस फॉलो कर रहे हैं, बांग्लादेशी अपने खुद के फिक्स रूल फॉलो कर रहे हैं, श्रीलंका वाले अपने खुद के फिक्स रूल फॉलो कर रहे हैं। अरे सर ये क्या हो रहा है, अब इंटरनेशनल लेवल पे सब लोग अलग अलग फॉलो कर रहे हैं, तो ऐसा नहीं, हमें तो अकाउंटिंग पे भरोसा बढ़ाना है, तो हमें क्या करना है, इंटरनेशनल लेवल पर भी सेम अकाउंटिंग फॉलो होनी चाहिए, इंटरनेशनल लेवल पर भी सेम अकाउंटिंग के प्रिंसिपल फॉलो होने चाहिए। तो क्या हुआ, कुछ सालों पहले इंटरनेशनल लेवल पर बहुत सारे देशों ने मिलकर कमेटी बनाई, बहुत सारे देशों ने मिलकर कमेटी बनाई और उस कमेटी में उन्होंने एक इंटरनेशनल लेवल के फिक्स अकाउंटिंग प्रिंसिपल डिसाइड कर दिए। इंटरनेशनल लेवल पर फिक्स अकाउंटिंग स्टैंडर्ड स्टैब्लिश कर दिए जिनका नाम था IFRS, international financial reporting standards. बहुत सारे देशों ने मिलकर क्या किया, एक कमेटी बनाई और एक कंसिस्टेंट फिक्स प्रिंसिपल्स बना दिए अकाउंटिंग के, जिनका नाम रख दिया इंटरनेशनल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग स्टैंडर्ड। बहुत सारे देशों ने मिलकर, पहले जो वर्किंग हुई थी वो एक सिंगल सिंगल देश के लेवल पे हुई थी, जो कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड स्टैंडर्ड हमने बनाए। फिर बहुत सारे देशों ने बोला कि अब हर कंट्री अलग अलग फॉलो कर रही है तो सब लोग एक ही फॉलो करें हर कंट्री, इसके लिए उन्होंने सबने मिलकर एक कमेटी बनाई और आईएफआरएस स्टैब्लिश कर दिए। इंटरनेशनल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग स्टैंडर्ड्स इसकी फुल फॉर्म है, जो हर कंट्री फॉलो करना चाहिए, ऐसा इन्होंने बोला। तो आज के दिन मैं आपको बता दूं 170 से 180 देश यानी 170 टू 180 के अराउंड कंट्रीज आईएफआरएस फॉलो कर रही हैं, आईएफआरएस के अकॉर्डिंग अकाउंटिंग कर रही हैं। और पूरी दुनिया में आपको मालूम है कितनी कंट्रीज है, अप्रोक्स 200 कंट्रीज हैं। मतलब मैं अगर बोलूँ ना कि सारी कंट्रीज आईएफआरएस फॉलो कर रही है तो कोई गलत नहीं है, बस थोड़ी बहुत को छोड़कर। जैसे यूएस वाले आज भी यूएस गैप फॉलो कर रहे हैं, ठीक है, वो थोड़े बहुत डिफरेंट है आईएफआरएस से, उनके अपने रीजन हैं, वो अपने ईगो में रहते हैं। यूएस वाले अपने आप को बड़ा समझते हैं, वो बोलते हैं हम ज़्यादा समझदार हैं, तो उनके बीच टकराव चलता रहता है, इसलिए वो आज भी फॉलो कर रहे हैं। बाकी ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, पाकिस्तान, चाइना सब लोग आईएफआरएस पे आ चुके हैं, ठीक है, सब लोग आईएफआरएस पे आ चुके हैं। इंटरनेशनल लेवल पे सेम अकाउंटिंग प्रिंसिपल होने चाहिए ताकि अकाउंटिंग में कंसिस्टेंसी बने, लोगों का भरोसा बने। इसलिए इंटरनेशनल लेवल पे बहुत सारे देशों ने मिलकर एक कमेटी बना के आईएफआरएस डेवलप करवा दिए। तो अब इंडिया वालों को लगा कि हमें भी फॉलो करने चाहिए, भाई इंटरनेशनल लेवल पे सब जगह हो रहा है, कंसिस्टेंसी होनी चाहिए, अकाउंटिंग में भरोसा बढ़ना चाहिए। तो इंडिया वालों को लगा कि हमें भी फॉलो करना चाहिए। और मोदी जी तो वैसे ही कहते हैं, क्या कहते हैं मोदी जी, सुनो, मोदी जी कहते हैं कि देश में फॉरेन इन्वेस्टमेंट आना चाहिए, फॉरेन इन्वेस्टमेंट आएगा तो देश डेवलप करेगा। बिल्कुल सही बात भी है, गलत बात भी नहीं है। तो पता है क्या हुआ, इंडिया वाले फॉलो कर रहे थे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स, ठीक है, रिलायंस वाली मान लो बड़ी कंट्री कंपनीज है, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फॉलो कर रही हैं। विदेशी आए, मोदी जी की बात सुन के फॉरेन से लोग आए, ऑस्ट्रेलिया से एक पर्सन आया इंडिया में इन्वेस्ट करने, तो उसने रिलायंस की कंपनी में इन्वेस्ट करने के लिए उसकी बैलेंस शीट उठाई, देखा, बोला मेरे को समझ में ही नहीं आ रही। क्यों? क्योंकि इंटरनेशनल लेवल पे चलता है आईएफआरएस, तो आईएफआरएस की अकाउंटिंग उनको समझ में आती है, आईएफआरएस वाली बैलेंस शीट उनको समझ में आती है, सब कुछ समझ में आता है, पर उनको इंडिया की अकाउंटिंग स्टैंडर्ड वाली बैलेंस शीट नहीं समझ में आई। वो बोला कि मेरे को तो नहीं समझ में आ रहा कि इस बैलेंस शीट के अकॉर्डिंग प्रॉफिट क्या क्या निकाल रखा है, ये प्रॉफिट क्या है, कुछ नहीं समझ आ रहा। वो बोला मैं तो नहीं करूंगा इन्वेस्ट। जबकि वही बैलेंस शीट रिलायंस की अगर आईएफआरएस के अकॉर्डिंग बनाई जाती तो बहुत तगड़ी बैलेंस शीट बनती और वो तुरंत इन्वेस्ट कर देता। यानी इंडिया में हमें फॉरेन इन्वेस्टमेंट ये सब करना था ग्लोबल लेवल पर सारी डेवलपिंग चीज़ों को ध्यान में रखते हुए, तो हमें भी आईएफआरएस फॉलो कर लेने चाहिए थे, और ताकि पूरे इंटरनेशनल लेवल पे अकाउंटिंग में भी कंसिस्टेंसी रहे, इसलिए भी हमें आईएफआरएस फॉलो करने चाहिए थे। ये रीज़न था, ये मैं आपको बता रहा हूँ।
तो अब इंडिया वालों को भी फॉलो कर लेने चाहिए थे आईएफआरएस। तो सर इंडिया में आईएफआरएस फॉलो होते हैं क्या आज के दिन? आईएफआरएस नहीं होते। क्यों नहीं होते? अब देखो क्या है, इंडिया वालों को कर लेने चाहिए थे और इंडिया वालों ने किया भी है, ठीक है, आईएफआरएस फॉलो करना चालू भी किया पर अलग तरीके से। इंडिया वाले पता है क्या है, इंडिया वाले हर चीज़ में कमी निकालते हैं, हर चीज़ में कमी निकालने की आदत होती है हमारी। हमने बोला कि ठीक है अकाउंटिंग में कंसिस्टेंसी आए तो हम भी आईएफआरएस फॉलो करने को तैयार है, लेकिन यार ये तुम्हारा आईएफआरएस ये वाला है ना, इस ये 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 वाला आईएफआरएस, इसमें थोड़ी सी ये तुमने गलत ट्रीटमेंट बता रखा है, ये नहीं चलेगा, ये हम चेंज करेंगे। इसके अलावा इन्होंने बोला ये तुम्हारा ये वाला जो आईएफआरएस है ना, इसमें यार तुमने ये चीज़ की तो अकाउंटिंग बता ही नहीं रखी है, हमारे इंडिया में तो ये चीज़ भी होती है, तो हम तो इसकी अकाउंटिंग भी आईएफआरएस में डालना चाहेंगे। तो इंडिया वालों ने आईएफआरएस को पता है कैसे फॉलो किया, एज इट इज़ फॉलो नहीं किया, हमने एज इट इज़ अडॉप्ट नहीं किया। हमारे पास इंटरनेशनल कमेटी ने दो ऑप्शन थे हमारे पास, या तो हम एज इट इज़ आईएफआरएस ले लेते या फिर हम अपने अकॉर्डिंग उसको थोड़ा सा चेंज कर लेते। इंडिया वालों ने बोला हम थोड़ा सा चेंज करेंगे अपने इंडियन एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग, हम उसे थोड़ा सा चेंज करके फॉलो करेंगे। तो इसे बोलते हैं कन्वर्ज करना। हमने आईएफआरएस को कन्वर्ज किया, हमने आईएफआरएस को कन्वर्ज किया। हम IFRS as it is follow नहीं करेंगे, हम उसे थोड़ा सा चेंज करेंगे, थोड़ा सा, थोड़ा सा मतलब बिल्कुल थोड़ा सा, ठीक है। ज़्यादा चेंज कर देंगे तो वो आईएफआरएस बचेगा ही नहीं, पहली बात, बिल्कुल माइनर। तो हमने पाँच छः पॉइंट्स चेंज करे, ठीक है, हमने कुछ आईएफआरएस में पाँच छः पॉइंट चेंज करे हैं, इसके अलावा सब कुछ सेम ही है। तो इस प्रोसेस को बोला जाता है आईएफआरएस को कन्वर्ज करना। कन्वर्ज का मतलब है थोड़ा सा इधर उधर से छेड़खानी करना, थोड़ा सा चेंज करना। तो हमने उसे चेंज किया और उन्हें चेंज करने के बाद हम अब, अब हम उसे आईएफआरएस नहीं बोल सकते, ठीक है। अगर आप किसी चीज़ को थोड़ा सा चेंज कर देते हो ना तो उसका नाम सेम नहीं रख सकते। मान लो मेरे पास एक कैलकुलेटर है, इस कैलकुलेटर में से मैं कोई एक पर्टिकुलर चीज़ हटा दूँ तो फिर मैं इसे कैलकुलेटर नहीं कुछ और नया नाम दूंगा अपने अकॉर्डिंग। तो बस वही चीज़ है कि आईएफआरएस में से मैंने कुछ चीज़ें ऊपर नीचे करी, कुछ हटाया कुछ डाला, तो इसे इस प्रोसेस को बोला जाता है आईएफआरएस को कन्वर्ज करना। और अब मुझसे मुझे इसे नया नाम देना था तो मैंने इसे नाम दिया Indian accounting standards, Indian accounting standards, जिसे शॉर्ट में आप प्यार से बोलते हो इंड एएस। बस यही आपका सिलेबस है, यही आपको पढ़ना है, Ind AS, Indian accounting standards, Ind AS. हमने क्या किया, हमने आईएफआरएस से कुछ चीज़ें इसके अंदर से बाहर निकाली और कुछ चीज़ें इसके अंदर डाली, तब जाके ये बना इंड एएस। मतलब हमने आईएफआरएस, देखो हमने क्या किया, आप सुन लो प्रोसेस। इंटरनेशनल लेवल पे कॉमन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड चल रहा था आईएफआरएस, हमने एज इट इज उठाए, as it is copy paste मार दिया। वहां का कोई आईएफआरएस था उसको हमने as it is copy paste मारा, उसमें हमें कोई पॉइंट का ट्रीटमेंट गलत लगा, हमने उधर काटा और नया ट्रीटमेंट लिख दिया। हमें उसमें कोई पॉइंट का ट्रीटमेंट दिखाई नहीं दिया जो कि इंडिया में होता है, तो हमने वो ट्रीटमेंट उसमें इनकॉर्पोरेट कर दिया, ये चेंज कर दिए, ऊपर हेडिंग काट के हमने आईएफआरएस की जगह इंड एएस लिख दिया। बस इतना काम किया है हमने, इंडिया वालों ने इतना काम किया है, यह है इंड एएस। कार्व आउट का मतलब हमने आईएफआरएस में से कोई चीज़ बाहर निकाली, कोई ट्रीटमेंट था हमने उसे चेंज कर दिया।
कार्व इन का मतलब कोई ट्रीटमेंट आईएफआरएस में था ही नहीं और जो कि इंडिया के एनवायरनमेंट में जरूरी था वो हमने उसके अंदर डाला। तो इस तरीके से हमारे बने इंड एएस। कुछ कार्व आउट कुछ कार्व इन करके पाँच छः हैं जिनको आपको कुछ अभी नहीं समझना, वो सब रेस्पेक्टिव इंड एएस में सब कवर हो जाएंगे। बस अभी आपको ये मैंने समझाया, ओवरव्यू दिया है, ये सब आपको याद रखने की कोई जरूरत नहीं है, पूरा ज्ञानबाजी हुई है यहाँ पे और कुछ नहीं है। अब कार्व आउट कार्व इन के साथ कुछ एग्जाम्पल दे सकते हो क्या? एग्जाम्पल मैं देता हूँ, देखिए सबसे पहले कार्व आउट का एग्जाम्पल देता हूँ। हमारा जो अमालगमेशन आप इंटर लेवल पे पढ़ के आए हो, अभी मैं डायरेक्ट इंड एएस की बात नहीं कर सकता तो इंटर लेवल से एग्जांपल लेता हूँ। इंटर लेवल पे आपने अमालगमेशन पढ़ा है एएस फोर्टीन में, तो अमालगमेशन में आपने पढ़ा है गुडविल और कैपिटल रिजर्व आता है। एंट्री में डेबिट साइड में डिफरेंस ऑफ गुडविल और क्रेडिट साइड में डिफरेंस ऑफ कैपिटल रिजर्व। लेकिन आईएफआरएस पता है क्या बोलते थे? आईएफआरएस बोलते थे डेबिट में डिफरेंस हो तो गुडविल ठीक है, लेकिन क्रेडिट में डिफरेंस होना तो कैपिटल रिजर्व नहीं बोलोगे आप, उसे आप पी एंड एल में डाल दो। इंडिया वालों ने बोला भाई आईएफआरएस अडॉप्ट कर लेंगे, पर ये क्या कर रहे हो, कैपिटल रिजर्व में डालते हैं हम लोग, पी एंड एल में नहीं डाल सकते इसको। बिजनेस एक्वायर करते वक्त जो गेन आ रहा है उसे हम डायरेक्ट पी एंड एल में नहीं डाल सकते। इंडिया वाले बहुत माहिर हैं, पता नहीं कितना गेन पी एंड एल में दिखा देंगे, अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को बढ़ा चढ़ा के दिखा देंगे, फिर तो हम इसे आज भी कैपिटल रिजर्व में लेके जाएंगे। तो ये है कार्व आउट, हमने ट्रीटमेंट चेंज कर दिया आईएफआरएस से इंड एएस में आने के लिए। ऐसे कार्व इन का एक एग्जाम्पल अमालगमेशन वाला ही लीजिए। एएस फोर्टीन अमालगमेशन में आपने इंटर में पढ़ा होगा नॉर्मल एक्विजिशन की अकाउंटिंग, मर्जर, डीमर्जर सब कुछ आपने वहां पे पढ़ा है। Purchase method, accounting in nature of purchase में, और accounting in nature of merger में आपने पढ़ा है पूलिंग ऑफ इंटरेस्ट मेथड। तो जो आईएफआरएस था इसका, आईएफआरएस में अमालगमेशन को बिजनेस कॉम्बिनेशन बोला जाता है, आगे आप भी बिजनेस कॉम्बिनेशन ही बोलोगे इंड एएस में, ठीक है। तो आईएफआरएस जो था इसका बिजनेस कॉम्बिनेशन का, उसमें केवल परचेज मेथड ही गिवन है, उसमें pooling of interest method given ही नहीं था। इंडिया वालों ने बोला ये क्या कर रहे हो, हमारे यहाँ तो हम मर्जर में इतने सालों से पूलिंग ऑफ इंटरेस्ट मेथड करा रहे हैं, तो हम मर्जर के लिए एक एक्स्ट्रा पॉइंट डाल रहे हैं पूलिंग ऑफ इंटरेस्ट मेथड का, वो भी इस इंड एएस में हम इनकॉर्पोरेट कर रहे हैं। ये है कार्व इन, कुछ एक्स्ट्रा चीज़ हमने डाली, ठीक है। तो एग्जाम्पल भी मैंने आपको दिए, बाकी सब ज्ञानबाजी है, जब आएगा तब सब कुछ कवर होता चला जाएगा। तो ये है आपका इंड एएस कैसे आया, मतलब आपकी जो अकाउंटिंग है वो तो बेस वही है। अब कुछ लोगों के मन में पता है क्या डाउट आता है, जिन्होंने इंड एएस पहली बार आज सुना होगा ना, वो लोग सोचते हैं सर क्या इंड एएस के आने से डबल एंट्री सिस्टम खत्म हो गया या बदल गया, या मतलब कोई चीज डेबिट होती थी या वो क्रेडिट होने लग गई, ऐसा कुछ है क्या? नहीं, डबल एंट्री सिस्टम सब कुछ वही है। ये तो अकाउंटिंग के फिक्स बेसिक्स हैं कि इन चीज़ों की अकाउंटिंग करनी थी डबल एंट्री सिस्टम से। लेकिन इस सिस्टम में क्या हुआ, कंसिस्टेंसी नहीं थी, लोग फिक्स रूल फॉलो नहीं कर रहे थे, तो हमने फिक्स रूल बनाए अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के नाम से, जो आप इंटर में पढ़ते थे। पर वो फिक्स रूल इंडिया के थे, इंटरनेशनल लेवल पे सब लोग अपने अपने रूल दे रखे थे। तो इंटरनेशनल लेवल पे सब कंट्रीज ने मिलकर एक कॉमन फिक्स रूल बनाए जिनका नाम आईएफआरएस दिया। तो वो आईएफआरएस हम अडॉप्ट करना चाहते थे, पर हमें कुछ उसमें दिक्कतें लगी, तो हमने उनको कन्वर्ज किया, कुछ पॉइंट नए डाले, कुछ पॉइंट हटाए। पाँच छः पॉइंट से ज़्यादा चेंजेस नहीं है, ज़्यादा चेंजेस कर देते तो फिर अडॉप्ट करने वाली बात ही कहाँ थी, फिर तो बिल्कुल ही अलग चीज़ हो जाती ना। तो कन्वर्ज करके हमने इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स बना लिया। इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स यानी आईएफआरएस मान के चलो आप, ठीक है।
इंड एस इन्हें हम शॉर्ट में बोलेंगे। तो सर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड और इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड दोनों में दोनों अलग अलग चीज़ें हैं क्या? बिल्कुल। अकाउंटिंग स्टैंडर्ड अलग चीज़ है जो आप इंटरमीडिएट में पढ़ के आ चुके हो, और इंड एस यानी इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड अब आप फाइनल में पढ़ने वाले हो। तो सर ये आपने बता दिया, बस अब आपके सिलेबस में ये है, मैं सब बता चुका हूँ। अब ये जो इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड आपके सिलेबस में है, क्या इसके अंदर इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड कुछ अलग है एएस से? मतलब सर हमने ए एस टेन पढ़ा था पीपी का, ऐसे इंड एस कौन सा है? पीपी का कोई इंड एस है क्या? बिल्कुल है, इंड एस सिक्सटीन पीपी। यानी जिन जिन चीज़ों के आपने एएस पढ़े थे ना, अब उन्हीं चीज़ों के आपको इंड एस पढ़ने हैं। समझ में आई आपको बात? जैसे आपने ए एस नाइन रेवेन्यू का पढ़ा था, यहाँ होगा इंड एस वन वन फाइव रेवेन्यू का, ठीक है। जैसे आपने इंड एस ट्वेंटी एट पढ़ा होगा इम्पेयरमेंट ऑफ असेट्स का, यहाँ पे ए एस ट्वेंटी एट पढ़ा होगा इम्पेयरमेंट ऑफ असेट्स का, यहाँ है Ind AS thirty six impairment of asset. यानी हर चीज़ का इंड एस है, नंबरिंग अलग है, ठीक है, एएस से नंबरिंग अलग है। तो सर नेम नंबरिंग याद करनी पड़ेगी क्या? नहीं, वो सब बात की बात अभी बताऊंगा कैसे क्या करेंगे। सर अकाउंटिंग ट्रीटमेंट अलग है क्या? जैसे ए एस टेन में पीपी में मैं पढ़ता था, पीपी को इस कॉस्ट पे रिकॉर्ड करना है, पीपी में कॉस्ट मॉडल, रिवैल्यूएशन मॉडल है, डेप्रिसिएशन ऐसे रिकॉर्ड होगा, ये सब ए एस टेन में मैं पढ़ के आया हूँ। इंड एस सिक्सटीन सर जो पीपी का क्या उसमें चेंज है कुछ? मैं आपको बता देता हूँ आप ए एस और इंड एस में कितना चेंज है। ए एस और इंड एस आपके सिलेबस में अब इंड एस है और ए एस आप ऑलरेडी पढ़ चुके हो, तो अगर आप ए एस ऑलरेडी सही से पढ़े हैं ना आपके, तो इंड एस ऑलमोस्ट सिमिलर ही है, कुछ में भयंकर चेंज है, कुछ में थोड़े बहुत चेंजेस हैं, बाकी कुछ ऑलमोस्ट सिमिलर है। जैसे पीपी वाला जो ए एस और इंड एस है वो कंप्लीटली सेम है, इंटेंजिबल एसेट वाला कंप्लीटली सेम है, ठीक है। ऐसे एम्प्लॉय बेनिफिट का एक होता है वो पूरा का पूरा ऑलमोस्ट सेम है। चेंज का है, आपने इन्वेस्टमेंट अकाउंट का ए एस थर्टीन पढ़ा होगा, इंड एस में फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट लगता है उसके ऊपर एक इंड एस है वन जीरो नाइन, वो कंप्लीटली चेंज है। ऐसे आपने अमालगमेशन के लिए एस फोर्टीन पढ़ा है, यहाँ आप इंड एस वन जीरो थ्री पढ़ोगे, बिजनेस कॉम्बिनेशन नाम कर दिया आप, वो चेंज है। तो ऐसे कुछ जगह चेंजेस हैं, कुछ जगह बिल्कुल सेम है, तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। बाकी आप लोगों से मैं बिल्कुल एक्सपेक्ट नहीं करता कि आपने ए एस ढंग से पढ़े होंगे, मैं आपको क्लैरिफाई कर रहा हूँ। मैं ये मान के चलूंगा आपने कभी पढ़ा ही नहीं है ए एस वगैरह, कुछ भी नहीं पढ़ा। आज देख लो ना, मैंने अकाउंटिंग ही बचपन से स्टार्ट करी है आपकी, तो मैं यही मान के चलूंगा हर चैप्टर में कि आपने कुछ नहीं पढ़ा और उसके अकॉर्डिंग अपन पढ़ना चालू करेंगे। यही मान के चलूंगा आपने कुछ नहीं पढ़ा, तो मैं आपको हर एक चीज़ बेस से क्लियर करता चलूंगा, एक एक पॉइंट स्टार्टिंग से बताता चलूंगा, तो आपको कहीं घबराने की जरूरत नहीं है। तो ये मैंने आपको बता दिया क्या आप इस सिलेबस में पढ़ने वाले हो, आपको ये चीज़ समझ आ गई होगी। अब देखिए आप लोग आगे अपन बात करते हैं।
मैंने जितना भी आपको समझाया एक बार उसको मैंने नोट्स में लिखा हुआ है, ये नोट्स मैं आपको शेयर कर दूंगा, ऑलरेडी बताया तो आपको लिखना कुछ भी नहीं है किसी भी चैप्टर में, तो ये नोट्स एक बार आप देख लीजिए। तो इस नोट से अपन एक बार वापस से पढ़ लेते हैं जो ये तक अपन ने पढ़ा। देखिए जनरल एक्सेप्टेड अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स की हमें जरूरत थी ताकि कंसिस्टेंसी रहे अकाउंटिंग में, तो इंडिया वालों ने ए एस फॉलो करे, A S one two thirty two होते हैं जिसमें ट्वेंटी नाइन तक ही फॉलो करे जाते हैं, जो कि accounting standards board of I C I issue करता है, ठीक है, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स का एक बोर्ड है। ऐसे ही इंटरनेशनली लेवल पे I F R S चलते थे जो कि international accounting standard board issue करता है, और ये I F R S है जो इंटरनेशनली सभी कंट्रीज फॉलो कर रही थी ऑलमोस्ट। तो हमें भी अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट इंटरनेशनल लेवल के बनाने थे, तो हम हमारे पास दो ऑप्शन थे, हम चाहते तो I F R S as it is adopt कर लेते या फिर हम I F R S converge कर सकते थे। तो हमने I F R S को कन्वर्ज करना चूज़ किया क्योंकि हमें उसमें कुछ एड ऑन या कुछ हटाना था, तो हमने उनको कन्वर्ज करके इंड एस बनाया, उसमें से कुछ हटाया यानी कार्व आउट करा, उसमें से कुछ इन करा तो कार्व इन करा। कार्व आउट का मतलब आपने अकाउंटिंग ट्रीटमेंट कुछ जगह चेंज किया जो I F R S में लिखा हुआ है। कार्व इन मतलब I F R S में किसी चीज़ के बारे में कोई ट्रीटमेंट अकाउंटिंग नहीं दे रखी तो वो आपने उसके अंदर डाल दी। तो ये था आपका टॉपिक जो अभी मैंने आपको पढ़ाया, सिर्फ समझने के लिए, एग्जाम के लिए कुछ नहीं है ये, ठीक है, काम का सिर्फ समझने की बात थी। तो अब आपको इंड एस की बात करनी है जो आपके सिलेबस में। अब आपके सिलेबस में देखिए क्या है, मैं लिस्ट ऑफ इंड एस यहाँ पे लिख रखी है आपके सिलेबस में जो इंड एस है, क्योंकि आपका सिलेबस ही पूरा का पूरा इंड एस है, तो वो देख लीजिए अब आप लोग। As on date thirty nine Ind AS notify हो चुके हैं, जिसमें से 35 इंड एस आपके सिलेबस में है, सिर्फ 35 इंड एस आपके सिलेबस में है। अब ये 35 इंड एस कौन कौन से हैं वो यहाँ पे नाम लिखे हुए हैं और उनके नंबर लिखे हुए हैं, तो ये आप रीड करना चाहो कर लो, वरना कुछ भी याद नहीं रखना। सर ये याद रखना है कि नाम नंबर कुछ नहीं, क्योंकि जैसे जैसे मैं करवाऊंगा ना तो आपको ऑटोमेटिकली याद हो जाएगा, वहां पे भी मैं याद नहीं कराऊंगा, पर आप इन चीज़ों को इतनी बार सुन लोगे ना, एक एक इंड एस पे इतना डिस्कशन होने वाला है ना, आपको अपने आप नाम और नंबर याद हो जाने वाला है, आपको अपने आप हो जाएगा। जैसे ए एस आपने पहली बार पढ़े होंगे ना इंटरमीडिएट में, आपको नाम नंबर याद नहीं था, पर जैसे जैसे आप उनको पढ़ते गए होंगे अपने आप नाम नंबर याद हो गया था। ऐसे इनका नाम नंबर अपने आप याद होता चला जाएगा। सर नेम और नंबर क्या ए एस के सिमिलर है? नहीं, ए एस में मान लो आपका ए एस टेन था पीपी का, यहाँ पे इंड एस सिक्सटीन है पीपी का। अगर यहाँ पे देखोगे आप इंड एस सिक्सटीन मिलेगा आपको पीपी का। तो नेम और नंबर ए एस से सिमिलर नहीं है, पर आपको याद रखने की कोई जरूरत नहीं, सब ऑटोमेटिकली हो जाएगा। यहाँ पे मैंने वो चार इंड एस भी लिखे हैं जो कि आपके सिलेबस में नहीं है, ठीक है, चार इंड एस भी लिखे हैं जो आपके सिलेबस में नहीं है। कुछ इंड एस मैंने यहाँ पे एक साथ लिखे हैं, देखो ग्रुप करके, और उनके आगे नाम एक कॉमन नाम लिखा है। तो कुछ इंड एस ऐसे हैं जो तीन चार इंड एस हैं और एक ही टॉपिक के बारे में अकाउंटिंग बताते हैं, तो वो उनको एक साथ ही अपन पढ़ते हैं, तो वो मैंने एक साथ यहाँ पे नोट डाउन करे हैं। तो एक बार लिस्ट दी है मैंने, जो आपका सिलेबस है उसकी लिस्ट दी है और कुछ नहीं है। इंड एस क्या क्या आपके सिलेबस में है आपको पता होना चाहिए, बाकी इनको अभी कुछ याद नहीं रखना, सब अपने आप हो जाएगा। तो अब आपको देखो सिलेबस जब अब मैं आपको पढ़ाऊंगा तो आपको क्या करना है वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। आपको लेक्चर्स को सीक्वेंस में देखना है। आज अपना पहला लेक्चर है तो आपको अब लेक्चर 2 देखना है, फिर लेक्चर 3 देखना है। कुछ स्टूडेंट्स की आदत होती है सर पहले ये देखा, अब मैं डायरेक्टली कोई 15वां लेक्चर देख लेता हूँ, मैं डायरेक्टली वो पर्टिकुलर इंडेक्स देख लेता हूँ। ऐसा करोगे तो फिर आपकी गलती है, क्योंकि इंडेक्स के बीच में लिंक रहने वाला है। क्योंकि जो मैं सीक्वेंस फॉलो करूँगा वो इस तरीके से करूँगा ताकि वो लिंक अपने आप बनता चला जाए, ठीक है। इंडेक्स के बीच में लिंक रहेगा कि मैंने पहले एक इंडेक्स कराया, उसके बाद जो इंडेक्स पढ़ाऊंगा उसका पिछले वाले से कुछ ना कुछ लिंक रहेगा, उसके बाद जो इंडेक्स कराऊंगा उसका पिछले वालों से कुछ ना कुछ लिंक रहेगा। तो आपको जो लेक्चर्स है वो सीक्वेंस में ही करने हैं, ये आप ध्यान रख लीजिएगा। लेक्चर ऊपर नीचे करते हो तो हो सकता है कुछ चीज़ें फिर आपके ऊपर नीचे होंगी, सीक्वेंस में करोगे तो कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी, तो ये जरूर से मान लेना। फिर बाद में बोलो सर मैंने तो लेक्चर 1 के बाद डायरेक्टली लेक्चर 50 उठा लिया था, फिर कोई चीज़ ऊपर से जाएगी तो फिर जाएगी, क्योंकि कुछ चीज़ें जो पहले बता चुकी होऊंगा मैं दूसरे इंडेक्स में जिसे वो लिंक होगा, फिर वो वहाँ पे लिंक वाला रेफरेंस ही दिया जाएगा डायरेक्टली। तो आपको लिंक वाइज सीक्वेंस वाइज ही लेक्चर को करना है, ठीक है। लेक्चर को सीक्वेंस वाइज देखना, जिस सीक्वेंस में मैं इंडेक्स पढ़ाऊंगा, जिस सीक्वेंस में मैं लेक्चर करवाऊंगा, उसी सीक्वेंस में आपको करना है। क्लियर है ये पॉइंट? तो ये है आपके लिस्ट ऑफ इंडेक्स। अब देखो आपके मन में एक चीज़ और आ सकती है, सर इंडेक्स का ये नंबरिंग जो है ना, ये नंबरिंग आप बोल रहे हो एएस के सिमिलर नहीं है, तो ये नंबरिंग आई कहाँ से? ये नंबरिंग ऊपर नीचे है, देखो आप देखोगे ना इंडेक्स 1 2 7 8 10 इस तरीके से चलती जा रही है, इंडेक्स 41 तक आ गए, फिर इंडेक्स 101, 102, 103। सर ये नंबरिंग कैसे दी है, हवा में दे दी गई ऐसी मन मर्जी से? तो इस नंबरिंग के पीछे भी कुछ लॉजिक है जो मैं आपको बता देता हूँ। देखिए नंबरिंग कैसे होती है, इंडेक्स की नंबरिंग किस तरीके से करी गई वो बता रहा हूँ मैं आपको। देखिए इंटरनेशनल लेवल पे चलते थे अपने आईएफआरएस। अब ये जो आईएफआरएस थे ना, ये भी दो थे, आईएफआरएस में भी दो चीज़ें थी। दो चीज़ें क्या थी वो बताता हूँ। एक है IAS, international accounting standard 1, international accounting standard 2, international accounting standard 7, इस तरीके से। इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 1 था presentation of financial statements, international accounting standard 2 था इन्वेंट्रीज, इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 7 था स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लोज का, और कुछ थे IFRS 1, IFRS 2, IFRS 3। IFRS 1 first time adoption का, IFRS 2 share based payment, IFRS 3 business combination. तो जो आईएफआरएस है ना, इनको कलेक्टिवली आईएफआरएस बोला जाता है। इंटरनेशनल लेवल पे देखो कुछ इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स चलते थे, ये चलते हैं 1 से लेकर 41 तक। इनमें से कुछ है ना पुराने होते गए तो उनको डिलीट करता गया। इंटरनेशनल लेवल पे इंटरनेशनल कमेटी उनको डिलीट करती गई और उनकी जगह नया जब इंटरनेशनल स्टैंडर्ड बनाया तो उसको आईएफआरएस बोलते गए वो लोग, उसको वो लोग क्या बोलते गए, आईएफआरएस 1 2 3 ऐसे करके, ठीक है। तो आज के टाइम पे आपके पास ये सिक्सटीन तक है। तो ये फोर्टी वन तक है, ये सिक्सटीन तक है, इनको कलेक्टिवली हम आई एफ आर एस बोल देते हैं। अब इंड एएस की नंबरिंग इन कलेक्टिवली होने वाली है टोटल, ये टोटली आई एफ आर एस है, तो इंड एएस की नंबरिंग देखो कैसे करी गई। आई ए एस वन को जब इंड एएस में कन्वर्ज किया गया तो कंटेंट पूरा कॉपी पेस्ट कर लिया, जहां हमें कार्व आउट कार्व इन करना था वो कर दिया। फिर नंबर क्या करा, इंड एएस वन, मतलब जो इसका नंबर था वही नंबर रहने दिया। आई एस टू को हमने कर दिया Ind AS two, I S seven को हमने कर दिया इंड एएस सेवन, ऐसे आई एस फोर्टी वन को हमने कर दिया इंड एएस फोर्टी वन। और जो आई एफ आर एस की सीक्वेंस में चल रहे थे, जो आई एफ आर एस के सीक्वेंस में चल रहे थे, हमने क्या किया, कॉपी पेस्ट किया, नाम करा इंड एएस। अब आई एफ आर एस वन को इंड एएस वन कैसे कर दें, वो तो यहाँ हो चुका। आई एफ आर एस नाम से जो थे उनको हंड्रेड की सीरीज में चला दिया हमने, Ind AS one zero one. I F R S two को हमने कर दिया Ind AS one zero two, I F R S three को कर दिया हमने Ind AS one zero three, और आई एफ आर एस सिक्सटीन को कर दिया हमने इंड एएस वन वन सिक्स। समझ में आया नंबरिंग कहाँ से आई, बस बता दिया नॉलेज के लिए, कुछ काम का नहीं है, ठीक है, ये आपकी नॉलेज वाली बात थी। तो ये थी आपकी इंड एएस क्या है, आपके सिलेबस में जो चीज़ है वो मैंने आपको बताई। इंड एएस क्या है, कितने हैं, वो आपको जो फॉलो करने हैं आपके सिलेबस में, तो आप लेक्चर सीक्वेंस में देखोगे तो आपका कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। अब देखिए इस सब्जेक्ट में मैंने स्टार्टिंग करी, इस सब्जेक्ट का नाम आपका फाइनेंशियल रिपोर्टिंग। तो सर सब्जेक्ट का नाम फाइनेंशियल रिपोर्टिंग क्यों रखा, सब्जेक्ट का नाम अकाउंटिंग क्यों नहीं रखा? तो मैं देखो एक इंस्टीट्यूट की आदत बताता हूँ। पहले फाउंडेशन लेवल पे आपको अकाउंटिंग नाम से दिया गया, इंटरमीडिएट लेवल पे उसका नाम एडवांस अकाउंटिंग कर दिया, कुछ एडवांस बढ़ाए तो सही वो। अब एक लेवल और ऊपर आ चुके हो आप फाइनल लेवल पे, तो और एडवांस नाम होना चाहिए, तो अब और एडवांस के चक्कर में इन्होंने नाम कर दिया फाइनेंशियल रिपोर्टिंग। टेक्निकल नाम दिखना चाहिए ना, कुछ भारी भरकम नाम, तो फाइनेंशियल रिपोर्टिंग यहाँ पे नाम इन्होंने किया। अब इसके पीछे भी रीज़न है, वो रीज़न सुनो आप लोग। रीज़न ये है कि देखो जब आप इंड एएस में अकाउंटिंग पढ़ोगे, इंड एएस क्या अकाउंटिंग के रूल्स हैं, तो कुछ इंड एएस तो रूल्स आपको बताएंगे कि इस चीज़ की अकाउंटिंग इस तरीके से करनी है, या फिर कॉस्ट में यही लेना, इस वक्त रिकॉर्ड करना, ये सब बताएंगे। साथ ही में इंड एएस आपको ये भी बताते हैं कि आप इनको प्रेजेंट कैसे करोगे, पीपी है तो इसको आप फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में प्रेजेंट कैसे करोगे, इसमें आप डिस्क्लोजर क्या दोगे फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में, वो सबकी बात भी करते हैं इंड एएस। कुछ इंड एएस ऐसे हैं जो सिर्फ रिपोर्टिंग की बात करेंगे, जैसे इंड एएस आपका थर्टी फोर है इंटरिम फाइनेंशियल रिपोर्टिंग, वो इंटरिम रिपोर्ट बनाना सिखाएगा, वो अकाउंटिंग नहीं सिखाएगा। ऐसे ही आपका इंड एएस वन जीरो एट है ऑपरेटिंग सेगमेंट्स, ये सेगमेंट्स जो होते हैं ना बिजनेस के मल्टीपल जो डिपार्टमेंट्स होते हैं, मल्टीपल बिजनेस सेगमेंट्स जो होते हैं, उन सेगमेंट्स की रिपोर्ट बनाना सिखाएगा, अकाउंटिंग करना नहीं सिखाएगा। तो कुछ इंड एएस हैं जो अकाउंटिंग के रूल बताएंगे, कुछ चीज़ों की अकाउंटिंग करना सिखाएंगे, और कुछ इंड एएस ऐसे हैं जो फाइनेंशियल रिपोर्टिंग के बारे में बात करेंगे, रिपोर्टिंग करना सिखाएंगे। तो इंड एएस इस सब्जेक्ट का नाम रख दिया गया फाइनेंशियल रिपोर्टिंग, क्योंकि आपको सब कुछ पढ़ना है। फाइनेंशियल रिपोर्टिंग एक ब्रॉडर टर्म है, अकाउंटिंग एक छोटी सी टर्म है। अकाउंटिंग का मतलब है कि आपने सिर्फ अकाउंट फॉर कर दिया, अकाउंटिंग का मतलब पता है कि आपने सिर्फ अकाउंट फॉर कर दिया।
अकाउंटिंग एक छोटी सी टर्म है। अकाउंटिंग मतलब आपने चीज़ों को बस बुक्स में रिकॉर्ड कर लिया, ये अकाउंटिंग है। तो फाइनेंशियल रिपोर्टिंग ये है, फाइनेंशियल रिपोर्टिंग ब्रॉडर टर्म है। फाइनेंशियल रिपोर्टिंग में आप अकाउंटिंग तो करते हो, आप उसको बुक्स में आप प्रेजेंट करते हो, फाइनेंशियल स्टेटमेंट में उसका डिस्क्लोजर देते हो, लोगों को रिपोर्ट बना के देते हो कि रिपोर्ट में ये ये इन्फॉर्मेशन और एडिशनल देनी है, वो सबकी बातें भी करते हो। तो फाइनेंशियल रिपोर्टिंग एक ब्रॉडर टर्म है। आपको सिर्फ अकाउंटिंग ही नहीं, आपको रिपोर्टिंग भी सीखनी है चीज़ों की, जो अपन देखेंगे रेस्पेक्टिव इंड एएस के अंदर। इस वजह से सब्जेक्ट का नाम एफ आर है, फाइनेंशियल रिपोर्टिंग, एक ब्रॉडर टर्म है ये, ठीक है। तो ये आपका था इंड एएस का इंट्रोडक्शन। अब देखिए आगे अपन बात करते हैं अपने एप्लीकेबिलिटी ऑफ इंड एएस। लिखना कुछ भी नहीं है, सब लिखा हुआ ऑलरेडी, ये मैं आपको बोल रहा हूँ बार बार, थोड़ा सा इसलिए बोल रहा हूँ आप लोगों की आदत हो तो रुक जाना, सिर्फ समझने पे ही फोकस करना। देखिए अब आप लोगों के मन में एक चीज़ आ रही होगी कि सर ठीक है इंड एएस क्या है हमें पता चल गया, अब इंड एएस के सबको फॉलो करने हैं क्या? इंड एएस हर बंदे को फॉलो करने हैं, जो भी दुकान खोल के बैठा है, जो भी कंपनी है, हर इंसान क्या इंड एएस फॉलो करेगा? और अगर हाँ तो हमें क्या फिर इंटरमीडिएट लेवल पे एएस बिना बात में पढ़ाए गए? क्या इंस्टीट्यूट ने बिना बात में टाइम पास के लिए हमें एएस पढ़ा दिया, बिना बात में हमने पढ़ लिया जो अब एप्लीकेबल ही नहीं है? ऐसा नहीं है, इंड एएस सब पे एप्लीकेबल नहीं है, कुछ लोगों को ही इंड एएस फॉलो करने हैं। कुछ लोगों मतलब कुछ बड़े बड़े लोगों को। देखो इंड एएस जो है ना सिर्फ बड़े लोगों के लिए है, क्योंकि इंड एएस क्यों आया? क्योंकि इंटरनेशनल लेवल पे अकाउंटिंग कंसिस्टेंट हो। तो इंटरनेशनल लेवल पे मेरे किरा-, मेरे बगल में, मेरे घर के बगल में किराने की दुकान है, उस बंदे को इंटरनेशनल लेवल से क्या लेना देना? उस बंदे की दुकान में कोई फॉरेन इन्वेस्टर इन्वेस्ट करने थोड़ी ना आएगा। फॉरेन इन्वेस्टर इन्वेस्ट करने आएगा तो कहाँ आएगा? बड़ी बड़ी कंपनीज में, रिलायंस हो गई, आदित्य बिरला ग्रुप हो गया, टाटा इंडस्ट्रीज हो गई। तो बड़े बड़े लोगों पे इंड एएस लगने चाहिए। छोटे मोटे मेरा बगल वाला किराने वाला बेचारा अब इंड एएस पढ़े, अपने किराने की दुकान में पहले इंड एएस पढ़े, उससे अकाउंटिंग करे, नहीं, छोटे मोटे लोग एएस से अभी भी अकाउंटिंग करते रहेंगे। यानी इंड एएस सिर्फ बड़ी बड़ी कंपनीज जो हैं उन पे लगेगा। अब सब बड़ी कंपनीज क्या हैं वो अभी मैं आपको बता देता हूँ। बाकी जितने भी लोग हैं, यानी कोई प्रोप्राइटरशिप है, कोई पार्टनरशिप है, कोई एलएलपी है, या जितने भी लोग हैं ना, बाकी सब लोग आज भी अकाउंटिंग स्टैंडर्ड एएस को फॉलो करके ही अपनी बुक्स बनाएंगे। तो एएस की एप्लीकेबिलिटी आज भी है, ठीक है, वो लोग एएस फॉलो करेंगे। और जो बड़ी बड़ी कंपनीज है वो इंड एएस। सब बड़ी कंपनीज बोल रहे हो, यानी छोटी कंपनीज, सर छोटी कंपनीज आज भी एएस फॉलो करेंगी। यानी कुछ लोग इंड एएस फॉलो करेंगे, वो क्राइटेरिया मैं आपको बता देता हूँ कौन लोग इंड एएस फॉलो करेंगे, किन लोगों को इंड एएस फॉलो करना है वो क्राइटेरिया मैं अब आप लोगों को बता देता हूँ।
ये क्राइटेरिया जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ ना, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कंप्लीटली इरेलीवेंट है। मैंने पहले ही बोला है आज के लेक्चर में सिर्फ ज्ञान की बातें हैं, एग्जाम के लिए कुछ काम का नहीं है और ये बिल्कुल काम का नहीं है। क्राइटेरिया की कुछ लिमिट्स बताऊंगा, आप सोचो कि सर मुझे याद रखनी है कि नहीं, कुछ भी याद नहीं रखना। और प्रैक्टिकल लाइफ के लिए थोड़ा बहुत काम का होगा तो आप प्रैक्टिकली तो वैसे ही रेफर कर सकते हो उठा के, और नहीं भी कर पाओ तो प्रैक्टिकल लाइफ के लिए भी इसमें से थोड़ा सा पोर्शन काम का रहेगा जो मैं बता दूंगा, क्योंकि बुक में जो मैं आपको अब इंट्रोडक्शन देने जा रहा हूँ वो थोड़ा ज़्यादा दूंगा, जबकि प्रैक्टिकल लाइफ के लिए भी थोड़ा सा ही काम का है और एग्जाम के लिए तो पूरा इरेलीवेंट है, कोई लिमिट वगैरह ध्यान नहीं रखनी। बस आप सुन लो एक बार और सुनने के बाद दिमाग से चाहे बाहर निकाल दोगे तो भी चलेगा, मेरा फ़र्ज़ है बताना इसलिए बता रहा हूँ। देखो अब इंड एएस किस पे लगाने हैं, इंड एएस बड़े बड़े लोगों पे लगेंगे। तो गवर्नमेंट ने इंड एएस लगाने के लिए सबसे पहला फर्स्ट फेज लेके आई गवर्नमेंट। पहली पहली बार जब इंड एएस लगाने थे गवर्नमेंट को बड़े बड़े लोगों पर, बड़ी बड़ी कंपनीज पर, तो उसे गवर्नमेंट ने बोला phase one, phase one Ind AS की एप्लीकेबिलिटी का। ये चालू हुआ था फर्स्ट अप्रैल 2016 से, यानी फर्स्ट अप्रैल 2016 ऑनवर्ड्स जो भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स हैं, यानी 2016-17 ऑनवर्ड्स, इस ईयर से ऑनवर्ड्स जो भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स हैं उन पे बड़ी बड़ी कंपनीज को फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स पर इंड एएस अप्लाई करके बनाने थे। फर्स्ट अप्रैल 2016 से फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स पर इंड एएस अप्लाई करके बनाना था बड़ी बड़ी कंपनीज को। सर बड़ी बड़ी कंपनीज कौन सी, इसे बोला गया फेज वन। फर्स्ट अप्रैल 2016 से कुछ कंपनीज को गवर्नमेंट ने बोला कि आपको तो इंड एएस के अकॉर्डिंग फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाने हैं। अब वो कंपनीज कौन सी थी वो सुन लो। ऑल कंपनीज, ऑल कंपनीज चाहे वो लिस्टेड हो या अनलिस्टेड हो, लिखना नहीं, सब लिखा हुआ है, सिर्फ सुनना। ऑल कंपनी चाहे वो लिस्टेड हो या अनलिस्टेड हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। लिस्टेड मतलब सर स्टॉक मार्केट में लिस्टिंग हो रखी है जिसकी एनएससी बीएसई पर। अनलिस्टेड मतलब सर प्राइवेट कंपनी या कोई भी पब्लिक कंपनी जिसने लिस्टिंग नहीं करवाई, ठीक है। कैसी भी कंपनी जिसकी जिसकी नेटवर्थ जिसकी नेटवर्थ 500 करोड़ या उससे ज़्यादा हो, जिसकी नेटवर्थ 500 करोड़ या उससे ज़्यादा हो, ग्रेटर देन और इक्वल्स टू लिखा है मैंने, ग्रेटर देन और इक्वल्स टू लिखा है मैंने, नहीं 500 करोड़ या उससे ज़्यादा हो। बस सिर्फ एक बार सुनना है ये टॉपिक, इसको कुछ याद नहीं रखना, तो बस ज़्यादा मैं भी इस पर फोकस नहीं करूंगा, सिर्फ सुन लो। जिसकी नेटवर्थ 500 करोड़ या उससे ज़्यादा हो उस हर एक कंपनी को इंड एएस अप्लाई करना पड़ेगा फर्स्ट अप्रैल 2016 से, ऐसा गवर्नमेंट ने बोला था। अब मैं एक बात बताऊँ, बताओ क्या आज ये रूल कोई काम का है? फर्स्ट अप्रैल 2016 से जिसको फॉलो करना था वो कर लिया, अब क्या लेना देना, ठीक है। ये पॉइंट बिल्कुल फालतू था, पर अपना इंस्टीट्यूट है ना, कॉपी पेस्ट करने की आदत है। जब इंड एएस स्टार्ट हुए थे ना, तो इंड एएस टेक्निकल फैसिलिटेशन ग्रुप बना था, आईटीएफजी जिसे शॉर्ट में बोला गया था। उसने कुछ एग्जाम्पल दिए थे कि कौन कौन सी कंपनीज को इंड एएस लगाने पड़ेंगे, उसके लिए कुछ एग्जाम्पल दिए थे, वो इंस्टीट्यूट ने कॉपी पेस्ट भी कर दिया, वो भी अभी मैं करवाऊंगा क्योंकि अपने इंस्टीट्यूट ने अपनी मॉड्यूल में कॉपी पेस्ट कर दिए। क्या करें, इंस्टीट्यूट अपना थोड़ा क्रेक है, कॉपी पेस्ट कर देता है चीज़ों को, फालतू चीज़ों को जो कोई रेलिवेंस ही नहीं है आज के दिन पर, करेंगे अपन, दे रखा है, लेकिन वो बिल्कुल एग्जाम के लिए रेलिवेंट होंगे, वो मैं वो एक अलग बात है, फिर भी अपन करेंगे। तो सारी कंपनी जिनकी नेटवर्थ 500 करोड़ या उससे ज़्यादा हो उनको फर्स्ट अप्रैल 2016 से इंड एएस लगाना मैंडेटरी हो गया था, इंड एएस फॉलो करना पड़ रहा था, ऐसा फेज वन में बोल दिया गया, ऐसा फेज वन में बोल दिया गया था, ठीक है, फर्स्ट अप्रैल 2016 से। इसके बाद देखिए अब इसमें जो ये नेटवर्थ है ना, ये नेटवर्थ, सर ये नेटवर्थ कब की चेक करेंगे, ये नेटवर्थ है ये कब की चेक करी जाएगी, इसके लिए नेटवर्थ कब की चेक करेंगे? फर्स्ट अप्रैल 2016 से इंड एएस लगाना है, तो इसके लिए कट ऑफ डेट क्या है नेटवर्थ चेक करने की, नेटवर्थ कौन से दिन की, देखिए 500 करोड़ या उससे ज़्यादा ठीक है, लेकिन कौन से दिन की, तो इसके लिए कट ऑफ डेट इंड एएस ने दी तीन कट ऑफ डेट, इकतीस तीन चौदह और इकतीस तीन पंद्रह और इकतीस तीन सोलह। इन तीन में से, इन तीन में से कोई भी डेट पर, इन तीन में से कोई भी डेट पर अगर नेटवर्थ 500 करोड़ या उससे ज़्यादा हो गई थी किसी भी कंपनी की, तो उसको फिर फर्स्ट अप्रैल 16 से इंड एएस फॉलो करने ही पड़ेंगे। फॉर एग्जांपल के लिए मान लीजिए ए लिमिटेड एक कंपनी थी, इसकी नेटवर्थ इकतीस तीन चौदह थर्टी फर्स्ट मार्च 2014 को अगर मान लो 550 करोड़ हो गई थी, तो बस इसको फर्स्ट अप्रैल 2016 से इंड एएस फॉलो करना ही करना पड़ेगा, ये बोलता था phase one. Sir thirty first March fifteen को मान लो इसकी नेटवर्थ 200 करोड़ ही रह जाती तो, तो भी करना पड़ता, क्योंकि पहली कट ऑफ डेट इनके बीच में और लगा हुआ था। इन तीनों में से किसी भी डेट पर अगर क्राइटेरिया फुलफिल हो गया नेटवर्थ का, तो 1 अप्रैल 2016 से इंड एएस लगाने ही लगाने पड़ेंगे। सर मान लो यहाँ पे थर्टी फर्स्ट मार्च 2014 को तो नेटवर्थ हमारी 150 करोड़ ही थी, थर्टी फर्स्ट मार्च 2015 को 100 करोड़, लेकिन थर्टी फर्स्ट मार्च 2016 को ये हो गई 500 करोड़। तो अब लगाएंगे क्या इंड एएस? बिल्कुल इसको भी फर्स्ट अप्रैल 16 से इंड एएस लगाना पड़ेगा, क्योंकि इन तीनों में से कोई भी डेट पर अगर नेटवर्थ क्रॉस कर गई थी, कोई भी एक डेट पर, कोई भी एक डेट पर, क्योंकि इनके बीच में हो रहा है, कोई भी एक डेट पर अगर नेटवर्थ क्रॉस कर गई 500 करोड़ या उससे ज़्यादा, तो उस हर कंपनी को फर्स्ट अप्रैल से इंड एएस फॉलो करना मैंडेटरी हो गया था फर्स्ट अप्रैल 2016 से। ये था फेज वन, समझ में आई बात। अब आगे आइए, इसके बाद गवर्नमेंट ने बोला फेज टू। गवर्नमेंट ने क्या बोला? फेज टू। फेज टू में और इंड एएस लगाने की बात करी। गवर्नमेंट क्या एक बार में सभी बड़ी कंपनीज पे नहीं लगा सकती थी, धीरे धीरे सब पे इंड एएस लगाना चाहती है गवर्नमेंट, ठीक है, इंड एएस प्रॉपर अप्रोप्रिएट है इस वजह से। तो फेज टू में गवर्नमेंट ने बोला फर्स्ट अप्रैल 2017, फर्स्ट अप्रैल 2017 से, यानी 2017-18 वाले फाइनेंशियल ईयर से कुछ कंपनीज को इंड एएस फॉलो करना मैंडेटरी हो जाएगा। वो कौन सी कंपनीज है? All listed companies, all listed companies plus all unlisted companies, all unlisted companies जिनकी नेटवर्थ 250 करोड़ या उससे ज़्यादा है। फर्स्ट अप्रैल 2017 से हर एक कंपनी को मैंडेटरी कर दिया गया इंड एएस लगाना। कौन सी कंपनियों को? जो कि लिस्टेड है, स्टॉक मार्केट में लिस्टेड है, फिर चाहे उनकी नेटवर्थ जीरो ही क्यों ना हो, चाहे उनकी नेटवर्थ जीरो ही क्यों ना हो, तो उनको इंड एएस फर्स्ट अप्रैल 17 से तो लगाना ही पड़ेगा। फर्स्ट अप्रैल 16 से किनको लगाना था? जिनकी नेटवर्थ 500 करोड़ या उससे ज़्यादा हो, चाहे लिस्टेड हो या अनलिस्टेड हो। अब मान लो कोई कंपनी ऐसी थी जिसकी नेटवर्थ हंड्रेड करोड़ ही थी, हंड्रेड करोड़ ही नेटवर्थ थी, कि कोई कंपनी ऐसी थी जिसकी नेटवर्थ हंड्रेड करोड़ थी पर वो लिस्टेड थी, तो उस कंपनी को फर्स्ट अप्रैल सेवनटीन से अपना इंड एएस लगाना पड़ेगा। सिक्सटीन से तो वो नहीं लगा पाएगा, पर सेवनटीन से तो लगाना ही पड़ेगा क्योंकि वो लिस्टेड है। इसके अलावा कोई अनलिस्टेड कंपनी है जिसकी नेटवर्थ 250 करोड़ या उससे ज़्यादा है, जिसकी नेटवर्थ 250 करोड़ या उससे ज़्यादा है, उसको भी फर्स्ट अप्रैल सेवनटीन से इंड एएस लगाना पड़ेगा। ठीक है, 500 करोड़ से अबो वाली तो इस दिन से लगाने लगेंगी, और 200, 250 करोड़ या उससे अबो नेटवर्थ वाली फर्स्ट अप्रैल सेवनटीन से लगाने लग गई थी इंड एएस, इस दिन से इंड एएस लगाने लग गई थी। नेटवर्थ कब की चेक करी जाएगी सर? यहाँ पे अब देखो लिस्टेड कंपनीज के लिए तो नेटवर्थ देखनी नहीं, फर्स्ट अप्रैल सेवनटीन से लग जाएगा सभी लिस्टेड पे। और अनलिस्टेड में ये नेटवर्थ कब की देखनी है, उसके लिए इकतीस तीन चौदह, इकतीस तीन पंद्रह, इकतीस तीन सोलह और इकतीस तीन सत्रह, इन चार में से कोई भी डेट, इन चार में से कोई भी डेट जिस दिन नेटवर्थ 250 करोड़ या अब हो जाएगी इन चारों में से किसी भी डेट पर, तो इस कंपनी को फर्स्ट अप्रैल सेवनटीन से लगाना पड़ेगा इंड एएस। फर्स्ट अप्रैल सिक्सटीन से नहीं लगा तो ठीक है, फर्स्ट अप्रैल सिक्सटीन से लग गया तो बस ठीक है, चलता ही रहेगा। ऐसी कंपनी जिन पे नहीं लगा उनको फर्स्ट अप्रैल सेवनटीन से लगाना पड़ेगा। अनलिस्टेड कंपनी जिनकी नेटवर्थ इन चारों में से कोई भी डेट पर, इन चारों में से कोई भी डेट पर 250 करोड़ या उससे ऊपर चली गई होगी। मान लो किसी कंपनी की नेटवर्थ थर्टी फर्स्ट मार्च फोर्टीन को 270 करोड़ थी, तो फर्स्ट अप्रैल सिक्सटीन से तो लगा नहीं पाएगा क्योंकि उसमें तो क्राइटेरिया था 500 करोड़ वाला, लेकिन इसको फर्स्ट अप्रैल सेवनटीन से लगाना पड़ेगा। आज ये डिसाइड हो चुका है, इसी दिन डिसाइड हो चुका था कि इसको अब फर्स्ट अप्रैल सेवनटीन से लगाना पड़ेगा। ये क्राइटेरिया था, ये क्राइटेरिया था आपका फेज़ वन और फेज़ टू में जिन पे इंड एएस लगेगा। अब ये क्राइटेरिया मैं बताऊं बिल्कुल भी काम का नहीं है। मतलब आप बताओ किसी कंपनी पर 2016 में इंड एएस लगना चालू हो गया था या नहीं हुआ था, वो आज के दिन क्या काम का। लेकिन अपना इंस्टीट्यूट इतना क्या ही बोलूँ, बस कॉपी पेस्ट करने की आदत है तो पढ़ाना पड़ रहा है, आपको बताना पड़ रहा है। एग्जाम में कुछ भी नहीं आएगा, कुछ याद नहीं करना, ना ही कोई लिमिट याद रखनी, ना ही कोई आगे वाले चैप्टर्स में इनकी कोई रेलिवेंस आएगी कि आपको क्राइटेरिया चेक करने हैं। एग्जाम के लिए कोई काम का नहीं है, बस ध्यान रख लो एक बार। अब देखो ये मैंने आपको बता दिया आज के दिन कौन सी लिमिट काम की है वो बताओ सर। अब ये तो पुरानी बातें हो गई, आज के दिन की बात बताओ ना। तो आज के दिन देखो कोई भी कंपनी जिसकी नेटवर्थ, जिसकी नेटवर्थ और लिस्टेड कंपनी, और लिस्टेड कंपनी प्लस कोई भी अनलिस्टेड कंपनी जिसकी नेटवर्थ 250 करोड़ या उससे ज़्यादा हो, इन पे इंड एएस लगेगा आज के दिन। आज के दिन इन कंपनीज को इंड एएस फॉलो करना पड़ जाएगा। मान लो यहाँ तक की तो बात हो गई थी, इस दिन तक की तो नेटवर्थ चेक हो चुकी थी। इस दिन के बाद किसी कंपनी ने नेटवर्थ का क्राइटेरिया फुलफिल किया हो तो सर थर्टी फर्स्ट मार्च सेवनटीन के बाद, मान लो थर्टी फर्स्ट मार्च 2019 को एक कंपनी की नेटवर्थ, अनलिस्टेड कंपनी है सपोज, इसकी नेटवर्थ 270 करोड़ हुई, इस दिन पहली बार इसकी नेटवर्थ 270 करोड़ हुई, तो इस पे इंड एएस पता कब लगेगा? उसके इमीडिएट नेक्स्ट ईयर में, यानी 1920 फाइनेंशियल ईयर, यानी फर्स्ट अप्रैल 19 से। यानी अब आज के दिन बस सिर्फ इतनी सी रेलिवेंसी है कि जो भी लिस्टेड कंपनी है उनको इंड एएस करना है, और आज के दिन अगर कोई भी कंपनी का ईयर एंड पर नेटवर्थ 250 करोड़ या उससे ऊपर क्रॉस कर जाती है अनलिस्टेड कंपनी की, तो उसको इमीडिएट अगले वाले नेक्स्ट ईयर से इंड एएस फॉलो करना चालू कर देना है। उससे पहले वो क्या फॉलो कर रहा होगा? एएस।
यानी जो भी इंड एएस फॉलो नहीं कर रहे हो वो क्या फॉलो कर रहे होंगे, एएस। ये तो माइंड में आपको क्लियर होना ही चाहिए। तो आज के दिन के लिए तो बस ये क्राइटेरिया आपके दिमाग में होना चाहिए, बाकी सब इरेलीवेंट है, ठीक है, बाकी सब इरेलीवेंट है, बस बताना पड़ रहा है क्योंकि मॉड्यूल में है। देखिए एप्लीकेबिलिटी ऑफ इंड एएस में इंडियन कंपनीज पे लगेगा, ठीक है, इंडिया में लगता है इंड एएस तो इंडियन कंपनीज पे लगेगा। फेज वन फर्स्ट अप्रैल 2016 से ऑल कंपनीज चाहे लिस्टेड हो अनलिस्टेड हो जिनकी नेटवर्थ 500 करोड़ या उससे ज़्यादा थी थर्टी फर्स्ट मार्च 14 या 15 या 16 को। इसके अगला पॉइंट एक बार छोड़ दो पेंडिंग, बाद में डिस्कस करेंगे। फेज टू में फ्रॉम फर्स्ट अप्रैल 17 लगेगा सारी listed company, all unlisted company जिनकी नेटवर्थ 250 करोड़ या उससे ज़्यादा थी 14 को, 15 को, 16 को या 17 को, ठीक है। इसमें भी जो सेकंड पॉइंट है वो एक बार पेंडिंग रखो। लास्ट में चार्ट में मैंने लिखा if a company meets the criteria specified in phase two in any year after thirty first March seventeen, sir thirty first March seventeen के बाद अगर नेटवर्थ का क्राइटेरिया कोई कंपनी फुलफिल करती है तो वो बताओ, वो बताओ कब इंड एएस फॉलो करेगी, कब से इंड एएस के अकॉर्डिंग फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाना चालू करेगी। तो वो इमीडिएट नेक्स्ट ईयर से, जिस ईयर के एंड में उसने क्राइटेरिया फुलफिल किया उसे अगले ईयर से ही वो डायरेक्टली इंड एएस फॉलो करना चालू कर देगी, जो कि अभी मैंने एग्जाम्पल से आपको बता दिया, जो अभी एग्जाम्पल से मैंने आपको बता दिया। समझ में आई ये बात आपको? इसमें एक एक पॉइंट और लिखा है वो थोड़ी देर में मैं आपको डिस्कस कर दूंगा। अब देखिए, अब आप आगे सही है, जो नेटवर्थ हम चेक कर रहे थे, नेटवर्थ की कैलकुलेशन में क्या क्या आएगा, नेटवर्थ कैलकुलेट कैसे होगी वो भी समझ लो, नेटवर्थ कैलकुलेट कैसे होगी वो भी समझ लो। इक्विटी शेयर कैपिटल ले लेंगे आप, ठीक है। नेटवर्थ की मीनिंग वही है जो कंपनीज एक्ट में दी हुई है, ठीक है। इंड एएस कंपनीज पे लग रहा है, कंपनीज की नेटवर्थ की बात कर रहा है और कंपनीज की नेटवर्थ कंपनीज एक्ट 2013 में दे रखी है। तो बस मैं डायरेक्टली आपको बता रहा हूँ, equity share capital plus securities premium अगर कुछ पड़ा है उस कंपनी के पास, इसके बाद प्लस कोई भी फ्री रिजर्व यानी जनरल रिजर्व रखा हुआ है कुछ, इसके बाद कोई भी पी एंड एल का एक्यूमुलेटेड बैलेंस है। सर पी एंड एल का एक्यूमुलेटेड बैलेंस क्या होता है भाई, कोई कंपनी प्रॉफिट कमाती है तो वो बैलेंस शीट में एक्यूमुलेट होता जाता है ना रिजर्व एंड सरप्लस में। पी एंड एल का एक्यूमुलेटेड बैलेंस पॉजिटिव नेगेटिव कुछ भी हो सकता है, लॉस कमाए होंगे कंपनी ने तो नेगेटिव भी हो सकता है, जिसे आप सरप्लस या डेफिसिट बोलते हो, जिसे आप सरप्लस या डेफिसिट बोलते हो। इसके बाद कोई मिसलेनियस एक्सपेंडिचर आ रहा है कंपनी की असेट साइड में जो कि उसने रिटर्न ऑफ नहीं किया अभी तक, बैलेंस शीट में असेट साइड में मिसलेनियस एक्सपेंडिचर आ रहा है जो कि अभी तक राइट ऑफ नहीं किया गया है, तो उसको आपको लेस करना है, ठीक है, उसको आपको लेस करना होता है। ये नेटवर्थ की मीनिंग है जो कंपनी एक्ट में दे रखी है, इसमें ज़्यादा कोई डिस्कस करने को नहीं है। तो ये सब आप कर दोगे तो आपको नेटवर्थ मिल जाएगी। इस तरीके से आप नेटवर्थ कैलकुलेट करोगे और उसके बाद आप चेक करोगे कि आपका क्राइटेरिया फुलफिल हुआ या नहीं हुआ। Equity share capital plus reserve, free वाले रिजर्व लेने होते हैं आपको। फ्री रिजर्व में सिक्योरिटीज प्रीमियम होता है, जनरल रिजर्व होता है और पी एंड एल का बैलेंस होता है। पॉजिटिव है तो प्लस, माइनस, नेगेटिव है तो। और मिसलेनियस एक्सपेंडिचर का बैलेंस शीट में आ रहा है डेबिट साइड में, जिसको अभी तक आपने राइट ऑफ नहीं किया तो वो लेस कर देना है। कोई बाकी रिजर्व्स आपको लेने नहीं होते। बाकी रिजर्व मतलब कोई रिवैल्यूएशन रिजर्व है, वो फ्री रिजर्व नहीं होता, वो रिवैल्यूएशन करके बनाया है, वो कोई एक्चुअल में आपका प्रॉफिट नहीं है एक तरीके से, तो उसको आपको यहाँ कंसिडर नहीं करना होता नेटवर्थ की कैलकुलेशन में, ये आपको ध्यान रखना है। तो नेटवर्थ की कैलकुलेशन इस तरीके से करी जाएगी। Sir miscellaneous expenditure not written off ये सब क्यों आ रहा है? क्योंकि ये सब देखो जनरल रिजर्व, ये सब जो लैंग्वेज है ना ये एएस में फॉलो होती है। तो हम कोई कंपनी एएस फॉलो कर रही है तभी तो उसकी नेटवर्थ चेक कर रहे हैं, इंड एएस में तो उसके बाद आएगी ना, तो अभी तो एएस वाले आइटम्स ही आ रहे होंगे ये, ठीक है, जनरल रिजर्व ये सब। तो इस अकॉर्डिंग आप कैलकुलेट करते हो नेटवर्थ और फिर आप चेक करते हो। तो एक बार अपन क्वेश्चन बैंक में आते हैं, आप क्वेश्चन बैंक जो है वो निकाल लीजिए। मैंने आपको बोला इंस्टीट्यूट ने वही कॉपी पेस्ट करने की आदत है, तो उस टाइम के वो क्वेश्चन थे वो कॉपी पेस्ट कर दिए 2014 के। आपको डेटा दिया रखा है सारे, पता है उस टाइम जो एग्जाम्पल बनाए गए थे कंपनीज को फैसिलिटेट करने के लिए कि आप पे इंड एएस एप्लीकेबल है या नहीं, उनको समझ में आए कि कौन सी कट ऑफ डेट है नेटवर्थ वगैरह की, तो उसके लिए कुछ एग्जाम्पल्स बनाए गए थे उस टाइम पे। वही एग्जाम्पल्स अपना इंस्टीट्यूट कॉपी कर रहा है। अब बताओ वही एग्जाम्पल्स इंस्टीट्यूट कॉपी करके आज के दिन दे रहा है जो कि बिल्कुल भी काम के नहीं है। तो मैं आपको पहले ही क्लियर कर रहा हूँ, ये जो मैं क्वेश्चन यहाँ आपको करवाने जा रहा हूँ मेरा फर्ज बन रहा है इसलिए करा रहा हूँ, बाकी एग्जाम के लिए बिल्कुल इरेलीवेंट है, एक बार सुनना फिर भूल जाना, दोबारा जिंदगी में इनको देखने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है। इस चैप्टर के जो भी मैं आपको टॉपिक पढ़ा रहा हूँ या क्वेश्चन करा रहा हूँ दोबारा देखने की जरूरत ही नहीं है। बस आज पहली बार और आखिरी बार आप ये क्वेश्चन कर रहे हो ये मान लो। क्वेश्चन वन देखो, Following is a snapshot of audited balance sheet of company A on 31st March 2014. Company A shares are listed on Bombay Stock Exchange. देखिए एक कंपनी ए है जिसकी बैलेंस शीट आपको देखिए 31 मार्च 2014 की, और ये जो कंपनी है स्टॉक एक्सचेंज पे लिस्टेड है 31 मार्च 2014 की बात कर रहे हैं, ठीक है। उस टाइम की कंपनी पे अब इंड एएस पूछेगा एप्लीकेबल हुआ था या नहीं हुआ था, कौन से फेज में हुआ था, फर्स्ट अप्रैल 16 से कि 17 से, किसी से भी हुआ हो क्या मतलब है, आज के दिन हमें देखना है बस, लेकिन बस फालतू क्वेश्चन से देख लेते हैं एक बार। लिस्टेड कंपनी है। अब देखिए आपको लाइबिलिटी और असेट्स में कुछ इन्फॉर्मेशन दे रखी है। आपसे पूछा गया है फर्स्ट पॉइंट में एज पर रोड मैप बताइए, जो एप्लीकेबिलिटी वाला सिनेरियो होता है ना इसे रोड मैप बोलते हैं, एप्लीकेबिलिटी का रोड मैप। बताइए कौन से फेज में कंपनी ए आएगी और आपका आंसर चेंज होगा क्या अगर कंपनी ए को अपन अनलिस्टेड कंपनी माने तो। अभी इन्फॉर्मेशन क्या दे रखी थी कि ये लिस्टेड कंपनी है, तो पहले लिस्टेड कंपनी के अकॉर्डिंग बताते हैं कि ये कौन से फेज में आएगी, ठीक है। इसका सॉल्यूशन करते हैं, सारी कैलकुलेशन अपने को रुपीज इन करोड़ में करनी है।
क्वेश्चन नंबर वन का आंसर देखिए, अब अपन आंसर करेंगे क्वेश्चन नंबर वन का। इसके लिए जब भी मैं सॉल्यूशन कराऊँ एक सेपरेट रजिस्टर मेंटेन करना, बाकी इस चैप्टर के तो बिल्कुल फालतू है, मैंने बता दिया, बिल्कुल भी कभी भी नहीं आएंगे आपको, आज के बाद पढ़ने ही नहीं है, बट फिर भी अगर आप नोट डाउन करना चाहो कर लो, थोड़ा बहुत मैं इसमें लिखवाता हूँ। बाकी ये जो क्वेश्चन है ना इस चैप्टर में जितने भी, वो पूरे थियोरेटिकल क्वेश्चन होंगे, तो इसमें कैलकुलेशन वाला पार्ट ज़्यादा होगा नहीं। तो थियरी वालों में मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से लिखना है, जो बाकी आपको चैप्टर्स में हेल्प करेगा। बाकी चैप्टर्स के टाइम पे भी वापस डिस्कस कर दूंगा उस चीज़ को, इस चैप्टर में बता रहा हूँ जो कि इसके क्वेश्चन तो आएगा नहीं है। और प्रैक्टिकल जब भी जिस भी चैप्टर में क्वेश्चन आएंगे वो अपन पूरे सॉल्व करेंगे, इसमें प्रैक्टिकल कुछ होने वाला नहीं है, तो थोड़ा बहुत ही लिखने जैसा होगा इसमें। तो देखो कौन से फेज में फॉल होगी उसके लिए हम नेटवर्थ चेक करेंगे। तो अब इकतीस मार्च चौदह की आपको डिटेल दे रखी है, तो थर्टी फर्स्ट मार्च फोर्टीन की अपन नेटवर्थ निकाल लेते हैं। तो पहले अपन calculation of net worth as on thirty first March fourteen निकालते हैं। Calculation of net worth as on thirty first March fourteen निकालते हैं। क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट अपन सॉल्व कर रहे हैं। थर्टी फर्स्ट मार्च टू थाउजेंड फोर्टीन की नेटवर्थ रुपीज इन करोड़ में करनी है, तो देखो कैसे आएगी। नेटवर्थ का मैंने आपको बताया फॉर्मूला, इक्विटी शेयर कैपिटल लेनी है आपको, plus securities premium plus general reserve आपको दे रखा है। रिवैल्यूएशन रिजर्व लेते हैं क्या? नहीं, ये नहीं लेंगे। प्रॉफिट एंड लॉस का कुछ बैलेंस है, बिल्कुल है, प्लस वाला ये ऐड कर देंगे। इसके बाद लाइबिलिटी साइड में और कुछ नहीं लेते। देन इस साइड में आ जाइए, एक miscellaneous expenditure not written off है, इसको लेस करेंगे, ठीक है। तो ये सब अपन आइटम लेते जाते हैं, वन सिक्सटी, टू हंड्रेड, वन फिफ्टी और सेवेंटी फाइव। आपको जिस तरीके से मैं सॉल्यूशन कर रहा हूँ ना, तो एग्जाम में भी बस इस तरीके से करना है। जैसे मैं जो शॉर्ट फॉर्म लिख रहा हूँ तो ये पूरी अलाउ है एग्जाम में, सिर्फ अमाउंट के फिगर्स के मार्क्स होते हैं, पूरा प्रैक्टिकल रहने वाला है आपका एफआर। जब बाकी चैप्टर में क्वेश्चन करेंगे तो बिल्कुल फालतू है, जब बाकी चैप्टर में क्वेश्चन करेंगे आप देखना पूरा प्रैक्टिकल रहने वाला है। One sixty plus securities premium, securities premium आपका कितना है two hundred, plus general reserve, general reserve आपका कितना है one fifty, plus P and L का बैलेंस कितना है आपका सेवेंटी फाइव, और इसमें से आप माइनस करोगे miscellaneous expenditure not written off, ये कितना आपका एट्टी रुपीज़ का। ये आप टोटल कर लीजिए, ये आप टोटल कर लीजिए, ये आएगा आपका फाइव जीरो फाइव करोड़। ये आ चुकी है मेरी net worth as on thirty first March two thousand fourteen. अब बताओ as on thirty first March two thousand fourteen net worth five hundred crore से ज़्यादा है। हमें ये देखना नहीं होता चाहे लिस्टेड है या अनलिस्टेड है, फाइव हंड्रेड करोड़ से ज़्यादा है तो फर्स्ट अप्रैल सिक्सटीन से एप्लीकेबल हो जाएगा फेज वन में। बस यही आप लिखोगे, since net worth of A limited is more than 500 crore on 31st March 2014, Ind AS will be applicable on it from phase 1. Phase 1 से इस पे Ind AS applicable होंगे, that is 1 April 2016. 1 April 2016 से इस पे Ind AS applicable हो जाएंगे। ये कंक्लूजन हो गया, बस ये आंसर था आपका। फेज 1 में कवर होगा, ये आपका आंसर हो गया। 1 अप्रैल 16 से Ind AS लगेगा। इसके बाद देखिए इसी में आगे पूछा है अगर ये अनलिस्टेड कंपनी होती तो क्या होता, तो इसका भी दे देते हैं। If A limited is an is an unlisted company is an unlisted company then answer will not change. Ind AS will be applicable from phase 1, that is 1st April 2016. अगर ए लिमिटेड अनलिस्टेड कंपनी है तो भी आंसर आपका नहीं बदलेगा, Ind AS 1 अप्रैल 2016 से लगेगा। क्यों? क्योंकि अगर 31 मार्च 2014 को हमने फेज 1 में क्या पढ़ा था, कोई भी कंपनी हो चाहे लिस्टेड हो या अनलिस्टेड हो, 500 करोड़ से ज़्यादा नेटवर्थ हो तो इसी दिन से लगेगा। ठीक है, तो अनलिस्टेड होगी तो भी फर्क नहीं पड़ेगा। फर्स्ट वाले पार्ट का सोल्यूशन हो चुका है। सेकंड वाला पार्ट, सेकंड पार्ट में बोला हुआ है if the balance of profit and loss account is negative 375 crore, यहाँ पी एंड एल का बैलेंस कितना बता रखा है 75 पॉजिटिव। अगर ये नेगेटिव 375 करोड़ हो तो बताओ इस कंपनी पे Ind AS लग, हाँ, लगेगा क्या, और लगेगा तो कब से लगेगा, आपका आंसर चेंज होगा क्या अगर ये कंपनी अनलिस्टेड कंपनी हो तो। ठीक है, इसका भी आंसर दे देते हैं अपन। तो सेकंड केस में calculation of net worth as on 31 March 2014, net worth calculation same वैसे ही कैलकुलेट करेंगे, equity share capital plus securities premium plus general reserve, short form वगैरह सब अलाउ है, मैं आपको बोल रहा हूँ क्योंकि एग्जाम में सिर्फ आपके कैलकुलेशन के मार्क्स होते हैं। Minus P and L balance, P and L balance आपकी बार माइनस करेंगे क्योंकि नेगेटिव वाला है, और माइनस मिसलेनियस एक्सपेंडिचर। देखिए इक्विटी शेयर कैपिटल वही है अपनी 160 की, ये 200 का, ये 150, पी एंड एल का बैलेंस अपना नेगेटिव 375 है और मिसलेनियस एक्सपेंडिचर 80। ठीक है, पी एंड एल का बैलेंस आपकी बार नेगेटिव 375 यानी माइनस। तो इसको अगर आप सॉल्व करोगे तो ये सॉल्व करिए आप लोग, ये आया 55 करोड़। ये 55 करोड़ है आपकी नेटवर्थ। आपकी बार नेटवर्थ कितनी है? 55 करोड़। अब आप आंसर देंगे, देखिए since net worth of company A is less than 500 crore rupees and it is a listed company, Ind AS will be applicable on it from phase 2, that is 1st April 2017। देखिए नेटवर्थ 55 करोड़ है तो नेटवर्थ वाला क्राइटेरिया तो मीट हो ही नहीं रहा। फर्स्ट अप्रैल 16 से जब लगेगा जब नेटवर्थ 500 करोड़ या उससे ज़्यादा हो। लेकिन ये लिस्टेड कंपनी है तो फर्स्ट अप्रैल 2017 फेज 2 क्या बोलता था, सारी लिस्टेड कंपनी पे लग जाएगा जिनकी नेटवर्थ कितनी भी हो कोई फर्क नहीं पड़ता। तो लिस्टेड कंपनी है तो फर्स्ट अप्रैल 17 से तो इस पर मैंडेटरी लग जाएगा फेज 2 में ही, बस बात खत्म। अब दूसरा इसमें पॉइंट, अगर ये अनलिस्टेड होती तो if A limited is an unlisted company then Ind AS would not be applicable on it unless it meets the net worth criteria. अगर ये अनलिस्टेड कंपनी होती तो देखो क्या होता, फर्स्ट अप्रैल 16 से तो लग ही नहीं सकता, 500 करोड़ से ऊपर नहीं है। फर्स्ट अप्रैल 17 से अनलिस्टेड पे जब लगता है जब 250 करोड़ या उससे ज़्यादा होती है नेटवर्थ, इसकी तो 55 करोड़ ही है, तो अनलिस्टेड होती तो इस पर इंड एएस नहीं लगता जब तक नेटवर्थ क्राइटेरिया फुलफिल नहीं कर देती। फ्यूचर में जब भी नेटवर्थ क्राइटेरिया फुलफिल करेगी उसके अगले साल से इस पर लगना चालू हो जाएगा। ये इसका सोल्यूशन है, क्वेश्चन का सोल्यूशन कंप्लीट हो चुका है, आपने लिखा होगा, नहीं लिखा तो आप इसको पॉज करके लिख लो, ठीक है। बाकी ये जो क्वेश्चन है इस चैप्टर में जो भी कराऊंगा सब फालतू हैं, कुछ भी दोबारा देखने की जरूरत नहीं है, बट फिर भी एक बार लिख लो, मैं क्लास में आपको करवा ही रहा हूँ। एग्जाम में कैसे करने हैं, देखो थियोरेटिकल क्वेश्चन है तो आपको बस एज पर रूल इंड एएस किस पे एप्लीकेबल है वो लिमिट लिखनी है और फिर जो मैंने सॉल्यूशन कराया वो करना है, ठीक है। आपको रूल हमेशा लिखना रहेगा, दो तीन लाइन में जो मैं कंसेप्ट नोट्स में आपको दे रहा हूँ, हर इंड एएस में हर क्वेश्चन में वो आपको लिखना रहेगा। बाकी पूरा सॉल्यूशन तो मैं आपको करवाते ही रहूँगा। थ्योरी वाले जब इंड एएस और आएंगे तब मैं और बता दूंगा, अभी तो प्रैक्टिकल इंड एएस आएंगे उनमें तो सब कैलकुलेशन होगी, ये पूरा थियरी बेस होता है तो वही बात है।
तो देखो 505 करोड़ आई थी पहले वाले में, फर्स्ट अप्रैल 16 से लग गया था। अगर, अ, अनलिस्टेड होती तो भी फर्स्ट अप्रैल 16 से लगना था। सेकंड सिनेरियो में आपकी नेटवर्थ 55 करोड़ आ गई, फर्स्ट अप्रैल 17 से लग जाएगा, लिस्टेड है तो, अनलिस्टेड है तो एप्लीकेबल नहीं होगा। आपको जिस तरीके से मैंने सॉल्यूशन कराया वैसे ही प्रेजेंट करना है। एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन आता है तो ये पैराग्राफ फॉर्म में अगर कुछ लिख रहे हैं, अपना तरीका आपको फॉलो करना है, उसी से आपको मार्क्स मिलेंगे। उसमें हर एक चीज़ मैंने कवर कर ली है, जो जो चीज़ आईसीआई के आंसर में होगी, जिस जिस चीज़ के मार्क्स होंगे वो सब मैंने उसमें कवर कर रखी है। तो आपको वही सॉल्यूशन करना है जो मैं क्लास में लिखवाऊंगा। ये डायरेक्ट देखोगे तो बहुत सारे चैप्टर्स में सॉल्यूशन समझ में नहीं आएंगे, ये तो थियोरिटिकल है, जब प्रैक्टिकल चैप्टर्स आएंगे तो दिक्कत आएगी। तो जो सॉल्यूशन अपन क्लास में करेंगे वही लिखना है, उसमें पूरे आईसीआई के अकॉर्डिंग सब कुछ कवर होगा, सारे स्टेप्स कवर होंगे और उसी के मार्क्स मिलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 2 देखिए, कंपनी बी जो है अनलिस्टेड कंपनी है, इसकी नेटवर्थ जो है 600 करोड़ है 31 मार्च 2014। सर कोई भी कंपनी हो 31 मार्च 14 को नेटवर्थ 500 करोड़ से क्रॉस कर जाए तो इंड एएस लगेगा फेज 1 फर्स्ट अप्रैल 16। बस यहीं पे आंसर कंप्लीट हो गया। आगे पढ़ लेते हैं। However due to losses in financial year 14-15, यानी फर्स्ट अप्रैल 14 से 31 मार्च 15, इस फाइनेंशियल ईयर में नेटवर्थ हो गई 400 करोड़ एज ऑन 31 मार्च 15। बताओ इस कंपनी बी पर इंड एएस कब लगेगा? सर इसका 31 मार्च 14 को नेटवर्थ हो गई थी 600 करोड़, तो इंड एएस फेज 1 से लग जाना चाहिए। सर पर 31 मार्च 15 को नेटवर्थ 500 करोड़ से कम हो गई 400 करोड़, तो इंड एएस लगना चाहिए क्या? मैंने बोला ना बस किसी भी एक साल में हो जाना चाहिए, 14 को 15 या 16, किसी भी एक साल में नेटवर्थ क्रॉस कर जानी चाहिए, लग जाएगा इंड एएस। ऐसा कहीं रूल नहीं है कि एक बार नेटवर्थ बढ़ गई तो इंड एएस लग जाना चाहिए, पर अगली बार नेटवर्थ गिर गई तो नहीं लगेगा इंड एएस। एक बार बस कोई भी एक साल में अगर बढ़ गई, उन तीनों में से कट ऑफ डेट थी वो हमारे पास, उन तीनों में से किसी भी साल में बढ़ गई तो बस इंड एएस लग जाएगा। फिर आप ऐसे पीछे नहीं हट सकते कि अगले साल में तो हमारी नेटवर्थ कम हो गई, नहीं, 14 वाले को हो गई तो बस क्राइटेरिया मीट हो गया। क्राइटेरिया क्या था, किसी भी एक साल में नेटवर्थ क्रॉस हो जाए, चाहे 31 मार्च 14 हो, 15 हो या 16 हो, ये था अपना रूल। तो बस आंसर हो गया same. Answer to question number 2। देखिए, since net worth as on 31 March 14 exceeds rupees 500 crore, so Ind AS will be applicable on company B from phase 1, that is 1st April 2016। बस ये इसका आंसर है। एग्जाम में आए तो पहले वो एज पर रूल 2-3 लाइन लिख दो, पर ये क्वेश्चन कभी भी नहीं आएंगे एग्जाम में, वो वापस मैं रिपीट कर रहा हूँ, ठीक है, ये नहीं आएंगे, बस लिख लो आप, कंप्लीट हो चुका है सॉल्यूशन, ठीक है। वही सब ज्ञान दिया, फर्स्ट अप्रैल 2016 से इंड एएस लग जाएगा। क्वेश्चन नंबर 3, नेटवर्थ कंपनी सी की एक अनलिस्टेड कंपनी है, 400 करोड़ थी 31 मार्च 14, तो सर 500 करोड़ से कम है तो 1 अप्रैल 16 से तो नहीं लग पाएगा। हाउएवर इसकी नेटवर्थ जो है 600 करोड़ हो गई 31 मार्च 15 को। सर 31 मार्च 15 को हो गई तो लग जाएगा ना 1 अप्रैल 16 को। अगर मैं ये वाला क्राइटेरिया देखूँ तो नहीं लगेगा, लेकिन मेरे पास तीन कट ऑफ डेट होती है, नेटवर्थ की तीन कट ऑफ डेट होती है 1 अप्रैल 16 से लगाने के लिए, एक 31 मार्च 14, एक 31 मार्च 15 और एक 31 मार्च 16। तो मेरी 31 मार्च 14 को तो नहीं हुआ, लेकिन 31 मार्च 15 को 600 करोड़ हो गई नेटवर्थ। तो बस किसी भी एक डेट को हो जाए 1 अप्रैल 16 से लग जाएगा, तो 1 अप्रैल 16 से ही लगेगा। तो यही आंसर है इसका, answer to question number 3, same answer आएगा, बस नेटवर्थ अब की बार 14 की जगह 15 को एक्सीड करिए 500 करोड़। क्वेश्चन 3 का भी सॉल्यूशन आप लिख लीजिए। नेटवर्थ 31 मार्च 15 को 500 क्रॉस कर गई, तो बस इंड एएस 1 अप्रैल 16 से लगेगा, क्योंकि तीन डेट थी हमारे पास नेटवर्थ चेक करने की फेज़ 1 से लगाने के लिए, तो वही फेज़ 1 से लगेगा आपका 1 अप्रैल 2016। ठीक है, इस केस में अपनी कंपनी सी है, कंपनी सी है इस केस में अपना नाम, कंपनी का नाम कंपनी सी। ठीक है, ये क्वेश्चन कुछ मैंने कराया आपको जो अभी तक टॉपिक समझाया है उसके बेसिस पे। अब देखिए मेरे को कुछ पॉइंट और आपको बताने हैं, उसके बाद अपन आगे बढ़ते हैं। समझो अब आप सुनना, क्वेश्चन जो थे उनके बेसिस पे मैंने बता दिए। देखिए मान लीजिए कंपनी ए है, ठीक है, ए लिमिटेड है, इस पे इंड एएस एप्लीकेबल हो गया, फेज़ 1 हो चाहे फेज़ 2 है, कभी भी हो, इंड एएस एप्लीकेबल हो गया। अगर किसी कंपनी पे इंड एएस एप्लीकेबल हो जाता है, किसी भी कंपनी पे अगर इंड एएस एप्लीकेबल हो जाता है, तो आपको ध्यान क्या रखना है कि इस कंपनी की कोई भी अगर सब्सिडरी कंपनी है या फिर कोई भी एसोसिएट कंपनी है या कोई भी जॉइंट वेंचर है, अगर किसी कंपनी पे इंड एएस लग गया तो उस कंपनी की कोई भी सब्सिडरी है, कोई एसोसिएट है या जॉइंट वेंचर है। सब्सिडरी यानी या आप इंटर में एक लेवल तक पढ़ के आए हो, बाकी फाइनल में अपन और डिटेल में पढ़ेंगे पूरे कंसोलिडेशन वाले चैप्टर में, पर इंटर में पढ़ा हुआ है तो थोड़ा सा रेफरेंस दे देता हूँ। सब्सिडरी यानी जिसका आपने कंट्रोल ले रखा है 50% से ज़्यादा शेयर्स। एसोसिएट यानी जिसमें आपका सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस है। जॉइंट वेंचर यानी आप एक तरीके से पार्टनरशिप में काम कर रहे हो as a company level, company level पर। तो अगर मेरी कंपनी की कोई सब्सिडरी, एसोसिएट या जॉइंट वेंचर है कोई कंपनी, मान लो बी लिमिटेड, ये सी लिमिटेड और डी लिमिटेड, बी मेरी सब्सिडरी है, सी मेरी एसोसिएट है, डी मेरा जॉइंट वेंचर है, तो इनको भी, इनको भी इंड एएस फॉलो करना पड़ेगा, इनको भी अब इंड एएस फॉलो करना पड़ेगा।
मतलब सर इनका क्राइटेरिया मान लो बी लिमिटेड की नेटवर्थ का क्राइटेरिया फुलफिल नहीं हो रहा, कुछ भी नहीं हो रहा, लेकिन इसकी पेरेंट यानी इसकी ए लिमिटेड पे लग गया ना तो इसको भी फॉलो करना पड़ेगा। ऐसी सी लिमिटेड भी कोई क्राइटेरिया फुलफिल नहीं कर रही, लेकिन ए लिमिटेड पे लग गया, इस वजह से इसको भी इंड एएस के अकॉर्डिंग ही फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाने पड़ेंगे। तो आपको क्या ध्यान रखना है, अगर किसी कंपनी पे इंड एएस लग गया तो उसकी सब्सिडरी, एसोसिएट और जॉइंट वेंचर को भी इंड एएस फॉलो करना पड़ेगा। ऐसे ही किसी कंपनी पे इंड एएस लग गया तो उसकी कोई पेरेंट कंपनी है, उसकी कोई पेरेंट कंपनी है, मान लो इसकी पेरेंट कंपनी थी पी लिमिटेड, तो उसको भी इंड एएस फॉलो करना पड़ेगा, इसको भी इंड एएस फॉलो करना पड़ेगा। यानी अगर मेरे पे एक बार इंड एएस लग गया ना तो मेरे से ऊपर जो है मेरी पेरेंट, उसको भी इंड एएस फॉलो करना पड़ेगा। पेरेंट मतलब होल्डिंग कंपनी जिसने मेरे को कंट्रोल कर रखा है, जिसने मेरे 50% से ज़्यादा शेयर्स ले रखे हैं, उसको भी इंड एएस फॉलो करना पड़ेगा, चाहे वो नेटवर्थ क्राइटेरिया फुलफिल करे या ना करे। ऐसे ही मेरी सब्सिडरी, एसोसिएट और जॉइंट वेंचर को भी करना पड़ेगा। यानी अगर किसी कंपनी पे इंड एएस लग गया तो उसकी पेरेंट, सब्सिडरी, एसोसिएट और जॉइंट वेंचर को भी इंड एएस ही फॉलो करना पड़ेगा, चाहे वो लोग इंडिविजुअल लेवल पे अपनी नेटवर्थ क्रॉस करें ना करें। क्लियर? ये पॉइंट ध्यान रखना आपको, ये इंड एएस के रूल में लिखा हुआ है। ये सब रूल सर लिखे हुए कहाँ पे है? ये सब रूल पता है कहाँ लिखे हुए हैं? Companies Indian accounting standard rules, Indian accounting standard rules के अंदर लिखा हुआ है। Companies Indian accounting standard rules, इनमें लिखा हुआ है। कंपनीज एक्ट के अंदर ये रूल्स पास करे जाते हैं, उसमें लिखा हुआ है किन किन को फॉलो करना है। समझ में आई आपको बात? अब इसमें आपको कुछ छोटे से पॉइंट और हैं वो और बता देता हूँ। मान लीजिए मेरी ए लिमिटेड हूँ मैं और मेरी एक सब्सिडरी है। ए लिमिटेड तो एक नॉर्मल कंपनी है, लेकिन मेरी जो सब्सिडरी है ना वो एक एनबीएफसी है, non banking financial company. Non banking financial company यानी जो लोन वगैरह देने का काम करते हैं, बैंक्स नहीं होते जो। अगर मेरी सब्सिडरी एनबीएफसी है तो इस पर ऑटोमेटिकली इंड एएस नहीं लगेगा। इनके अलग रोड मैप दिया हुआ है, इनकी एप्लीकेबिलिटी का अलग क्राइटेरिया दिया हुआ है, जो थोड़ी देर में मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है ये पॉइंट। ऐसे ही मान लो मेरी सब्सिडरी अगर फॉरेन कंपनी है, मैं तो इंडियन कंपनी हूँ, मेरे पे इंड एएस लग गया है, लेकिन मेरी सब्सिडरी फॉरेन में है, तो मेरी जो फॉरेन की सब्सिडरी है क्या उसको इंड एएस करना पड़ेगा फॉलो? नहीं, उसको इंड एएस फॉलो करने की जरूरत नहीं है मेरी फॉरेन सब्सिडरी को, क्योंकि वो इंडिया के बाहर है और इंडिया के बाहर इंड एएस चलता ही नहीं है, ठीक है, उसको नहीं करना फॉलो। ऐसे मान लो मैं, मेरे पे इंड एएस लगे और मेरी पेरेंट कंपनी फॉरेन में है, तो उसको इंड एएस करना पड़ेगा या नहीं? पेरेंट कंपनी को क्यों करना है भाई, वो इंडिया के बाहर है, फॉरेन कंपनी पे तो इंड एएस लगता ही नहीं। इंड एएस किस पे लगता है? इंडियन कंपनी पे। टॉपिक का नाम ही था Ind AS applicability on Indian company, ठीक है, तो फॉरेन कंपनी पे नहीं लगेगा, ये पॉइंट ध्यान रखना है। तो देखो देखो मैंने यहाँ पे यही लिखा है, ये जो पॉइंट एक पेंडिंग छोड़ा था, हर फेज में चाहे कोई भी फेज की बात हो, उनकी पेरेंट, सब्सिडी, एसोसिएट और जॉइंट वेंचर के ऊपर भी इंड एएस लग जाएगा, except foreign company and NBFC. Phase 2 में भी सेम लिखा हुआ है, ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है, ठीक है, ये पॉइंट आपको एक ध्यान रखना है। क्वेश्चन बैंक में आ जाइए, क्वेश्चन नंबर 4।
देखिए कंपनी डी एक पेरेंट कंपनी है ग्रुप ए की। कंपनी ए एक अनलिस्टेड कंपनी है जिसकी नेटवर्थ 60 करोड़ है थर्टी फर्स्ट मार्च 14 को। इस ग्रुप में कुछ अदर कंपनीज भी हैं। कौन कौन सी कंपनी है? कंपनी बी है, ये अनलिस्टेड है। कंपनी सी भी अनलिस्टेड है। कंपनी बी जो है वो ए की सब्सिडरी है और जो सी जो है वो बी की सब्सिडरी है। इन दोनों कंपनीज की भी नेटवर्थ बता रखी है थर्टी फर्स्ट मार्च 14 की। आप बताओ इंड एएस एप्लीकेबल है क्या कंपनी ए, बी और सी पर? देखो चार्ट बना के दिखाता हूँ मैं कैसे हो रहा है। सॉल्यूशन करते हैं इस क्वेश्चन का भी अपन। Answer to question number 4। देखिए क्या हो रहा है समझो। एक कंपनी डी है, इसकी एक सब्सिडरी है कंपनी ए, कंपनी ए की एक सब्सिडरी है कंपनी बी और कंपनी बी की एक सब्सिडरी है कंपनी सी। ये चार्ट है। कंपनी एक, कंपनी डी एक कंपनी है, उसकी एक सब्सिडरी कंपनी ए, उसकी सब्सिडरी कंपनी बी, उसकी सब्सिडरी कंपनी सी। ऐसी क्वेश्चन में इंफॉर्मेशन है। देखो कंपनी डी पेरेंट कंपनी है सबकी, ग्रुप ए की यानी कंपनी ए की, और कंपनी ए जो है उसकी सब्सिडरी कौन है? कंपनी बी, और कंपनी बी की सब्सिडरी कौन है? कंपनी सी। ऐसा क्वेश्चन में लिखा हुआ है। अब आपको बताना है कि कंपनी ए, बी और सी पर इंड एएस लगेगा क्या। ठीक है, इन कंपनीज पे इंड एएस लगेगा कि आपको बताना है। थर्टी फर्स्ट मार्च 2014 को कंपनी ए की नेटवर्थ कितनी बताई? 60 करोड़। कंपनी बी की बताई 600 करोड़, सी की बताई 150 करोड़। अब देखो इंड एएस की बात करते हैं अपन। यहाँ पे देखो लिस्टेड कंपनी कोई भी नहीं है, सारी अनलिस्टेड है, है ना, सारी अनलिस्टेड है, तो नेटवर्थ वाला क्राइटेरिया। तो फेज वन के अकॉर्डिंग देखें तो 500 करोड़ से जिसके ऊपर होगी उस पर लग जाएगा आपका फर्स्ट अप्रैल 2016 से। तो कंपनी ए पे तो नहीं लगेगा, कंपनी बी पे लग जाएगा, कंपनी सी पे भी नहीं लगेगा, कंपनी बी पे लगेगा। फेज टू में 250 करोड़ से ऊपर जिसकी हो कोई है ही नहीं, यानी बस इनका फेज वन से ही लगेगा। फेज वन से लगेगा कंपनी बी पर, कंपनी बी पर लगेगा फेज वन से, क्योंकि इसकी 500 करोड़ से अबो नेटवर्थ है, फेज वन से लग जाएगा इस पर इंड एएस, फेज वन से इस पर इंड एएस लग जाएगा। तो फेज वन से कंपनी बी पे इंड एएस लगेगा ना, तो देखो क्या होगा, यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ since net worth of company B exceeds 500 crore on 31st March 2014, so Ind AS will be applicable on it from phase one. Phase one से इस पे इंड एएस लगेगा, यानी फर्स्ट अप्रैल सिक्सटीन से। तो कंपनी बी पे देखो, इस कंपनी पे इंड एएस लग गया, इस कंपनी पे इंड एएस लग गया, कंपनी बी पे। तो मैंने क्या बताया था, अगर किसी पे इंड एएस लग गया तो उसकी पेरेंट, सब्सिडरी, एसोसिएट और जॉइंट वेंचर पे भी इंड एएस लगेगा। तो कंपनी बी की सब्सिडरी है सी, इस पे भी इंड एएस लग जाएगा। और कंपनी बी की जो पेरेंट है कंपनी ए, इस पे भी इंड एएस लग जाएगा। तो फिर कंपनी डी पे लगेगा क्या? नहीं, पेरेंट की पेरेंट पे मत लगाना, ठीक है। ये रूल बोलता है पेरेंट की पेरेंट पे नहीं लगता, ठीक है। रूल जितना बोलता है उतना ही फॉलो करना है, तो इंस्टीट्यूट उस अकॉर्डिंग आंसर देता है। बी है, इसकी सब्सिडरी, एसोसिएट, जॉइंट वेंचर कुछ भी उस पर लगेगा, और इसकी पेरेंट, इसकी पेरेंट तो यही है ना कंपनी है, बस इन पे लगेगा, यानी कंपनी ए और सी पे भी लग जाएगा। Now company A and C are parent and subsidiary of company B respectively, hence Ind AS will be applicable on company A and C also. Company A और सी पर भी इंड एएस एप्लीकेबल हो जाएगा। बस ये इसका आंसर है, आप पॉज करके लिख सकते हो। सिंपल सा है, कंपनी बी की नेटवर्थ 600 करोड़ हुई इकतीस मार्च चौदह, तो इस पे लगेगा फेज वन से। कंपनी ए इसकी पेरेंट है, कंपनी सी इसकी सब्सिडरी है, तो इन दोनों पे भी लग जाएगा। तो तीनों कंपनीज पे इंड एएस एप्लीकेबल हो जाएगा कंप्लीट। क्वेश्चन नंबर फाइव पे आ जाइए। क्वेश्चन नंबर फाइव में देखो बता रखा है एक कंपनी डी है, उसकी एक सब्सिडरी है कंपनी ई और एक सब्सिडरी है कंपनी एच। कंपनी ई जो है इसकी एक सब्सिडरी है कंपनी एफ और एक एसोसिएट है कंपनी जी, और कंपनी एच जो है इसकी एक सब्सिडरी है कंपनी आई। पूरे ग्रुप का स्ट्रक्चर दिया हुआ है आपको। ये सारी कंपनी जो है अनलिस्टेड है, इनकी नेटवर्थ में बता रखा है कंपनी ई जो है, कंपनी ई जो है इसकी नेटवर्थ 300 करोड़ है और बाकी सब कंपनीज की नेटवर्थ 250 करोड़ से कम है थर्टी फर्स्ट मार्च फोर्टीन को। तो देखो अनलिस्टेड कंपनी नेटवर्थ 300 करोड़ किसकी है, कंपनी ई की, तो 250 करोड़ से ज़्यादा है थर्टी फर्स्ट मार्च फोर्टीन को, तो फेज टू में कवर होगी ये, क्योंकि अनलिस्टेड कंपनी है, फेज टू यानी फर्स्ट अप्रैल सेवनटीन से इस पे लगेगा। बाकी सब कंपनीज की नेटवर्थ 250 करोड़ से कम है तो उन पे नहीं लगेगा नॉर्मली तो इंड एएस। आप बताओ कौन कौन सी कंपनीज पे लगेगा, तो देखो इसका आंसर एक बार यहीं देते हैं फिर नोट डाउन करते हैं अपन। देखो कंपनी ई पर तो लग जाएगा फेज टू से, क्योंकि 300 करोड़ नेटवर्थ है यानी 250 करोड़ से ज़्यादा, तो फेज टू से लग जाएगा। तो इसकी सब्सिडरी एसोसिएट पे भी लग जाएगा, इस पे और इस पे भी लग जाएगा, और इसकी पेरेंट यानी कंपनी डी पर भी लग जाएगा, ठीक है, इन पे भी लग जाएगा। बाकी कंपनीज पे नहीं लगेगा क्योंकि नेटवर्थ सबकी 250 करोड़ से कम है, यानी बाकी कंपनीज को नेटवर्थ क्राइटेरिया से देखते तो नहीं लगता, पर ये दोनों कंपनीज इसकी सब्सिडरी एसोसिएट है और ये इसकी पेरेंट है, तो इन पे ऑटोमेटिकली एप्लीकेबल हो जाएगा। सर एच और आई का क्या होगा? देखो एच और आई इससे डायरेक्ट रिलेशन नहीं है। एच पता है क्या है, एच कौन है, इसके बाप का दूसरा बेटा। कंपनी डी कौन है, मैं कंपनी ई हूँ, कंपनी डी मेरा बाप और मेरे बाप का दूसरा बेटा कंपनी एच, तो कंपनी एच मेरा भाई है, भाई पे नहीं लग रही, ठीक है। ऐसा कोई रूल नहीं बताया, इसे हम जनरल लैंग्वेज में बोलते हैं फेलो सब्सिडरी, ठीक है, इन्हें बोला जाता है फेलो सब्सिडरी। और आई कौन है, मेरे बाप के दूसरे बेटे का बेटा, ठीक है, यानी मेरे भाई का बेटा।
तो इनको बोला जाता है फेलो सब्सिडरीज। तो रूल में कहीं नहीं लिखा हुआ फेलो सब्सिडरी को भी इंड एएस फॉलो करना है क्या। रूल के अकॉर्डिंग तो सिंपल है, कंपनी ई पर लग गया तो एफ पर भी लगेगा, जी पर भी लगेगा और डी पर भी लगेगा, एच और आई पर नहीं लगेगा। रूल तो ये बोलेगा एच और आई को इंड एएस फॉलो करने की जरूरत नहीं है। पर पता है क्या होगा, मैं आपको डिटेल में बता रहा हूँ प्रैक्टिकल लाइफ में क्या होगा। कंपनी डी पर लग जाएगा इंड एएस, तो ये इंड एएस के अकॉर्डिंग सी एफ एस बनाएगा, कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट। इंटर में आपने थोड़ा बहुत पढ़ा है, फाइनल में डिटेल में पढ़ेंगे, पर जितना पढ़ा है उसका थोड़ा सा याद कर लो ताकि ये समझ में आ जाए बस। तो कंपनी डी सी एफ एस बनाएगी तो इनके फाइनेंशियल स्टेटमेंट भी चेंज और अगर ये दोनों ए एस वाले फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाएंगे तो सी एफ एस बन नहीं पाएगा। तो कंपनी डी पता है इन दोनों से चाहे ये ए एस ही फॉलो करेंगे फिर भी इंड एएस के फाइनेंशियल स्टेटमेंट अलग से बनवाएगी, तो यानी इनको इंड एएस तो फिर भी बनाना ही पड़ेगा। तो ये दोनों पता है कंपनी क्या करेंगी, वॉलंटरी इंड एएस ऑप्ट कर लेंगी, वॉलंटरी इंड एएस के फाइनेंशियल स्टेटमेंट ऑप्ट कर लेंगी। ऑप्शन देता है इंड एएस वॉलंटरी करने का, जो अभी आगे बताऊंगा मैं आपको, समझ में आई ये बात आपको। तो ये चाहे तो वॉलंटरी इंड एएस फॉलो कर सकती हैं, इंड एएस अलाउ करता है, आप वॉलंटरी कोई कंपनी इंड एएस फॉलो करना चाहे उसका क्राइटेरिया मीट नहीं करता तो भी वो इंड एएस वॉलंटरी फॉलो कर सकती है, तो कर लेंगी भाई, क्योंकि अल्टीमेटली सी एफ एस तो इंड एएस में ही बनेगा, क्योंकि पेरेंट को तो सी एफ एस में ही है। बाकी इन पे रूल के अकॉर्डिंग इंड एएस एप्लीकेबल नहीं है, ए एस फॉलो कर सकती है। तो आंसर लिख लेते हैं अपन रूल के अकॉर्डिंग क्वेश्चन नंबर फाइव का, आंसर टू क्वेश्चन नंबर फाइव। देखिए, since net worth of E exceeds rupees 250 crore on 31st March 14, Ind AS will be applicable on it from phase 2, that is 1st April 2017। ठीक है, अनलिस्टेड कंपनी है तो इस फेज से इस पे इंड एएस लग जाएगा, क्योंकि 250 करोड़ को उस दिन क्रॉस करिए 300 करोड़ हो रही है इसकी नेटवर्थ। अब देखो नाउ कंपनी डी इसकी पेरेंट है, ई एफ इसकी सब्सिडरी है और जी इसकी एसोसिएट है। ठीक है, डी पेरेंट, एफ सब्सिडरी और G associate. Now company D F G are parent, subsidiary and associate of company E respectively. Hence, Ind AS will also be applicable on company D, F and G. इन तीन कंपनी पर भी इंड एएस लग जाएगा फिर, क्योंकि इसकी सब्सिडरी, पेरेंट और एसोसिएट है। अब बाकी कंपनीज की बात करते हैं। फर्दर कंपनी एच और I, further company H and I are not meeting the net worth criteria and these companies are fellow subsidiary, are fellow, इनको बोलते हैं फेलो सब्सिडरी, ठीक है। ये कंसोलिडेशन वाले चैप्टर में अपन सबको डिस्कस करेंगे सब बातें वापस से, यहाँ सिर्फ इस क्वेश्चन के लिए थोड़ा सा बता रहा हूँ, फालतू है, बाद में तो पढ़नी ही नहीं है ये question. Are fellow subsidiaries of company E, so Ind AS are not applicable on them, but these companies have to prepare their financial statements as per Ind AS for the purpose of CFS. Consolidated financial statement बनाने के लिए इनको Ind AS के फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाने ही पड़ेंगे, चाहे ये ASC क्यों ना फॉलो करें, इनको अलग से बनाने पड़ेंगे। So these companies may voluntary opt for Ind AS. ये कंपनीज फिर वॉलंटरी Ind AS के लिए ऑप्ट कर सकती है, क्योंकि इनको अल्टीमेटली बनाने तो पड़ेंगे ही Ind AS वाले फाइनेंशियल स्टेटमेंट। ये सॉल्यूशन है, पॉज करके लिख लो। सॉल्यूशन मैं आपको ऑलरेडी वैसे ही समझा दिया था, बस मैंने अभी लिखवा दिया, देख लो आप लोग। फर्स्ट अप्रैल सेवनटीन से लगेगा किस पे, कंपनी ई पर लगेगा, और उसकी सब्सिडरी, उसकी एसोसिएट और उसकी पेरेंट होल्डिंग कंपनी पर लगेगा, ठीक है। बाकी कंपनी एच और आई का यहाँ पे बता दिया इन्होंने, जो कंपनी एच और आई है इन पे Ind AS लगेगा नहीं, लेकिन इनको CFS बनाने के लिए Ind AS फॉलो करना पड़ेगा। इस वजह से ये कंपनी वॉलंटरी अडॉप्ट कर सकती है Ind AS को, Ind AS को वॉलंटरी फॉलो करना चालू कर सकती है। Ind AS ऐसी चॉइस देता है, अभी मैं आपको नोट्स में पढ़ाऊंगा, ठीक है। अभी क्वेश्चन नंबर सिक्स पे आ जाइए। एबीसी आईएनसी एक फॉरेन कंट्री में इनकॉर्पोरेट हुई है जिसकी नेटवर्थ है सेवन हंड्रेड करोड़। इसकी दो सब्सिडरी है, कंपनी एक्स जिसकी नेटवर्थ थर्टी फर्स्ट मार्च फोर्टीन को सिक्स हंड्रेड करोड़, कंपनी वाई जिसकी नेटवर्थ है वन फिफ्टी करोड़। कंपनी एक्स और वाई बताओ Ind AS फॉलो करना पड़ेगा क्या फर्स्ट अप्रैल टू थाउजेंड सिक्सटीन से, और उसके लिए इनको नेटवर्थ अपनी खुद की देखनी है कि अपनी पेरेंट कंपनी एबीसी आईएनसी जो फॉरेन में है उसकी नेटवर्थ देखनी है, ऐसा क्वेश्चन में पूछा। देखो इसका solution, answer to question number six.
देखिए सबसे पहली बात तो फॉरेन कंपनी की नेटवर्थ देखनी है कि अपनी खुद की देखनी है। फॉरेन कंपनी से तो मतलब ही नहीं होना चाहिए, क्योंकि इंडिया क्या है, इंडिया के है, तो इंडियन कंपनीज पे लगेंगे, बात सिंपल सी है, फॉरेन कंपनी पे लगते ही नहीं है, मैंने बता दिया। तो फॉरेन कंपनी की नेटवर्थ हमारे लिए कोई काम की नहीं है, तो मैं लिख देता हूँ net worth of foreign company A B C I N C will not be the basis for deciding whether Ind AS are applicable on its subsidiary. देखो फॉरेन कंपनी की नेटवर्थ वगैरह तो आप देखोगे ही नहीं। देखो एक फॉरेन में कंपनी है एबीसी आईएनसी, उसकी दो सब्सिडरी है, इंडिया की कंपनी एक्स और कंपनी वाई। तो फॉरेन की सब्सिडरी की अगर नेटवर्थ देखते तो आप बोलते 700 करोड़ लगाओ तो फर्स्ट अप्रैल 2016 से इस पे लग गया तो इसकी सब्सिडरी पे भी लग जाएगा। पर फॉरेन कंपनी को तो हम टेस्ट कर ही नहीं सकते, वो तो इंडिया के अंदर है ही नहीं, इंडिया की कंपनी है ही नहीं, तो उस पर लगेगा ही नहीं ये रूल, कंपनीज एक्ट का ये रूल उस पर लगेगा ही नहीं। तो इस कंपनी को तो देखना ही नहीं है इसकी नेटवर्थ। अब इसकी इंडिया की सब्सिडरी है उसकी नेटवर्थ देखो तो कंपनी एक्स जो है उसकी नेटवर्थ 600 करोड़ थी, वाई की नेटवर्थ 150 करोड़, तो कंपनी एक्स पे लग जाएगा क्योंकि इसकी नेटवर्थ 500 करोड़ से ज़्यादा है, वाई पे नहीं लगेगा। बस अब लिख दो, now net worth of company X exceeds 500 crore, so Ind AS are applicable on it from phase 1, 1st April 16 से। But net worth of company Y does not exceed 500 crore, so Ind AS are not applicable on it. Company Y की नेटवर्थ 500 करोड़ से कम है तो उस पर इंड एएस लगेगा नहीं। अब देखो आपके मन में आ सकता है कि सर कंपनी एक्स पे लग गया इंड एएस, तो कंपनी एक्स की सब्सिडरी कोई है ही नहीं, कंपनी वाई तो इसकी फेलो सब्सिडरी है, उस पर तो आएगा नहीं। कंपनी एक्स की सर जो पेरेंट है, कंपनी एक्स की पेरेंट पे लगना चाहिए, पेरेंट है फॉरेन कंपनी, तो मैंने बताया था parent subsidiary associate joint venture पे लगेगा एक्सेप्ट फॉरेन कंपनी, ये फॉरेन कंपनी में तो नहीं लगेगा। तो कंपनी एक्स की पेरेंट तो सर फॉरेन कंपनी है तो इस पर नहीं लगेगा, इस पर नहीं लगेगा। Further A B C I N C parent company of company X is a foreign company, so Ind AS will not be applicable on it. इस पे Ind AS लगेगा नहीं, बस फॉरेन कंपनी हो तो बस ध्यान रखना Ind AS नहीं लगेगा। अब आपके माइंड में ये आ सकता है कि सर फॉरेन में भी आप बोल रहे हो तो I F R S उनको सिमिलराइज करने के लिए Ind AS बनाए, तो वो I F R S के अकॉर्डिंग बना रहा होगा, है तो सेम ही ना, थोड़ी बहुत ही तो चेंजेस हैं, बहुत माइनर से चेंजेस होते हैं, वो कर लेंगे बाद में ये एडजस्ट जब सी एफ एस वगैरह बनाना होगा, ठीक है। तो फॉरेन में आप उसको डिस्टर्ब नहीं करोगे। ये सॉल्यूशन है, पॉज करके लिख लो, फालतू से क्वेश्चन हैं ये, बस वही सब ज्ञान दिया है। देखो कंपनी एक्स पे लग जाएगा 600 करोड़ है इसलिए, कंपनी वाई पे नहीं लगेगा क्योंकि इसकी नेटवर्थ कम है। फॉरेन कंपनी जो है ये इंडिया की कंपनी नहीं है तो इसकी जो नेटवर्थ है उसको आप बेसिस नहीं बनाओगे डिसाइड करने के लिए, तो वही आपका सॉल्यूशन है। क्वेश्चन नंबर 7 देखो, अभी तक देखो मैंने जितने भी क्वेश्चन कराए ना वो सब फालतू थे, रद्दी थे, आपको नहीं करने थे। मैंने बोला था उनको दोबारा उठा के देखना ही नहीं है, पर क्वेश्चन 7 एक ऐसा क्वेश्चन है जिसको आप दोबारा उठा के बस एक बार देख सकते हो, बाकी किसी भी क्वेश्चन को, इस चैप्टर के किसी भी क्वेश्चन को आपको दोबारा उठा के नहीं देखना, सिर्फ इस क्वेश्चन 7 को देख सकते हो क्योंकि ये नॉर्मल क्वेश्चन है, इसमें वो 2014 वाला कोई लिंक नहीं है, ठीक है। अब देखो हमें क्या लेना देना आज 2014 से जिन पे एप्लीकेबल होना था वो लगा चुके, आज की तो आपकी लेटेस्ट देखो ना, लेटेस्ट किस पे लगना है नहीं लगना, तो वो क्वेश्चन 7 से होगा। फ्रेश वेजिटेबल लिमिटेड जो कि सेकेंड अप्रैल 2001 को इनकॉर्पोरेट हुई थी, देखो इंस्टीट्यूट क्या करता है इस तरीके से लिखता है टू जीरो एक्स वन, तो इसको अपन 2001 ऐसे रीड करेंगे, ठीक है, एक्स की जगह जीरो करके रीड करेंगे। Under the provisions of the Companies Act 2013 to carry on the wholesale trading business in vegetables, audited accounts of financial year ended 31st March 2007 approved in general meeting held on 31st August 2007. Its net worth for the first time since incorporation exceed 250 crore. Financial statement since inception till year end 31st March 2006 were prepared in accordance with company's accounting standard rule 2006. It has been advised that henceforth it should prepare its financial statement in accordance with company's Indian accounting standards rule 2015. Following additional information is provided by the company. इस कंपनी की एक जॉइंट अरेंजमेंट है और इस कंपनी की एक एसोसिएट कंपनी है, ये बताया हुआ है, इसको बाद में देखेंगे अपन। आप बताओ कि applicability of Ind AS on V L A and S W L, इन दोनों कंपनीज पे भी आप बताओ एप्लीकेबिलिटी है या नहीं है। देखो क्या बोला गया है, एक एफ वी एल करके कंपनीज है, वेजिटेबल्स के बिजनेस में है, ये बहुत पहले इनकॉर्पोरेट हुई थी थर्टी फर्स्ट मार्च 2007 वाले फाइनेंशियल ईयर में इसकी नेटवर्थ जो है वो एक्सीड कर गई 250 करोड़ रुपीस को, ठीक है, 250 करोड़ रुपीस को एक्सीड कर गई इसकी नेटवर्थ। यहाँ फेज 1 फेज 2 सब भूल जाना, नॉर्मल समझना। थर्टी फर्स्ट मार्च 2007 को आप 20, 21, 22, 23, 24, 25 कुछ भी समझ लो, इसको नॉर्मल ईयर चल रहे हैं अब ये, ठीक है। तो इसकी नेटवर्थ 250 करोड़ एक्सीड कर गई। सर लेटेस्ट रूल तो यही है ना, 250 करोड़ जिसकी भी नेटवर्थ क्रॉस हो जाए जिस ईयर में, उसके अगले ईयर से उसको Ind AS फॉलो कर लेना चाहिए, बस यही है। कंपनी को एडवाइस किया गया कि अब इसको Ind AS फॉलो करना चाहिए, सही एडवाइस किया गया, बस यही इसका आंसर है। Answer to question number 7।
Answer to question number 7। देखो, since net worth of FVL exceeds 250 crore on 31st March 2007, Ind AS will be applicable on it from the immediate next accounting year. Immediate next accounting जो भी ईयर होगा उससे इसको अब Ind AS follow करने पड़ेंगे, जो कि मैं लिख देता हूँ, that is 1 April 2007 से इसको Ind AS अब फॉलो करने पड़ेंगे अगले फाइनेंशियल ईयर के लिए। बस ये था इसका पॉइंट। अब इसके आगे क्या बोला गया है, ये जो कंपनी है ना FVL, इसने 2002-3 में एक 60-40 का जॉइंट अरेंजमेंट किया था लॉजिस्टिक लिमिटेड के साथ और एक पार्टनरशिप बना दी थी फिर वेजिटेबल लॉजिस्टिक्स एसोसिएट नाम से, to carry on the logistic business of vegetable from farm to market. ये क्या चीज़ है, देखो ये डिटेल में आप पढ़ोगे जब कंसोलिडेशन चैप्टर पढ़ेंगे तभी मैं डिटेल में समझा पाऊंगा। अभी थोड़ा सा ओवरव्यू दे रहा हूँ, फालतू पॉइंट है, बस आपको Ind AS एप्लीकेबिलिटी के लिए समझा रहा हूँ। देखो जॉइंट अरेंजमेंट किया हमने, जॉइंट अरेंजमेंट का मतलब होता है एक कंपनी दूसरी कंपनी के साथ मिलकर एक प्रोजेक्ट पे काम करे। तो मैंने एक दूसरी कंपनी थी मार्केट में लॉजिस्टिक लिमिटेड, उसके साथ मिलकर एक जॉइंट प्रोजेक्ट किया, जैसे पार्टनरशिप बोलो, कंपनीज की पार्टनरशिप 60-40 की, और वो पार्टनरशिप हमने बनाई वेजिटेबल लॉजिस्टिक एसोसिएट नाम से एक जॉइंट वेंचर चालू किया। ये हमने जॉइंट अरेंजमेंट चालू किया, लिखा हुआ है जॉइंट अरेंजमेंट हमने चालू किया। तो बताओ क्या इस पे Ind AS लगेगा, पूछा है आपसे। ऐसे ही हमारी कंपनी की एक एसोसिएट कंपनी है सोशल वेलफेयर लिमिटेड, जो कि हमने बनाई थी एक पर्टिकुलर डेट को एज अ चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशन। तो क्या बताओ उस पर Ind AS लगेगा क्या? तो मेरी एक जॉइंट अरेंजमेंट है, मेरी एक एसोसिएट कंपनी है, क्या उस पर Ind AS लगेगा? मेरे पे लग गया तो मेरे जॉइंट वेंचर और एसोसिएट पे लगता है। अब देखो, now company FVL has a joint arrangement, मेरे पास एक जॉइंट अरेंजमेंट है और मेरी एक एसोसिएट कंपनी है। मेरा जो जॉइंट अरेंजमेंट है उसका नाम क्या है? VLA, vegetable logistics associate, और एसोसिएट कंपनी का नाम क्या है? Social welfare limited. तो देखो एसोसिएट पे Ind AS एप्लीकेबल हो जाएगा, Ind AS will be applicable on it. ये लिखा हुआ है कि ये चैरिटेबल के बिजनेस में चैरिटेबल काम कर रही है, उससे क्या लेना देना। मैंने कहीं लिखवाया कि अगर हमारी कोई ऐसी कंपनी हो चैरिटी वाली तो नहीं लगेगा, ऐसा कुछ रूल नहीं लिखवाया, तो इस पे एप्लीकेबल हो जाएगा। एसोसिएट है ना मेरी, मेरे पे लग गया तो मेरी एसोसिएट पे भी लगेगा। सर जॉइंट अरेंजमेंट पे बिल्कुल सर लग जाएगा, पर मैंने जॉइंट अरेंजमेंट वर्ड कहीं नहीं लिखवाया, मैंने जॉइंट वेंचर पे बताया। तो अब आपको देखना पड़ेगा, देखो जॉइंट अरेंजमेंट दो तरीके के हो सकते हैं, या आप CFS चैप्टर जब पढ़ेंगे तभी सीख पाओगे, अभी बस नॉर्मली देख लो, सुन लो आप। अगर ये joint arrangement joint operation nature का है, अगर ये जॉइंट ऑपरेशन है या फिर ये जॉइंट वेंचर है। जॉइंट अरेंजमेंट दो तरीके के हो सकते हैं, या तो वो जॉइंट ऑपरेशन हो सकता है या जॉइंट वेंचर हो सकता है, जो कि क्वेश्चन में क्लैरिफाई नहीं है। तो अगर ये जॉइंट वेंचर है तो इंड एएस एप्लीकेबल हो जाएगा, क्योंकि मैंने ये तो वर्डिंग लिखवाई है जॉइंट वेंचर पर लगेगा, Ind AS will be applicable on it. लेकिन अगर ये जॉइंट ऑपरेशन होता तो इंड एएस नहीं लगता। मैंने कहीं पे लिखवाया कि जॉइंट ऑपरेशन पे इंड एएस एप्लीकेबल हो जाएगा, मैंने बोला था जॉइंट वेंचर पे भी नोट्स में दिखाऊंगा, Ind AS will not be applicable on it. बस ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है। ये आपको जब सीएफएस पढ़ोगे चैप्टर तभी समझ आएगा, अभी नहीं आया तो इग्नोर करना। बस देखो ध्यान से सुन लो, जॉइंट अरेंजमेंट का मतलब दो चीज़ें हो सकती है, तो वो जॉइंट ऑपरेशन हो सकता है, जॉइंट वेंचर। कैसे डिसाइड होता है वो सब सीएफएस चैप्टर में देखोगे। तो अगर ये जॉइंट ऑपरेशन है तो इंड एएस नहीं लगेगा, जॉइंट वेंचर है तो इंड एएस लग जाएगा, क्योंकि रूल में जॉइंट वेंचर वर्डिंग लिखी हुई है। क्लियर? बस यही था सॉल्यूशन, पॉज करके लिख लो। तो वही रूल वगैरह सब लिखना है आपको, मैंने पहले बताया ना, अपनी लैंग्वेज में लिखना है, इतना सब डिटेल में लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है। उसके बाद जैसे मैं लिखवा रहा हूँ वैसे कंक्लूजन दोगे आप। एफ बी एल पे लग जाएगा क्योंकि नेटवर्थ एक्सीड कर रही है। अब इसकी जॉइंट अरेंजमेंट और एसोसिएट पे लगेगा क्या, तो इसके बारे में बात कर रहे हैं। अगर ये जॉइंट ऑपरेशन है तो नहीं लगेगा, अगर जॉइंट ऑपरेशन है तो इंड एएस नॉट एप्लीकेबल, और अगर ये जॉइंट वेंचर है तो इंड एएस वुड बी एप्लीकेबल। और एस डब्ल्यू एल के केस में एसोसिएट कंपनी है तो इंड एएस एप्लीकेबल हो जाएगा। बस ये इसका सॉल्यूशन है, बात करता हूँ। ठीक है, इस इंड एएस में अगर कोई क्वेश्चन देखना है आपको बाद में इस इंड एएस में इस चैप्टर में इंट्रोडक्शन में, तो बस ये देख सकते हो, बाकी ये आएगा नहीं एग्जाम में कभी भी। कोई लिमिट वगैरह कुछ भी ध्यान नहीं रखनी, ना ही कोई आगे आने वाले चैप्टर्स में आपको लिमिट देख के कुछ करना है, कोई काम की लिमिट नहीं है, बस एक बार आपने देख ली, बात खत्म। ठीक है, ये क्वेश्चन भी आपका कंप्लीट हो चुका है। अब देखिए अपन ये बात कर रहे थे लिमिट की, तो लिमिट में देखो यहाँ पे साफ वर्डिंग है जॉइंट वेंचर की, जो मैं आपको वापस वेरीफाई करवा देता हूँ। इसके बाद मैंने आपको नेटवर्थ बता दिया, नेटवर्थ कैलकुलेट कैसे होती है। अब कुछ और पॉइंट्स हैं जो अपन और देख लेते हैं, उसके बाद अपना ये पार्ट अपन कंप्लीट करते हैं। अब देखिए जैसे इंडियन कंपनीज पे इंड एएस लगते हैं ना, जैसे इंडियन कंपनीज पे इंड एएस लगते हैं, ऐसे नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज पे भी इंड एएस लगाने की बात करी गई। इंडियन कंपनीज, बड़ी बड़ी कंपनीज कौन कौन से क्राइटेरिया में आई वो अपन ने बात कर ली। ऐसे नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी जो बैंकिंग बिजनेस में नहीं है, यानी जो लोन देते हैं, जैसे आपकी आ, कोई भी हाउसिंग फाइनेंस कंपनी हो गई या कोई एसेट मैनेजमेंट कंपनी हो गई जो बैंक का बिजनेस नहीं कर सकते, बाकी लोन दे सकते हैं। तो कोई भी नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज है तो ये भी बड़ी कंपनीज, तो इन पर भी इंड एएस लगेगा। वही इनके लिए भी फेजेज हैं हमारे पास, फेज़ वन और फेज़ टू, जिसमें गवर्नमेंट ने बोला। बस लिमिट ध्यान रखना, एक बार सुन लो, बाकी याद करने की कोई ज़रूरत नहीं है, कोई काम की नहीं है। फेज़ वन इन पे चालू किया था फर्स्ट अप्रैल एटीन से, जिसमें बोला सारी कंपनी चाहे लिस्टेड हो या अनलिस्टेड हो, सारी नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी चाहे लिस्टेड हो या अनलिस्टेड हो, जिनकी नेटवर्थ जिनकी नेटवर्थ 500 करोड़ या उससे ज़्यादा हो, जिनकी नेटवर्थ 500 करोड़ या उससे ज़्यादा हो, बिल्कुल सेम सेम ही इनका क्राइटेरिया दिया गया, बस एप्लीकेबल कब से होगा, फर्स्ट अप्रैल 18 से। नेटवर्थ इनकी कब की चेक करनी है, थर्टी फर्स्ट मार्च 16, 17 और 18, ये तीन कट ऑफ डेट रखी गई। आपने ऊपर वाली डेट क्या थी, 2014, 2015, 2016। एप्लीकेबल कब से होना था, 2016 से, तो 2014 से स्टार्ट किया यानी दो साल पहले। यहाँ एप्लीकेबल होना है 2018 से, तो स्टार्ट कब कर रहे हैं, 2016, दो साल पहले, बस ये ध्यान रखना है। इसके बाद फेज टू चालू किया फर्स्ट अप्रैल 19। इसमें क्या बोला, सेम वही क्राइटेरिया, सारी लिस्टेड अनलिस्टेड जिनकी नेटवर्थ 250 करोड़ या उससे ज़्यादा हो। वही नेटवर्थ कब की देखोगे, वही चार डेट, 16, 17, 18, 19, ठीक है, जस्ट प्रीवियस वाली चार डेट, इस डेट से जस्ट प्रीवियस वाली चार डेट, और इसमें इस डेट से जस्ट प्रीवियस वाली तीन डेट, ऐसे ध्यान रख लो बस, प्रीवियस वाली तीन बैलेंस शीट डेट बस, ठीक है। और यहाँ पे जस्ट प्रीवियस वाली चार बैलेंस शीट डेट, इकतीस तीन सोलह, इकतीस तीन सत्रह, इकतीस तीन अठारह या इकतीस तीन उन्नीस। सेम रूल है इसके अंदर भी, कोई अलग चीज़ नहीं है। तो नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज में भी वही रूल है, आप रीड कर सकते हो। इनमें भी पेरेंट, सब्सिडी, एसोसिएट या जॉइंट वेंचर होगा तो उस पर एप्लीकेबल हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे एक्सेप्ट में सिर्फ फॉरेन कंपनी कर दिया, क्योंकि इनकी तो सब्सिडरी पेरेंट एनबीएफसी वगैरह ही होगी ना, तो ठीक है, इस वजह से यहाँ पे एक्सेप्ट में फॉरेन कंपनी। वहाँ पे आप अगर नॉर्मल कंपनी पे लग जाता है तो उसकी अगर सब्सिडरी या पेरेंट एनबीएफसी है तो नहीं लगेगा, पर अगर नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी है और इसकी सब्सिडरी अगर एनबीएफसी है तो लग जाएगा, पेरेंट एनबीएफसी है तो लग जाएगा। अब अगर sir non banking financial company की पेरेंट अगर नॉर्मल कंपनी है, सब्सिडरी नॉर्मल कंपनी है, तो नॉर्मल वाली कंपनी के अकॉर्डिंग लगेगा उन पे, और उन पे पहले ही लगना चालू हो गया था, कोई दिक्कत ही नहीं आएगी, उन पे लगा देंगे। लेकिन यहाँ पे मैंने एक्सेप्ट में एनबीएफसी क्यों किया, क्योंकि इन पे पहले ही लग गया और एनबीएफसी पे लगने वाला रोड मैप बाद में आया, देखो इनकी डेट बाद में है ना, इस वजह से वहाँ पे एक्सेप्ट है। एनबीएफसी पे जब जब से लगेगा, जब से इनका रोड मैप चालू होता है, जब से इनका एप्लीकेबिलिटी की डेट चालू होती है, बस ये बोला गया था उस टाइम पे। आज के दिन मान लो इकतीस तीन उन्नीस, थर्टी फर्स्ट मार्च 2019 के बाद कोई क्राइटेरिया मीट करता है तो सर जब वो क्राइटेरिया मीट करेगा उसके इमीडिएट नेक्स्ट ईयर से उसको इंड एएस फॉलो करना पड़ेगा उस एक एनबीएफसी को। ये लिखा हुआ है इस रूल के अंदर, सेम वही चीज़ है, कुछ अलग था नहीं। एक क्वेश्चन है वो देख लेते हैं अपन। क्वेश्चन नंबर 8, कोई काम का नहीं है, वही एक बार सुनना है बस, इग्नोर कर देना है फिर इनको, ठीक है। सिर्फ इस चैप्टर के अंदर एक ही क्वेश्चन काम का है जो मैंने अभी बताया वेजिटेबल वाला, बाकी सब इग्नोर करने हैं। क्वेश्चन 8 में देखिए, as per road map Ind AS जो है कंपनी एक्स पर एप्लीकेबल हो गया 2017-18 से, यानी फर्स्ट अप्रैल 17 से इस पे इंड एएस लग गया था। नॉर्मल कंपनी होगी ये फेज 2 वाली, ठीक है। कंपनी एक्स एक नॉन फाइनेंस यानी जो फाइनेंस के बिजनेस में नहीं, यानी नॉर्मल कंपनी है, एनबीएफसी मत समझ लेना, एनबीएफसी यानी नॉन बैंकिंग फाइनेंस, ये नॉन फाइनेंस यानी नॉर्मल कंपनी जो फाइनेंस के बिजनेस में नहीं है। इसकी एक सब्सिडरी, ये एक सब्सिडरी है कंपनी वाई एनबीएफसी की। मैं हूं कंपनी एक्स जिसपे इंड एएस लगना चालू हो गया फर्स्ट अप्रैल 17 से, मैं सब्सिडरी हूं, मेरी एक पेरेंट कंपनी है कौन, एनबीएफसी कंपनी वाई।
कंपनी वाई जो है अनलिस्टेड एनबीएफसी है जिसकी नेटवर्थ है 400 करोड़। तो बताओ 400 करोड़ नेटवर्थ है तो कब से लगेगा? फेज टू फर्स्ट अप्रैल 19 एनबीएफसी पे। इसके डायरेक्टली इस एनबीएफसी पे फर्स्ट अप्रैल 17 से नहीं लगेगा कि मेरी पेरेंट कंपनी है तो मैं लगा दूं डायरेक्टली, क्योंकि ये एनबीएफसी है तो पेरेंट पे डायरेक्टली नहीं लग सकता। इस पे जब से लगेगा जब इसका रोड मैप अलाउ करता है। रोड मैप बोलता है फर्स्ट अप्रैल 19, तो इस एनबीएफसी पे फर्स्ट अप्रैल 19 से लगेगा। बताओ एप्लीकेबिलिटी डेट ऑफ इंड एएस क्या होगी कंपनी एक्स और वाई के लिए? अगर Ind AS applicability date parent NBFC की अलग है applicability date of corporate subsidiary जो एक्स है, तो आप बताओ सीएफएस कैसे बनाएगी एनबीएफसी अपना। तो देखो इसका सॉल्यूशन, देखो लास्ट क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर 8, इस चैप्टर का लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 8, समझ लो इसको अब आप। देखो Ind AS is applicable on company X from 2017-18 as given in question। ठीक है, क्वेश्चन में दिया हुआ है company X has a parent company Y जो कि एक एनबीएफसी है, has a parent company Y जो कि एक एनबीएफसी है, so Ind AS will not be applicable on parent NBFC from 2017-18। Parent NBFC पे उस डेट से आप एप्लीकेबल नहीं करा सकते। मैंने लिखवाया था क्या, parent subsidiary associate joint venture पे भी लग जाएगा, लेकिन अगर वो फॉरेन कंपनी है या एनबीएफसी है तो नहीं लगा पाओगे, क्योंकि एनबीएफसी का जो रोड मैप का क्राइटेरिया ना वो बाद में आना चालू हुआ, तो आप उस डेट पे एनबीएफसी अपना इंड एएस फॉलो करना चालू नहीं कर सकते, तो उस पर आप नहीं लगा सकते। तो अब देखो company Y net worth exceeds rupees 250 crore, so Ind AS will be applicable on it from phase 2 of NBFC जो कि है फर्स्ट अप्रैल 2019।
देखिए जो कंपनी वाई है वो एनबीएफसी है और क्वेश्चन में बोला हुआ है कि इसकी जो नेटवर्थ है 400 करोड़ हो गई थी, तो 400 करोड़ हो गई थी तो इसको फेज टू यानी फर्स्ट अप्रैल 19 से इंड एएस फॉलो करना पड़ गया होगा। तो बस वही लिखेंगे कि ये फर्स्ट अप्रैल 19 से इंड एएस फॉलो करेगी कंपनी वाई, उस डेट से नहीं करेगी जब कंपनी एक्स पे हो गया था, क्योंकि ये एक एनबीएफसी है, चाहे उसकी पेरेंट ही क्यों ना हो पर उस पर नहीं करेगी। अब देखो सीएफएस बनाने में दिक्कत आएगी, दोनों की डिफरेंट हो गई। कंपनी एक्स जो है मेरी सब्सिडरी कंपनी है वो तो फर्स्ट अप्रैल 17 से इंड एएस फॉलो कर रही है और पेरेंट कंपनी फर्स्ट अप्रैल 19, तो यानी 2017-18 और 18 और 19 इन दोनों सालों के फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो पेरेंट कंपनी है वो तो एएस के अकॉर्डिंग ही बनाएगी, एनबीएफसी पे तो बाद में लगा इंड एएस, तो पेरेंट कंपनी ही सीएफएस बनाती है, तो पेरेंट सीएफएस एएस के अकॉर्डिंग ही बनाएगी। तो अब आप लिखोगे further for purpose of CFS, for purpose of CFS company X has to prepare its financial statements as per AS for the year 2017-18 and 2018-19। देखो क्या हो रहा है, सुनना। जो कंपनी एक्स है उस पर फर्स्ट अप्रैल 2017 से इंड एएस लग गया, इसकी पेरेंट कंपनी है एनबीएफसी, तो वो उस डेट से लगा नहीं सकती क्योंकि एनबीएफसी का रोड मैप बाद में आया, तो इसका 250 करोड़ एनबीएफसी का टर्नओवर क्रॉस, हाँ नेटवर्थ क्रॉस हो रखी है, तो एनबीएफसी फर्स्ट अप्रैल 2019 फेज टू से लगाएगी, फेज टू से लगाएगी इंड एएस। तो एनबीएफसी जो है वो पेरेंट कंपनी है, पेरेंट कंपनी बनाती है सीएफएस है, तो पेरेंट कंपनी 2017-18 और 18-19 में क्या फॉलो कर रही है, एएस, तो यानी सीएफएस भी एएस में बनेगा उन दोनों सालों का। लेकिन जो मेरी सब्सिडरी कंपनी एक्स है वो दोनों सालों में कौन सा है फॉलो कर रही है, इंड एएस फॉलो कर रही है। तो सब्सिडरी जो है ना उसको पेरेंट को सीएफएस बनाने में मदद करने के लिए एएस के अकॉर्डिंग भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाने पड़ेंगे वो दो साल के। सर पेरेंट बना लेती ना फिर इंड एएस का उन दोनों साल में भी नहीं, वो अलाउ नहीं है, क्योंकि पेरेंट एएस बनाएगी, पेरेंट पे इंड एएस बाद में लग रहा है कॉर्पोरेट रोड मैप के, हाँ एनबीएफसी के रोड मैप के अकॉर्डिंग उस पर बाद में लग रहा है, तो वो पहले नहीं कर सकती, पहले वो इंड एएस फॉलो नहीं कर सकती और पेरेंट अपनी चलाएगी। पेरेंट बोलेगी मैं तो एएस फॉलो कर रही हूँ, एएस के अकॉर्डिंग बना के दे, हाँ तू मुझे सीएफएस के लिए अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट। इसलिए कंपनी एक्सो इन दो साल के लिए एएस के अकॉर्डिंग भी अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाने पड़ेंगे सीएफएस पर्पज़ के लिए, ये आपको ध्यान रखना है। इसी के साथ ये क्वेश्चन कंप्लीट हो चुका, पॉज करके लिख लो। बाकी इस चैप्टर में जो भी मैंने क्वेश्चन कराए हैं सब फालतू हैं, आपने एक बार सुन लिया सब हो गया बस, इसके बाद और कुछ काम का नहीं है। देख लो सॉल्यूशन, पेरेंट पे लगेगा फर्स्ट अप्रैल 19 से और अपनी जो कंपनी है वो 17 18 से फॉलो करने लगेगी, इसलिए सीएफएस के लिए 17 18 18 19 में इसको एएस के अकॉर्डिंग बनाना पड़ेगा। तो क्वेश्चंस अपने सारे कर लिए हैं इस चैप्टर के, सारे क्वेश्चंस मैंने करवा दिए, जबकि फालतू थे फिर भी अपन ने कर लिए, आपने लिख भी लिए होंगे, बाकी दोबारा नहीं देखोगे तो भी चलेगा इस चैप्टर के क्वेश्चन। और ये जो लिमिट वगैरह जो भी मैंने बताई है सब फालतू थी, अब कुछ और नोट्स देख लेते हैं फटाफट से। देखिए इंडियन कंपनी जो है इंड एएस वॉलंटरी बेसिस पे भी फॉलो कर सकती है, मैंने आपको बताया था, पर एनबीएफसी को वॉलंटरी बेसिस पे इंड एएस फॉलो करना अलाउ नहीं है एज पर रूल, ठीक है। एनबीएफसी केवल अपने क्राइटेरिया में आएगी तो ही फॉलो कर सकती है, क्राइटेरिया में नहीं आई तो वॉलंटरी इंड एएस अडॉप्ट नहीं कर सकती। पर मैं एक कंपनी हूँ, मेरी नेटवर्थ का क्राइटेरिया कुछ मीट नहीं कर रहा तो भी मैं इंड एएस फॉलो कर सकता हूँ। इसके बाद अगर कोई कंपनी एंटिटी इंड एएस एक बार फॉलो करना चालू कर देती है तो उसे जिंदगी भर इंड एएस फॉलो करना पड़ेगा, फिर वो पीछे नहीं हट सकती कि अब मैं वापस एएस में चला जाऊँ ना, एक बार इंड एएस तो फिर जिंदगी भर। इसके बाद कोई कंपनी एसएमई एक्सचेंज पे लिस्टेड है, उसको इंड एएस फॉलो करने की जरूरत नहीं है। एसएमई एक्सचेंज मतलब स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइज का एक्सचेंज। यार कंपनी छोटी मोटी है, एसएमई कंपनी तो आप जानते हो, आपने इंटर लेवल पे कंपनी एक्ट में पढ़ा होगा, ठीक है, वो आपको लिमिट वगैरह यहाँ बता नहीं रखी, ध्यान रखना भी नहीं है, सिर्फ मैं बता रहा हूँ छोटी मोटी कंपनी है और वो एसएमई एक्सचेंज पे लिस्टेड है तो उसको इंड एएस फॉलो करने की जरूरत नहीं है। छोटी कंपनीज जो है ना उनके लिए भी स्टॉक एक्सचेंज होता है अलग, एसएमई एक्सचेंज बोलते हैं उसको अपन, उस पर वो लिस्ट हो सकते हैं स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस। तो ऐसी कोई कंपनीज हैं जो एसएमई एक्सचेंज पे लिस्टेड है तो उन्हें इंड एएस फॉलो करने की जरूरत नहीं है। नॉर्मल स्टॉक एक्सचेंज एनएसई बीएसई इन पे अगर लिस्टेड है तो फॉलो करना पड़ेगा। इसके बाद आज के दिन एट प्रेजेंट आपके माइंड में आया होगा कि सर कंपनीज में तो बैंकिंग और इंश्योरेंस कंपनीज भी होती हैं, तो क्या उन पे इंड एएस लगेगा? आज के टाइम पे बैंकिंग और इंश्योरेंस कंपनीज पे इंड एएस फॉलो नहीं हो रहा है। गवर्नमेंट ने बोला है कि फ्यूचर में कभी हम डेट बता देंगे, उस डेट से इंड एएस लगाना पड़ेगा। अभी प्रेजेंटली इन कंपनीज को, बैंकिंग और इंश्योरेंस कंपनीज को इंड एएस फॉलो करने की जरूरत नहीं है, ठीक है, क्योंकि इनमें क्या है, इंड एएस अभी लगाने में कुछ कॉम्प्लेक्सिटी आएगी, बैंकिंग और इंश्योरेंस वालों को बहुत सारी दिक्कतें आने वाली हैं, इस वजह से गवर्नमेंट थोड़ा इनको पोस्टपोन करके रखी हुई है। तो ये था आपका इंड एएस की एप्लीकेबिलिटी का टॉपिक कि इंड एएस किस किस को फॉलो करना है, यानी बड़ी कंपनीज को एक बार बता दिया। आप बस जो लेटेस्ट क्राइटेरिया वो ध्यान रखो, सारी लिस्टेड कंपनी और जो अनलिस्टेड कंपनी जिनकी नेटवर्थ ढाई सौ करोड़ या उससे ज़्यादा है उनको इंड एएस फॉलो करना है। बस ये आप थोड़ा ध्यान रख सकते हो प्रैक्टिकल लाइफ के लिए, और ना बाकी जितना भी टॉपिक बताया मैंने ना ही एग्जाम के लिए काम किया और ना ही प्रैक्टिकल लाइफ के लिए, बाकी सब कचरा था जो मॉड्यूल में था तो मुझे पढ़ाना पड़ा, और उससे रिलेटेड अपने सारे क्वेश्चन भी कर लिए, बस यही क्वेश्चन थे अपने। तो ये था आपका पूरा आज इंट्रोडक्शन मैंने दिया एफ आर का। आपको सिलेबस में इंड एएस था तो वो इंड एएस का इंट्रोडक्शन दिया, इंड एएस होते क्या हैं, किनको एप्लीकेबल है, किनको फॉलो करने पड़ेंगे। जो लोग इंड एएस फॉलो नहीं करेंगे वो लोग क्या फॉलो करेंगे, एएस फॉलो करेंगे, बस सिंपल सी बात है, बात खत्म। तो ये था आपका पूरा इंट्रोडक्शन। अब कुछ एक छोटी सी बात और बताने जा रहा हूँ फटाफट से, उसके बाद आज का लेक्चर अपन वाइंड अप करने वाले हैं, इंड एएस फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स। अब हम अपने नेक्स्ट लेक्चर से इंड एएस स्टार्ट कर देंगे, मेन जो इंड एएस हैं, और उनके क्वेश्चंस में आपको इंड एएस वाले फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स भी देखने को मिल सकते हैं। बाकी इंड एएस के जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स हैं इनको डिटेल में अपन पढ़ेंगे, बाद में पढ़ेंगे, वो अभी मैं डिटेल में नहीं पढ़ा सकता, अभी पढ़ाऊंगा सब ऊपर से जाएगा आपके। बाद में कुछ इंड एएस हो जाएंगे तो मैं खुद ही आपको पढ़ाऊंगा डिटेल के अंदर, तब आपको अच्छे से समझ में आएंगे जब जरूरत भी पड़ेगी।
अभी कुछ चैप्टर्स में अगर कभी इंड एएस का फाइनेंशियल स्टेटमेंट देखने को मिल जाए गलती से तो आप एकदम से घबरा ना जाओ, इसलिए मैं कुछ थोड़ा सा आपको उसका इंट्रोडक्शन देना चाहता हूँ इंड एएस में फाइनेंशियल स्टेटमेंट कैसे बनते हैं। तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट कैसे बनते हैं हम जानते हैं बचपन से, आप क्या नया बताओगे, आप क्या बात कर रहे हो, फाइनेंशियल स्टेटमेंट बताओगे आज हमें, आप इतने बड़े हो गए। नहीं, फाइनेंशियल स्टेटमेंट बताऊंगा मैं, लेकिन ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो आज तक आप पढ़ते आए हो ना वो नहीं है, कुछ थोड़ा डिफरेंट है इंड एएस के अंदर। तो मैं वो चीज़ आपको बताने जा रहा हूँ क्या डिफरेंस है इंड एएस के अंदर। देखो आप समझना, आप लोग, हमने इंड एएस के इंट्रोडक्शन की सारी बातें कर ली है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की बात करते हैं। सर फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो एज पर इंड एएस बनेंगे, जो कंपनीज इंड एएस फॉलो करनी पड़े करेंगी उनको फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स इंड एएस वाले बनाने पड़ेंगे। तो सर ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट वही तो होते होंगे सारे, सभी कंपनीज को सेम ही तो होते हैं, चाहे एएस वाली हो चाहे इंड एएस, नहीं थोड़ा अलग होता है। वो कैसे होता है वो समझो। देखो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में क्या क्या बनेगा वो इंड एएस 1 बताता है। एक इंड एएस फॉलो करने वाली कंपनी को फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में क्या क्या बनाना है वो इंड एएस 1 बताएगा। इंड एएस 1 को बाद में अपन डिटेल में पढ़ेंगे, मैं बस सिर्फ रेफरेंस दे रहा हूँ आपको। इंड एएस 1 बताता है और इंड एएस 1 बताता है कि एक इंड एएस फॉलो वाली फॉलो करने वाली कंपनीज को फाइनेंशियल स्टेटमेंट में क्या क्या चीज़ बनानी पड़ेगी। पांच चीज़ें बोलता है ये। एक तो बैलेंस शीट, एक statement of P and L, एक statement of changes in equity, एक स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लोज और एक notes to accounts. Ind AS 1 क्या बोलता है, जो भी कंपनी इंड एएस फॉलो करेगी उसको फाइनेंशियल स्टेटमेंट में पांच चीजें बनानी है। बैलेंस शीट सर आती है बनानी, statement of profit and loss sir आता है बनाना, बहुत बनाया है sir, statement of changes equity sir नहीं आता, कभी नाम ही नहीं सुना, पहली बार है। इंड एएस जो कंपनी फॉलो करती है उसको statement of changes in equity बनाना होता है। क्या चीज़ है, बिल्कुल छोटी सी आराम सी फालतू सी चीज़ है जो बाद में मैं पढ़ाऊंगा, अभी कोई काम की नहीं है, ठीक है, जब अपन फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को डिटेल में पढ़ेंगे इंड एएस वाले। फिर statement of cash flow, sir cash flow statement आता है बनाना, बस यहाँ पर इसे बोलते हैं स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लो। फिर notes to account, sir notes to accounts हम जानते हैं क्या होते हैं, ठीक है, यही है, बाकी डिटेल में तो बाद में बातें करनी है। ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स होते हैं कुछ। अब इनमें मेरे को कुछ बातें और बतानी है आपको, जो बेसिक बातें हैं, डिटेल में बाद में बात करेंगे। फाइनेंशियल स्टेटमेंट की बेसिक बातें मैं करने जा रहा हूँ। देखो statement of changes changes in equity क्या है, इसको एक बार आप पेंडिंग छोड़ो, बाद में डिस्कस होगा जब आएगा, अभी इसकी बात नहीं करेंगे अपन, बिल्कुल छोटी सी फालतू सी चीज़ है लेकिन बाद में डिस्कस होगा। अब मैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के फॉर्मेट की बात करना चाहता हूँ। Format of financial statements, financial statements क्या क्या बनाने पड़ेंगे इंड एएस वाली कंपनी को, वो मैंने बता दिया। पांच फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स हैं, जो पांच चीजें हैं जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में आएंगी। इनका फॉर्मेट कहाँ गिवन है सर, इंड एएस 1 तो बता देता है क्या क्या है, पर इंड एएस 1 में लिखा हुआ है इनका format schedule 3 of companies act बताएगा। Schedule 3 of companies act बताएगा इनका फॉर्मेट, ऐसा इंड एएस 1 में लिखा हुआ है schedule 3 of companies act. इसका फॉर्मेट भी schedule 3 of companies act, इसका भी, इसका भी और इसका भी। सर कैश फ्लो का फॉर्मेट, कैश फ्लो का फॉर्मेट इंड एएस 7 बताता है। इंड एएस 7 है स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लोज का। जैसे एएस में एएस 3 होता था ना कैश फ्लो स्टेटमेंट का, ऐसे इंड एएस 7 है स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लोज का, वो इसका फॉर्मेट देता है। बाकी जितने भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के कंपोनेंट है इनका format schedule 3 of companies act में दिया हुआ है। सर ऐसा क्यों, schedule 3 of companies act में क्यों, तो सुनो आप मेरी बात।
इंड एएस किस पे लगते हैं? कंपनीज के ऊपर, है ना। मेजरली सारे इंड एएस कंपनीज पे ही लग रहे हैं। कंपनीज जो है उनको फाइनेंशियल स्टेटमेंट का फॉर्मेट कहाँ पढ़ते हो आप? शेड्यूल 3 में। आपने एएस पढ़े हुए हैं इंटरमीडिएट लेवल पे, तो वहाँ पे जब कंपनीज की बात करते हैं तो शेड्यूल 3 में डिवीजन 1 में कुछ फॉर्मेट दिया हुआ होता था, वो फॉलो करना पड़ता था ना। प्रोपराइटर पार्टनरशिप वो सब तो कुछ भी फॉर्मेट फॉलो कर लो, उनका कोई फॉर्मेट फिक्स नहीं था फाइनेंशियल स्टेटमेंट का, पर कंपनीज के लिए हमेशा फॉर्मेट फिक्स होता है कंपनीज एक्ट में जो शेड्यूल 3 में गिवन है। ऐसे ही इंड एएस तो लगते ही सिर्फ कंपनीज पर है, तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट का फॉर्मेट मिलेगा कहाँ? कंपनीज एक्ट के अंदर। तो फॉर्मेट के लिए हम जाएंगे कंपनीज एक्ट में। कंपनीज एक्ट में जाएंगे schedule 3, schedule 3 of companies act. Schedule 3 के अंदर देखो दो चीजें हैं। शेड्यूल 3 में एक है डिवीजन 1। डिवीजन 1 उन कंपनीज के लिए फॉर्मेट देता है जो एएस फॉलो कर रही है, उन कंपनीज के फाइनेंशियल स्टेटमेंट का फॉर्मेट बताता है जो एएस फॉलो कर रही है। और एक है डिवीजन 2, कंपनीज एक्ट का एक डिवीजन 2 है, शेड्यूल 3 में एक डिवीजन 2 है, वो उन कंपनीज के फाइनेंशियल स्टेटमेंट का फॉर्मेट देता है जो इंड एएस फॉलो कर रहे हैं। समझ में आया? तो हमारे काम का ये है, बस सिर्फ हमें सिलेबस में ये पढ़ना है, जो कि आगे जाके मैं आपको डिटेल में पढ़ाऊंगा। अभी उसका एक थोड़ा सा ओवरव्यू दूंगा, आपको समझ में आ जाए इसलिए थोड़ा सा ओवरव्यू दूंगा बस, ठीक है। ये आपको देखना है, डिवीजन 2 में दिया हुआ है, ठीक है। मान लो कंपनी एक्ट में ऐसे पेजेस लगे हुए हैं, तो शेड्यूल 3 डिवीजन 1 का पेज, फिर नीचे शेड्यूल 3 डिवीजन 2 का पेज। आपको डिवीजन 2 वाला देखना है, क्योंकि अब हमारे सिलेबस में इंड एएस है, हमें इंड एएस वाली कंपनीज के फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाने रहेंगे। तो अब आपको कुछ चीज़ें बताने जा रहा हूँ। मैंने बोला फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स एग्जैक्टली सेम नहीं है जो एएस में थे, कुछ डिफरेंसेस है, तो वो चेंजेस ही बताने जा रहा हूँ। वो आपके सामने कभी आए तो आप घबरा ना जाओ। बाकी डिटेल में जब आएंगे, जब अपन डिटेल में पूरा पढ़ने वाले हैं, सब कवर करने वाले हैं, अभी थोड़ा सा बता रहा हूँ, आपके सामने किसी चैप्टर में आ जाए जो आने वाले इंड एएस अपन करेंगे तो आप घबराओ ना, वो चेंजेस बताने जा रहा हूँ। देखो अब आप चेंजेस देखो। सबसे पहले मैं बैलेंस शीट के फॉर्मेट की बात करता हूँ, एएस वाली बैलेंस शीट और यहाँ मैं लिख रहा हूँ इंड एएस वाली बैलेंस शीट। अब ध्यान देना, एएस वाली बैलेंस शीट पहले बना रहा हूँ क्योंकि आप इंटर में वही पढ़ के आए हो। तो एएस की बैलेंस शीट में देखो पहले हेडिंग आती थी इक्विटी एंड लाइबिलिटीज, ये हेडिंग आती थी आपकी। इस हेडिंग में पहला पॉइंट होता था share holders fund, share holders fund, और इसमें आप लिखते थे पहले शेयर कैपिटल, शेयर कैपिटल, फिर आप लिखते थे रिजर्व्स एंड सरप्लस, फिर आपकी हेडिंग होती थी non current liability, major heading की बात कर रहा हूँ। फिर आपकी हेडिंग होती थी करंट लाइबिलिटी, इनमें आइटम्स आते चले जाते थे, ठीक है। फिर आपकी हेडिंग जाती थी असेट्स की, असेट साइड में आपके पहले आती थी नॉन करंट असेट और फिर आती थी करंट असेट। इस तरीके से आपकी बैलेंस शीट बनती थी एएस के अंदर, ठीक है। हाँ सर यही बनती थी। तो सर इंड एएस में क्या अलग बैलेंस शीट बनेगी, ये नहीं बनेगी क्या इंड एएस वाली कंपनीज की? इंड एएस वाली कंपनीज की बैलेंस शीट पूरी बदल जाएगी, पूरी उल्टी हो जाएगी बैलेंस शीट, पूरी उल्टी कर देंगे। उल्टी का मतलब पहले बैलेंस शीट में क्या आता था, इक्विटी एंड लाइबिलिटीज। अब इंड एएस की बैलेंस शीट में आएगा पहले असेट्स। इंड एएस वालों ने बोला यार असेट्स पहले दिखाओ। देखो जब मैं ना सबसे पहले क्लास में आपको मेरी खुद की बात बता रहा हूँ, जब मैं इलेवंथ क्लास में पहली बार मैंने अकाउंट्स पढ़ी थी ना कॉमर्स लेके, तो मुझे लगता था यार बैलेंस शीट में पहले इक्विटी एंड लाइबिलिटीज़ क्यों दिखाते हैं। हम जब प्रोप्राइटर और पार्टनरशिप वाली भी देखते थे तो हॉरिजॉन्टल बनती थी, तो उसमें आपका इक्विटी एंड लाइबिलिटीज़ आती थी और उस साइड में आता था असेट। तो मुझे लगता था यार पहले असेट दिखानी चाहिए, असेट ही तो मेन चीज़ होती है, असेट हमारी चीज़ होती है, लाइबिलिटी सामने वालों की होती है। तो इंड एएस वालों ने भी वही सोच रखी होगी, बोला पहले असेट दिखाओ ना, पहले क्या लाइबिलिटी दिखा रहे हो। तो इन्होंने बोला पहले असेट दिखाएंगे और कुछ दिक्कत नहीं है, बस प्रेजेंटेशन ऐसे होगी। तो अब एग्जाम में जब भी बैलेंस शीट बनेगी इंड एएस की, पहले असेट दिखानी है, डिटेल में बात बाद में करेंगे, बस एग्जाम में कभी दिख जाए तो आप बोलो कि इंस्टीट्यूट ने सर ये कैसा क्वेश्चन दे रखा है, घबराना नहीं, सही है, ठीक है। पहले असेट आती है, तो असेट में पहले आएगी वही नॉन करंट असेट, फिर करंट असेट, ठीक है, फिर आएगी equity and liability side, equity and liability side. Equity and liability side में देखो यहाँ पे चेंज हुआ है। इक्विटी एंड लाइबिलिटी साइड में नॉन करंट लाइबिलिटी और करंट लाइबिलिटी हेड तो एज इट इज आएगा, नॉन करंट लाइबिलिटी और करंट लाइबिलिटी हेड तो एज इट इज आएगा। अब पहला हेड क्या था, शेयर होल्डर्स फंड, वो बदल दिया, उसका नाम इन्होंने क्या कर दिया, इक्विटी, उसकी जगह नाम क्या लिखना पड़ेगा, इक्विटी। और इसके अंदर देखो अब इन्होंने क्या कर दिया, पहला इक्विटी शेयर कैपिटल और दूसरा पॉइंट अदर इक्विटी, बस दूसरा पॉइंट है अदर इक्विटी, बस ये पॉइंट कर दिए। तो सर एक तो इंड एएस की बैलेंस शीट में पहले असेट्स आएंगे, फिर equity and liabilities. Equity and liability side में शेयर होल्डर्स फंड की जगह इक्विटी हेडिंग कर दी और उसके अंदर दो पॉइंट डाल दिए, इक्विटी शेयर कैपिटल और other equity. Sir reserve and surplus कहाँ गया? और हमारे यहाँ तो शेयर कैपिटल आती थी एएस में। शेयर कैपिटल का मतलब आप जानते हो, आप इक्विटी शेयर कैपिटल भी इसमें दिखाते थे और प्रेफरेंस शेयर कैपिटल भी इसमें दिखाते थे। तो सर इंड एएस में तो इसका नाम कर दिया equity share capital, preference share capital कहाँ गई? तो मैं आपको बता देता हूँ, ये जो अदर इक्विटी हेड है ना, ये बहुत बड़ी हेडिंग बन चुकी है। अब अदर इक्विटी हेड बहुत बड़ी हेडिंग हो चुकी है, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल भी इसी में जाएगा, रिजर्व एंड सरप्लस भी इसी में दिखाओगे। यानी आप पता है क्या करोगे, अदर इक्विटी करके बैलेंस शीट में एक अमाउंट दिखा दोगे, नोट्स टू अकाउंट्स में आप इस अदर इक्विटी का पूरी डिटेल इन्फॉर्मेशन दोगे, इसमें प्रेफरेंस शेयर कैपिटल कितनी है, रिजर्व एंड सरप्लस कितने हैं, रिजर्व एंड सरप्लस का बाइफर्केशन भी दोगे, और भी बहुत सारे आइटम आते हैं इस अदर इक्विटी में जो आगे जाके आप सीखोगे, अभी नहीं बता सकता मैं, आगे जाके आप सीखोगे जब मैं इंड एएस आपको कवर कराऊंगा, इसलिए इसको अभी अपन डिटेल में नहीं पढ़ रहे, बस सिर्फ एक नॉलेज के लिए बता रहा हूँ। इस तरीके से बैलेंस शीट बनेगी, यानी इक्विटी शेयर कैपिटल फेस पे दिखेगी और preference share capital, reserve and surplus ये सब अदर इक्विटी में दिखेगा। बोलेंगे कि इक्विटी तो है पर अदर टाइप की, नॉर्मल इक्विटी तो हमारी इक्विटी शेयर कैपिटल ही है ना, नॉर्मल कंपनी का पैसा तो वही है, बाकी अदर इक्विटी में डालो सब कुछ, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है, ये फॉर्मेट हो चुका है, क्लियर है। एक पॉइंट तो ये डिफरेंस है जो मैंने आपको बताया। इसके बाद आगे बात करते हैं अपन, देखिए एएस में एक और चीज़ होती थी, आप पी एंड एल बनाते थे, पी एंड एल बना के आप प्रॉफिट कमा लेते थे, ठीक है। पी एंड एल में आपका प्रॉफिट आ जाता था, प्रॉफिट का अमाउंट, और इसको आप जब बैलेंस शीट में लेके जाते थे एएस वाले ज़माने में, तो आप पता क्या करते थे, रिजर्व एंड सरप्लस हेड में आपका मान लो सिक्योरिटीज प्रीमियम आ रहा होता था, आपका कोई कैपिटल रिजर्व आ रहा होता था, ठीक है। इसके अलावा और भी बहुत सारे रिजर्व हो सकते थे, उसमें से एक आप पी एंड एल वाला अमाउंट बना देते थे। पी एंड एल का भी तो बैलेंस एक्यूमुलेट होता था ना, पी एंड एल में प्रॉफिट कमाया वो भी तो इकट्ठा होता चला जाता है। मान लो इस साल सौ कमाया, अगले साल डेढ़ सौ कमाया, तो अगले साल एक्यूमुलेटेड कितना दिखाई देगा बैलेंस शीट में, टू फिफ्टी। तो पी एंड एल का एक्यूमुलेटेड बैलेंस आता था, जिसे आप सरप्लस या डेफिसिट के नाम से लिखते थे, सरप्लस या डेफिसिट, इस तरीके से कुछ लिखते थे आप। प्लस होता था तो प्लस में और माइनस होता था तो माइनस में लिख देते थे आप बैलेंस शीट में। रिजर्व एंड सरप्लस के अंदर आता था और रिजर्व एंड सरप्लस का टोटल होता था। ये चीज़ होती थी एएस में। अब देखो इंड एएस में, इंड एएस में क्या होगा, इंड एएस में आपका P and L, P and L से आएगा हमारा प्रॉफिट और यहाँ बैलेंस शीट बनेगी। बैलेंस शीट में हमारा देखो अब इक्विटी एंड लाइबिलिटी साइड में अदर इक्विटी, अदर इक्विटी में जाएगा रिजर्व एंड सरप्लस। अब इस रिजर्व एंड सरप्लस में भी रिटेन्ड अर्निंग, रिटेन्ड अर्निंग नाम से एक हेड बनेगा, रिटेन्ड अर्निंग नाम से दिखाई देगा ये profit, accumulated profit retained earning नाम से दिखाई देगा। यानी पी एंड एल का जो एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट है आपके रिजर्व एंड सरप्लस में रिटेन्ड अर्निंग नाम से एक्यूमुलेट होगा। एएस के जमाने में हम इसे पी एंड एल के नाम से या सरप्लस या डेफिसिट के नाम से एक्यूमुलेट कर देते थे। यानी अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में अब आपको रिटेन्ड अर्निंग वर्ड दिखाई देना तो घबराना नहीं है। रिटेन्ड अर्निंग का मतलब क्या है, पी एंड एल का एक्यूमुलेटेड बैलेंस, पी एंड एल का एक्यूमुलेटेड बैलेंस जो बैलेंस शीट में रिजर्व एंड सरप्लस में आ रहा होगा। समझ में आया? इसे हम बोलेंगे रिटेन्ड अर्निंग। बहुत बार ये वर्ड काम में लेंगे अपन, तो समझ जाना क्या चीज है ये, ठीक है। पी एंड एल का एक्यूमुलेटेड बैलेंस जो बैलेंस शीट में आ रहा है। समझ गए ये आप? देखिए अब आगे कुछ और पॉइंट और मैं आपको बताता हूँ अब, जो आपको ध्यान रखने हैं अब इंड एएस में। अब इंड एएस में एक और चीज़ होती है, वो चीज़ क्या है, देखिए एएस जो थे ना, एएस जो है इनके टाइम पे आप जो भी गेन्स लॉसेस थे सब पी एंड एल में डाल देते थे, और इसके अलावा कुछ रिजर्व्स वगैरह थे वो रिजर्व्स एंड सरप्लस में आपके चले जाते थे बैलेंस शीट में डायरेक्ट कुछ रिजर्व्स वगैरह। अब इंड एएस में क्या हुआ वो देखना। इंड एएस वाले क्या थोड़े डिटेल में बातें करते हैं, इंड एएस थोड़ी डिटेल में बात करते हैं। इंड एएस ने क्या बोला, आप प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट जो बनाओगे उसमें सारे इनकम एक्सपेंसेस के आइटम दिखा दोगे और प्रॉफिट लॉस निकाल लोगे, कंपनी का प्रॉफिट या लॉस निकाल लोगे, कोई दिक्कत नहीं है। पर कुछ अनरियलाइज्ड, अनरियलाइज्ड नेचर के, अनरियलाइज्ड नेचर के गेन या लॉस होंगे, कुछ अनरियलाइज्ड नेचर के गेन या लॉस होंगे जो कि मैनिपुलेट किए जा सकते हैं, जिनमें मैनिपुलेशन किया जा सकता है। सारे अनरियलाइज्ड गेन लॉस की बात नहीं कर रहा, कुछ अनरियलाइज्ड गेन या लॉस ऐसे होंगे जिनमें मैनिपुलेशन कर सकती है कंपनी अपनी तरफ से। अनरियलाइज्ड मतलब जिनको अभी तक रियलाइज नहीं हुआ, जो प्रॉफिट बस बुक्स में दिख रहा है लेकिन एक्चुअल में नहीं है, जो लॉस बुक्स में दिख रहा है लेकिन एक्चुअल में नहीं है, अनरियलाइज्ड नेचर का है, जिनमें मैनिपुलेशन कितना भी किया जा सकता है। ऐसे आइटम्स को आपको एक नई सेपरेट डब्बा बना के, एक सेपरेट हेडिंग बना के डालना पड़ेगा। उस हेडिंग का नाम दिया ओसीआई। एक अलग से डब्बा बनाओ। इंडिया से क्या बोला, जैसे नॉर्मल इनकम और एक्सपेंसेस को हम एक पी एंड एल नाम के डब्बे में डालते हैं और नेट प्रॉफिट लॉस निकाल के बैलेंस शीट में रिटेन्ड अर्निंग्स में दिखा रहे हैं रिजर्व एंड सरप्लस में, ऐसे कुछ अनरियलाइज्ड नेचर के गेन या लॉस होते हैं जिनमें मैनिपुलेशन किया जा सकता है, जो रेस्पेक्टिव इंडियाज में आएंगे। ठीक है, उनके नाम अभी नहीं बताऊंगा, जो रेस्पेक्टिव इंडियाज में आएंगे टोटल सात आठ के लगभग, उनको अपन को एक पर्टिकुलर डब्बे में डालना है, उस डब्बे का नाम रख दिया ओसीआई, और फिर उस, उस ओसीआई नाम के डब्बे को रिजर्व एंड सरप्लस में दिखाएंगे। एग्जाम्पल पता है इनका क्या है, रिवैल्यूएशन सरप्लस। आपने इंटर में पढ़ा होगा पीपी में रिवैल्यूएशन सरप्लस, पीपी की वैल्यू बढ़ती है, रिवैल्यूएशन करते हैं तो वैल्यू बढ़ा दी, रिवैल्यूएशन सरप्लस में डाल दो। तो रिवैल्यूएशन में आप अपनी मर्जी से कितना भी रिवैल्यूएशन कर लो, गड़बड़ी कर सकते हो आप कुछ भी मैनिपुलेशन करके। अनरियलाइज्ड है कौन सा आपने रियलाइज कर लिया इसको, तो इसको ओसीआई में दिखाओ, आप ओसीआई में डालो। ऐसे ही एक फॉरेन करेंसी ट्रांसलेशन रिजर्व आपने पढ़ा होगा फॉरेन एक्सचेंज रेट वाले एएस के अंदर, वो भी ओसीआई में जाएगा इंडिया में, और फिर वो ओसीआई के नाम से आपका दिखेगा बैलेंस शीट में अदर इक्विटी के अंदर रिजर्व एंड सरप्लस हेड में। यानी आप देखो एएस के जमाने में आप कैसे दिखाते थे, एएस के जमाने में भी होती थी ये चीजें, पर एएस के जमाने में आप देखो बैलेंस शीट बनाते थे और उसमें रिजर्व एंड सरप्लस में ही दिखा देते थे, securities premium, capital reserve, revaluation reserve, FCTR, P and L का बैलेंस, जो भी चीजें थी सारी यहाँ दिखा देते थे। पर इंडियस में आपको पता है क्या करना है, इंडियस के अंदर, इंडियस के अंदर आपको क्या करना है, बैलेंस शीट बनेगी, अदर इक्विटी, अदर इक्विटी में हेडिंग आएगी रिजर्व एंड सरप्लस। अब इस रिजर्व एंड सरप्लस का पार्ट बनेंगे, इस रिजर्व एंड सरप्लस में मान लो सिक्योरिटीज प्रीमियम आ गया, इस रिजर्व एंड सरप्लस में कैपिटल रिजर्व आ गया, इस रिजर्व एंड सरप्लस में रिटेन्ड अर्निंग आ गया, रिटेन्ड अर्निंग यानी पी एंड एल का बैलेंस। अब रिवैल्यूएशन रिजर्व, एफसीटीआर, ये कुछ आइटम थे, कुछ आइटम जो इंडियस बोलेंगे, रेस्पेक्टिव इंडियस जिन जिन को बोलेंगे, उनको आप पहले ओसीआई नाम के एक डब्बे में डालोगे, फिर नेट करके जो टोटल है उसको ओसीआई के नाम से दिखाओगे। मतलब पता है क्या था, पहले बिखरे हुए थे ये फालतू आइटम, अब इनको एक डब्बे में डाल के बस आप दिखा दोगे, एक डब्बे में डाल के रिजर्व एंड सरप्लस में दिखा दोगे, अलग से दिखेंगे। कोई भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट देखेगा ना वो पहचान लेगा यार ये ओसीआई वाले वो आइटम है जिनमें मैनिपुलेशन भी हो सकता है और ये अनरियलाइज्ड नेचर के गेन लॉस है जो अभी तक रियलाइज नहीं हुए, तो देख के पहचान जाएगा, बस अलग से एक डब्बे में डाल दोगे। मतलब पहले जो आइटम फैले हुए थे ना, कुछ आइटम, कुछ रिजर्व एंड सरप्लस के आइटम पहले फैले हुए थे, उनको एक डब्बे में डाल दिया, बस इतना काम किया, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। इससे ज़्यादा भी ओसीआई में दिमाग मत लगाना, जब आएगा तब आप समझ जाओगे। कुछ नहीं कर रहे, बस ये जो आइटम थे पहले डायरेक्टली बैलेंस शीट में रिजर्व एंड सरप्लस में आ जाते थे, अब इनको पहले आप ओसीआई में डालोगे और वो ओसीआई नाम का डब्बा टोटल अमाउंट दिखेगा रिजर्व एंड सरप्लस में, टोटल अमाउंट दिखेगा रिजर्व एंड सरप्लस में। तो सर इस डब्बे में डालेंगे तो इसका कोई स्टेटमेंट वगैरह बनेगा ना, जैसे हम आइटम्स पी एंड एल में डालते हैं, फाइनल प्रॉफिट लॉस आता है, उस फाइनल प्रॉफिट लॉस को हम दिखाते हैं रिटेन्ड अर्निंग के नाम से।
ऐसे ही ओसीआई में जो आइटम आएंगे उनको फाइनल ओसीआई यहाँ पे दिखाएंगे, तो उसका भी कोई स्टेटमेंट बनेगा क्या? बिल्कुल बनेगा। तो देखो जो पी एंड एल का स्टेटमेंट हम बनाएंगे, हम बनाएंगे statement of profit and loss. ये दो पार्ट में बनेगा इंड एएस में। इंड एएस में statement of profit and loss दो पार्ट में बनेगा। पहले पार्ट में आप नॉर्मल प्रॉफिट लॉस निकालोगे, जैसे आप निकालते हो रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन ये सब करके एक्सपेंसेस लेस करके आप पीबीटी निकाल लेते हो, उसमें से टैक्स लेस करके आप पैट निकाल लेते हो। ये नॉर्मल आपका पी एंड एल का स्टेटमेंट बनेगा और ये जो प्रॉफिट है ये जाएगा रिटेन अर्निंग में। इसी स्टेटमेंट का सेकंड पार्ट बनाओगे आप ओसीआई के नाम से। इसी स्टेटमेंट का सेकंड पार्ट बनेगा ओसीआई के नाम से, अलग से स्टेटमेंट नहीं बनेगा ओसीआई का। Statement of profit and loss में ही सेकंड पार्ट बनता है ओसीआई के नाम से। इसमें आप दिखाओगे जितने भी ओसीआई के आइटम है, रिवैल्यूएशन सरप्लस, एफसीटीआर, जितने भी आइटम है सब लिख दोगे। वो रेस्पेक्टिव इंड एएस में आएंगे जब डिस्कस करेंगे, अभी डिस्कशन नहीं करेंगे उनका। ओसीआई में भी देखो दो पार्ट बनेंगे, आपको बताऊं ओसीआई भी दो तरीके के होते हैं। ऐसे आइटम्स जो कभी भी पी एंड एल में रिक्लासीफाई नहीं होंगे, that will not be reclassified to P and L, और एक ऐसे items that will be reclassified to P and L. OCI में भी दो तरीके के आइटम होते हैं। कुछ आइटम ऐसे होंगे ओसीआई में जो कभी भी फ्यूचर में पी एंड एल का मुंह देखेंगे ही नहीं, वो या तो जिंदगी भर ओसीआई में पड़े रहेंगे या कभी किसी इवेंट के होने पर ओसीआई से निकल के डायरेक्टली कहीं और चले जाएंगे। और कुछ ऐसे आइटम होंगे ओसीआई में जो फ्यूचर में किसी इवेंट के होने पर ओसीआई से निकल के पी एंड एल में चले जाएंगे। बस वो आइटम क्या होंगे, क्यों होंगे, कब होंगे, वो सब रेस्पेक्टिव इंड एएस में होंगे। जैसे उनका एक एग्जांपल यही है, नॉट रिक्लासीफाइबल में रिवैल्यूएशन सरप्लस और रिक्लासीफाइबल में एफसीटीआर। जब आएगा तब डिस्कशन होगा इन पे, अभी कुछ नहीं सोचना। वापस मैं बता देता हूँ जो जो बैलेंस शीट वगैरह में चेंजेस है वो सबकी बात कर लेते हैं। इंड एएस में देखो बैलेंस शीट, हाँ, इंड एएस के फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो है वो पांच होते हैं। बैलेंस शीट, पी एंड एल का स्टेटमेंट, चेंजेस इन इक्विटी का statement, cash flow statement, notes to accounts. Changes in equity क्या है ये बाद में डिस्कशन करेंगे जब आएगा। कैश फ्लो स्टेटमेंट का फॉर्मेट इंड एएस 7 बताता है, बाकी सबका फॉर्मेट शेड्यूल 3 डिवीजन 2 देगा इंड एएस के लिए। तो बैलेंस शीट के फॉर्मेट में देखो असेट पहले आएंगी, लाइबिलिटीज बाद में आएंगी। लाइबिलिटी साइड में आपको ध्यान देना, इक्विटी हेडिंग आएगी शेयर होल्डर फंड की जगह, पहले आएगा इक्विटी शेयर कैपिटल और फिर अदर इक्विटी। इसमें सारा आपका रिजर्व एंड सरप्लस सब कुछ अदर इक्विटी में जाएगा। इसके बाद आपको ध्यान रखना है जो प्रॉफिट का बैलेंस जो होता है, प्रॉफिट एक्यूमुलेट, बैलेंस शीट में रिजर्व एंड सरप्लस में अब रिटेन्ड अर्निंग के नाम से एक्यूमुलेट होगा। इसके बाद देखिए कुछ अनरियलाइज्ड नेचर के गेन लॉस जिनमें मैनिपुलेशन हो सकता है, जो डायरेक्टली पहले रिजर्व एंड सरप्लस में दिखा दिए जाते थे एएस में, इंड एएस में बोला गया पहले उनको एक ओसीआई नाम के डब्बे में डालो। मैंने कुछ नहीं किया, कुछ ऐसी फैले हुए आइटम थे उनको एक डब्बा बनाया, उसमें डाला, उस डब्बे को नेट करके डायरेक्ट बैलेंस शीट में दिखाया, बस इतना काम किया है। जिनका एग्जाम्पल है रिवैल्यूएशन सरप्लस या फॉरेन करेंसी ट्रांसलेशन रिजर्व, ये आप करके दिखाओगे। ये ओसीआई का स्टेटमेंट है, पी एंड एल के स्टेटमेंट का ही सेकंड पार्ट करके बनाया जाएगा, ठीक है। पी एंड एल में पहले पी एंड एल नॉर्मल बनेगा और सेकंड पार्ट में ये ओसीआई आएगा। ये था आपका फाइनेंशियल स्टेटमेंट वाला पार्ट। क्या फाइनेंशियल स्टेटमेंट रहेंगे आपके, एज पर इंड एएस, जिसका मैंने एक बेसिक आपको ओवरव्यू दिया है। डिटेल में इसकी बात करी नहीं है, डिटेल में जब अपन शेड्यूल थ्री वगैरह पढ़ेंगे आगे जाके तब बताऊंगा, अभी आपको समझ में नहीं आएगा। तो आज का जो पूरा लेक्चर था वो पूरा इंट्रोडक्शन बेस्ड था। अपन ने न्यू बैच का इंट्रोडक्शन करके अपने सब्जेक्ट का इंट्रोडक्शन लिया है। इस बैच, इस लेक्चर में जो भी मैंने आपको बताया ना, अब आपको एग्जाम के लिए कुछ याद रखने की जरूरत नहीं है, ये सिर्फ नॉलेज की बातें करी है इस लेक्चर में। नेक्स्ट लेक्चर से अपन अपना मेन कंटेंट चालू करेंगे। तो आज के लेक्चर में जो अपन ने पढ़ा है उसको एक बार फटाफट से मैं आपको रिवाइज करवा देता हूँ, जो अपना पैटर्न रहेगा हर लेक्चर के अंदर। तो आज के लेक्चर में देखिए अपन ने अपना जो सिलेबस है वो स्टार्ट किया introduction to Indian accounting standards इस चैप्टर से। आपके सिलेबस में इंड एएस है तो उसका इंट्रोडक्शन था। तो इंड एएस होते क्या हैं, तो हमारे कुछ अकाउंटिंग के फिक्स प्रिंसिपल्स हैं जो सबको मान्य होते हैं, जिन्हें हम जनरली एक्सेप्टेड अकाउंटिंग प्रिंसिपल बोलते हैं। इंडिया में एएस चलते थे, तो एएस चलते थे तो बाकी कंट्रीज में भी अपने अपने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड चलते थे। तो इंटरनेशनल लेवल पे एक कमेटी बनाई गई जो कि आईएफआरएस उन्होंने अनाउंस करे ताकि इंटरनेशनली एक कंसिस्टेंट अकाउंटिंग प्रिंसिपल फॉलो करे जाएं। तो हमारे फाइनेंशियल स्टेटमेंट भी इंटरनेशनल लेवल के बने, इसलिए हमारे पास दो ऑप्शन दिया, तो हम आईएफआरएस अडॉप्ट कर लेते या उनको कन्वर्ज कर लेते। तो हमने कन्वर्ज करना चूज़ करा, कन्वर्ज करके हमने इंड एएस बनाए, यानी उनमें थोड़े बहुत चेंजेस करे, पाँच छः चेंजेस हुए हैं। उनमें हमने कुछ चीज़ें हटाई, यानी कोई ट्रीटमेंट बदले, कार्व आउट, कुछ एडिशनल गाइडेंस डाली जिनका ट्रीटमेंट आईएफआरएस में नहीं था, यानी कार्व इन। अब आपके पास जो इंड एएस है आज के टाइम पे टोटल थर्टी नाइन नोटिफाइड है, जिसमें से थर्टी फाइव आपके सिलेबस में है, जिनकी लिस्ट मैंने दी है। नाम नंबर कुछ याद नहीं रखना, जब इनका डिस्कशन होगा अपने आप ही सब आपको याद हो जाएगा। इसके बाद इंड एएस एप्लीकेबल किस पे होंगे, बड़ी बड़ी कंपनीज यानी इंडियन कंपनीज। फेज वन में फर्स्ट अप्रैल सिक्सटीन से उन कंपनीज पे जिनकी नेटवर्थ पाँच सौ करोड़ या उससे ज़्यादा थी, कब, थर्टी फर्स्ट मार्च फोर्टीन या फिफ्टीन या सिक्सटीन, किसी भी डेट पर। इनकी parent subsidiary associate joint venture पर भी हो जाएगा, एक्सेप्ट फॉरेन कंपनी और एनबीएफसी। फेज टू में फर्स्ट अप्रैल टू थाउजेंड सेवनटीन से हर लिस्टेड कंपनी पर और हर अनलिस्टेड कंपनी जिसकी नेटवर्थ ढाई सौ करोड़ या उससे ज़्यादा हो, थर्टी फर्स्ट मार्च फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन या सेवनटीन को इनकी पेरेंट सब्सिडी एसोसिएट और जॉइंट वेंचर पर भी। इसके बाद अगर इस थर्टी फर्स्ट मार्च सेवनटीन के बाद कोई कंपनी फेज टू वाला क्राइटेरिया मीट आउट करती है तो उस पर इंड एएस एप्लीकेबल हो जाएगा इमीडिएट नेक्स्ट अकाउंटिंग ईयर से। इसके बाद नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज पे भी इंड एएस लगेगा, फेज वन फर्स्ट अप्रैल एटीन वही क्राइटेरिया है सेम। इसके बाद फेज टू फर्स्ट अप्रैल नाइनटीन वही क्राइटेरिया है, और फर्स्ट थर्टी फर्स्ट मार्च नाइनटीन के बाद कोई भी मीट करेगा क्राइटेरिया तो इमीडिएट नेक्स्ट अकाउंटिंग ईयर से। इसके बाद नेटवर्थ कैसे कैलकुलेट होगी, equity share capital plus securities premium plus general reserve plus minus P and L का balance minus miscellaneous expenditure not written off, कुछ आ रहा हो तो बैलेंस शीट में। इंडियन कंपनीज वॉलंटरी बेसिस पे भी इंड एएस फॉलो कर सकती है, एनबीएफसी नहीं कर सकते। अगर किसी कंपनी के ऊपर एक बार इंड एएस लग गया तो उसको जिंदगी भर इंड एएस ही फॉलो करना पड़ेगा। कंपनी जो एसएमई एक्सचेंज पे लिस्टेड है उनको इंड एएस फॉलो करने की नीड नहीं है।
एट प्रेजेंट बैंकिंग और इंश्योरेंस कंपनीज पे इंड एएस एप्लीकेबल नहीं है। देन इसके बाद हमने देखा इंड एएस के फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स। तो इंड एएस के जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स है वो इंड एएस 1 बताता है, जिनका फॉर्मेट डिवीजन 2 ऑफ शेड्यूल 3 के अंदर गिवन है। पांच फाइनेंशियल स्टेटमेंट आइटम है, balance sheet, statement of P and L, statement of changes in equity, statement of cash flow और notes to accounts. Cash flow का स्टेटमेंट इंड एएस 7 देगा। फॉर्मेट वगैरह में क्या चेंज हुआ, माइनर चेंजेस मैंने आपको बताया, जो भी आपको ध्यान रखने हैं, बाकी डिटेल में अपन बाद में बात करेंगे। जैसे कि बैलेंस शीट में असेट्स पहले दिखाएंगे, इक्विटी एंड लाइबिलिटीज बाद में। इक्विटी एंड लाइबिलिटी इस साइड में पहला हेड हो चुका है इक्विटी, जिसमें आएगा इक्विटी शेयर कैपिटल और अदर इक्विटी, यानी reserve and surplus, preference share capital सब अदर इक्विटी में जाएगा। पी एंड एल में जो प्रॉफिट आएगा वो एक्यूमुलेटेड होगा बैलेंस शीट के अंदर रिजर्व एंड सरप्लस में, किस नाम से, रिटेन्ड अर्निंग के नाम से। इसके अलावा कुछ अनरियलाइज्ड गेन लॉस होंगे जो कि मैनिपुलेट करे जा सकते हैं, जैसे रिवैल्यूएशन सरप्लस, एफसीटीआर वगैरह। उनको पहले आपको एक डब्बे में डालना पड़ेगा ओसीआई नाम के, ओसीआई नाम दोगे अदर कॉम्प्रहेंसिव इनकम। ओसीआई की फुल फॉर्म क्या है, अदर कॉम्प्रहेंसिव इनकम, इस नाम से डब्बे में डालोगे और इस ओसीआई नाम के डब्बे को आप बैलेंस शीट में रिजर्व एंड सरप्लस में दिखाओगे, ठीक है। और ओसीआई का जो स्टेटमेंट बनेगा वो स्टेटमेंट ऑफ पी एंड एल का ही सेकंड पार्ट करके बनेगा। स्टेटमेंट ऑफ पी एंड एल में फर्स्ट पार्ट में नॉर्मल प्रॉफिट लॉस और सेकंड पार्ट में ओसीआई वाले आइटम। तो ये था आपका पूरा introduction to Indian accounting standards. आज के लेक्चर में बस इतना ही। Thank you so much. Next lecture में अपन अपने इंड एएस स्टार्ट कर लेंगे।